So guys ethical hacking का complete course यहाँ पर आ गया है आप लोगों का demand भी था कि security के बारे में थोड़ा depth में और यह सब चीज़े मता हैं तो complete course, complete course मतलब complete course मैं confirm नहीं हो कि यह वीडियो कितनी लंबी बनने वाली है बट starting selection तक beginner है, advance है, कैसे ही हैं आप अगर ethical hacking के concept को पूरा समझना चाहते हैं तो वीडियो को last तक देखना है Definitely बहुत ज़्यादा important ही वीडियो आप लोगों को cyber security को सीखने के लिए ethical hacker बनने के लिए helpful होने माली है इस वीडियो के duration मैंने complete demonstration भी करके दिखाया हुआ है, but complete educational offers के लिए वीडियो बनाई जा रही है जिसके तुरू आप किसी भी company में जाए, confidently बोल सकते हो कि आप को ethical hacking आता है, आपको cyber security के बारे में knowledge है आप उस company के security के बारे में बता सकते हो, उस company के vulnerabilities को found कर सकते हो, उसके bugs सो अगरे निकाल सकते हो, मतलब बहुत सारी details में इस tutorial में आप लोगो को मिलेगा Starting से end the copy and paper लेकर बैट जाओ, अपने computer system को लेकर बैट जाओ, और साथ में सीखना स्टार्ट करो, complete course about ethical hacking, ओके तो यहाँ पर इस course को जो मैंने बनाया हुआ है, काफी जादा इसमें मुझे time देना पड़ा, और I think कि आप लोगों को पूरा का पूरा वो मैं समझा पाऊंगा, ओके तो चली start करते हैं session को, complete session के duration मैंने इसमें introduction part कवर किया हुआ है, ethical hacking को लेकर, security vulnerabilities को लेकर, उसके बाद मैंने networking का part कवर किया हुआ है, कि वो कौन से ऐसे terms and conditions हैं, जो networking के थूँ हम लोग मतलब networking को करने के बाद ethical hacking को अच्छे से समझ सकते हैं, क्योंकि देखो किसी भी topic को समझ और ऐसे उपर-उपर से समझ लेना, एक depth में समझने के लिए हमें उसके A to Z सारे point to समझना पड़ता है, तो मैंने networking का depth tutorial भी इसके अंदर add किया हुआ है, during security को समझाते हुए, तो miss नहीं करना कहीं पर भी किसी भी part को, और definitely काफी interesting ये video आप लोग को होने वाली है, networking अगरे क concept जब आपका clear हो जाएगा, तो कैसे lab setup करते हैं, उसके बारे में बताया है, and then एक एक point को focus करते हुए, explain करते हुए, उसके tutorials के बारे में, and उसमें क्या-क्या चीज़ें आपको सीखाई जा रही है, वो सब आपको practically दिखाया गया है, okay, तो जितना भी यहाँ पर मैं resources यूज कर रहा हूँ, disclaimer आप लोग के लिए, वो सब कुछ मेरा resources है, चाहे हो laptop हो, desktop हो मेरा, wifi modem हो, and जो websites वगरे मैं use करूँ हूँ, सब कुछ इसी चीज़ के लिए बनाए गया है, किसी भी unauthorized तरीके से किसी भी task को perform करने की कोशिस नहीं करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, enjoy करते हैं, complete learning, okay, तो आईए computer screen पर चलते हैं, complete learning के लिए, तो सबसे पहले अगर आप देखोगे, तो यहाँ पे topic तो भूली जाओ, topic क्या है, कैसे है, don't worry, यहाँ से topic 1 से start करते हैं, और A to Z सारी चीज़ा सिखाते हैं आप लोगों को, देखो, सबसे पहले अगर आप इन सभ इस चीज़ को कैसे आपने कर दिया, वो सब चीज़ है, एक एक लाइप को सेट अप करके बने दिखाया हुआ है, सारी चीज़ा है, तो चली स्टार्ट करते हैं सबसे पहला point यहाँ पर अगर देखो, तो introduction to ethical hacking, what about introduction, introduction part of ethical hacking कैसे है, कैसे perform करते हैं, सारी चीज़ा मैंने आप पर बताया हुए, तो introduction to ethical hacking, इसमें क्या दिया हुए, topic 1, authorized access any system, application or data, मतलब की ethical hacking का मतलब क्या होता है, कि authorized way से, किसी भी system के application के अंदर जाना, system के अंदर जाना, websites के बारे में पता करना, तो एक मतलब पता पूछ कर, जैसे कि माले है, आपका कोई website से, और आपने बोला कि मेर vulnerability या कोई कमी तो नहीं है, तो मैंने, मतलब या तो आप से पूछा, या तो आपने मुझे कहा, तो वोए ethical way हो जाता है, अगर आपने कुछ नहीं बोला, और मैं आपकी website या किसी भी important data के बारे में search कर रहा हूं, ढूट रहा हूं, या उसके बारे में पता कर रहा हूं, this is the unethical, मतलब की एक तरीके क ethical नहीं है, इसमें आप crime कर रहा हूं और problem हो, तो ये चीज़ याद रखना, reason behind this to find the vulnerability and loopholes in any machine are target, ethical idea का मतलब क्या होता है, कि किसी भी machine के अंदर जो loopholes होते है, जो कमिया होती है, उसको पता करना, उसके बारे में बताना, जिसका वो PC है, या जिसका network environment है, जिसकी वो company है, उसको inform करना कि yes, this is the problem in your company, this is the bugs in your company, मतलब उसको fix करवाना और help करना, ये आपका मक्षद होता है, ethical hacking के पीछे, and ethical hacker perform the attack for company and then tell the company about weaknesses of company infrastructure, ethical hacker जो होता है, वो किया करता है, company की vulnerabilities को find करता है, उसको inform करता है company वाले को, कि ये तुमारे company के अंदर, या तुमारे machine के अंदर, तुमारे server के अंदर, ये problem है, इसको fix करो, और fix करने के लिए सारी चीज़े होती है, company है ethical hacker भी hire करती है, cyber security engineers भी hire करे जाते है, काफी जादा demand है security को लेकर आजकल market में, क्योंकि हर एक environment में security चा बड़ी company हो, बड़ी company हो, उसका data सबसे important होता है, और आजकल data के through, मतलब दुनिया कहां से कहां चली जा रही है, okay, ethical hacking motto is do not harm our violate company data, ethical hacking का मतलब ही होता है, कि किसी भी तरीके से, किसी भी company के data, या किसी भी तरीके के user के, मतलब की computer को, या उसके applications को, उसके information को नुक्सान पहु जाओ, और इन सब चीजों के माध्यम से फिर ये सारा काम आप करेंगे, okay, and then again, यहाँ पे, what is hacking, अब just opposite इसका हो जाएगा, hacking is a process, which is performed by outside of hacker, or any intruder to steal the information of company, company की information को, किसी भी तरीके से, जब hacker क्या करता है, बिना पूछे, उसकी company की information निकाल लेता है, उसको market में sell कर देता है, उसके competitor को बता देता है, उससे पैसे लेता है, मतलब एक तरीके का, मतलब पूरा का, मतलब without information, उसके information का, बिल्कुल misuse करना, किसी भी company का, किसी user का, वो आपका hacking कहलाता है, okay, यह या तो intruder होता है, intruder मतलब होता है, कि वो बंदा, जो बाहर से आपकी company, या आपकी information को hack कर र reason, वो information क्यों hack करेगा, एक hacker, अगर आप, जैसे मैं ही अगर बताओं, तो मारे friend circle में, जानने में, एक दो बार ऐसा हुआ है, जिसके तरूँ company, मतलब उसका, मतलब एक friend का था, laptop, पूरा का पूरा ransomware attack से problem हो गया, 87,000 रुपए की demand वहाँ पे होती है, कि आप मुझे पैसे द तरीके से attack किया जाता है, और पैसे की demand करी जाती है, ऐसे hacker, जो होते हैं, काफी ज़्यादा, खदरनाक होते हैं, या तो financial loss के लिए, company के data को loss कर, मतलब एक तरीके का loss पहुचाना, या company को पूरी तरीके से बरबात करना, user की information या उसको manipulate करना, user से पैसे की demand करना, उसको blackmail कर होता है, दोनों के पास एक professional skill होती है, ऐसा नहीं के hacker कोई advanced skill लेकर पैदा होता है, या सारी चीजे नहीं, दोनों को computer के बारे में, networking के बारे में, operating systems के बारे में, programming के बारे में, यह सब चीजे well knowledge होती है, तब एक hacker या ethical hacker अच्छे तरीके से अपनी field में export बनता है, और फिर logo क या तो वो support करता है, या तो logo के information को misuse करता है, यह थोड़ा बहुत problem होती है, और यह सारी चीजे होती है, तो यह हो गया, तो hacking का यह मतलब होता है, अच्छा अगर types of hacker की बात करें, types of hacker कितने types के होते हैं, और कौन कौन से types के hackers, मतलब की जो होते हैं, उनका purpose क्या होता है, कि किस तरीके के काम करते हैं, तुमको किस तरीके की categories में रखा जाता है, basically यहाँ पर तीन तरीके के hackers होते हैं, जैसे कि आपका black hat, white hat, grey hat, तीन ही होते हैं, बट इसके अलामा भी कुछ और hackers की categories बनाया गया है, हम लोग यहाँ पर देखते हैं, क्या क्या है सारी चीजे, तो सब एक destructive cyber attack, एक तरीके का यह बिना information किसी भी computer system के अंदर घुश जाते हैं, किसी application के अंदर घुश जाते हैं, किसी के websites के information निकाल लेते हैं, किसी की company के information चुरा लेते हैं, ऐसे जो hackers होते हैं, वो black hat hackers में आते, without information, वो आपके computer के अंदर घुश जाते हैं, या आपके information निकाल ल होते हैं इतने सारे मतलब दुनिया इतनी स्मार्ट इतनी आगे चा चुकी है अगर आपने थोड़ा सा भी लपरवाही किया अपनी कंपनी की information को लेकर आप अपने cell phone की information को लेकर किसी भी तरीके का तो सोच लो problem मतलब हो जाएडी पूरी information में यहां पर आप लोगों को बताऊंगा अगर आप एक एक चीज को ध्यांसे मतलब कभी-कभी headphone लगा कर भी सुनना यह सब lectures बहुत important आप लोगों को मतलब आप कितना हजारों रुपए देंगे कहीं पर तब भी नहीं चीजें सीखने को मिलती है इसके बाद white hat hackers के बारे में बात करूंगा white hat hackers वह hackers होते हैं जो किसी की company के लिए काम करते हैं या company द्वारा hire किये जाते हैं या मतलब लोगों को बताते हैं उनकी company की information को चेक करके आप पूछते हैं कि तुमारी website में यह कमिया इसको fix कर लो लग एक तरीके का साफ सूतरा काम करते हैं वो white hat hackers बोले जाते हैं अब white hat hackers जो होते हैं ऐसा नेकिन के पास थोड़ी कम knowledge होती है black hat hackers ये भी वही होते हैं लेक के mood के उपर है जैसे मालिया these hackers are combo of ethical hackers are crackers they can even find flow and report it to the company अगर वो किसी computer system के अंदर company के websites के अंदर company के server के अंदर किसी वी तरीके की vulnerability पाते हैं और वो company के बंदे को inform करते हैं company owner को inform करते हैं तो मतलब वो white hat hackers का का काम करने लेकिन लेकिन अगर उन्होंने company के information को बिना पुछे न काला company के server की information किसी user की information किसी के site का data का Gmail का email का किसी भी तरीके की information को penetrate किया या उनके information के बारे में पता किया और उनको बताया नहीं उनके data का misuse किया वो grey hat hackers मतलब कि वो black hat में आजाए तो यह इनके mood के उपर होता है कि यह किसके साथ कैसा क्या करना चाहते हैं तो उस तरीके क hackers में जो आते हैं वो grey hat hackers होते हैं मतलब it may be black hat or it may be white hat hackers okay तो यह दो नों में आ जाते हैं इसके बाद अगर हम लोग बात करें script kiddy what is the meaning of script kiddy कुछ ऐसे hackers होते हैं जैसे कि हम लोग भी लगबग में उसी की categories में माने जाएंगे क्योंकि हम लोग नहीं खुद का program write कर सकते हैं और इस सब चीज़े not हम लोग मतलब हम भी साहत कुछ जानते हों आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो program बनाना जानते होंगे और हम तो कुछ program भी write करेंगे script भी run करेंगे देखेंगे तो कुछ ऐसी भी चीज़ें होती हैं जो हम लोग copy करते हैं मतलब वो hackers या वो ethical hackers जो किसी के code को copy करके उस lab को करते हैं या उसकी information या किसी भी तरीके की availability को डूड़ते हैं script kid कहलाते हैं मतलब एक तरीके का यह unskilled hackers होते हैं who have who don't have knowledge about मतलब who don't have knowledge about the hacking and coding programming etc etc they only copy the script and perform the lab okay तो एक तरीके का script kiddy होते हैं दूसरे की script program को use करके इस skill को perform करते हैं बट हाँ यह भी बहुत ज्यादा स्किल्ड होते हैं company के अंदर इनकी भी जरूदत होती है और अगर आप यह सब चीजे अच्छे से समझ जाते ना बिल्कुल पहतर तरीके से जीतने भी चीजें बताई जा रही है तो definitely company के अंदर आप अपनी हैकर्स हैकर्स कौन होता है एतिकल हैकर्स कौन होता है तो मैंने उपर explain किया इनी चीजों को बट थोड़ा सा common difference मैंने आपर मेंसन किया हुए जिसमें पहला hackers and ethical hackers बहुत है extraordinary knowledge about computer system, about networking, about server, about programming, about coding, etc. उनको experts knowledge होती है मतलब ऐसा नहीं है हम लोग या हमारे पास ऐसे बहुत सारे इंस्टाग्राम पर अभी मैं मतलब दो दिन पहले message चेक करा था एक से डेड़ अजार messages पड़े होंगे जिसमें से 500 messages तो ऐसे है कि भाई मुझे ethical hacker बना दो, नहीं मुझे hacker बना दो, ethical भी word नहीं जोड़ते, पत्ता ही नहीं है कि उनको market में करना क्या है, किसी के साथ बोलना क्या है, मतलब यह सब चीजे, तो बहुत सारे users को मैंने reply भी दे हो, कभी भी यह सब चीजे या तो वो बिल्कुल unaware है, उनको पता नहीं है, क्या word इस्तेमाल करना चाहिए, क्या नहीं है, लेकिन अगर आप हमारे user हो, तो मैं है लगबग में 3-4 साल से आप लोगों को security के बारे में है, एंड इसका एक dedicated channel भी मैंने बना दिया है, वीडियो क बहुत ज्यादा वो भी आप लोगों के लिए helpful होने वाला है, उसमें तो A to Z, Ditto, सब के सब hacking से related, ethical hacking से related informations मिलेगी, कि क्या होता है, कैसे होता है, वो सारी informations वहाँ पर दी गई है, ओके, तो यह सब हो जाता है, and यह extraordinary knowledge के साथ होते है, and they have much knowledge about computer field, networking field, and everything about technology, hacker is the person who destroy the data of people, मतलब hacker हो बंदा होता है, जो लोगों के data को destroy कर देता है, मतलब बरबाद करता है, उनके data को, misuse करता है, इस तरीके के hackers होता है, but ethical hacker work for useful information, या work for support the company, company को support करने के लिए, user को support करने के लिए, इन सब चीजों के लिए होता है, ethical hacker target the target for public help and for organization help, definitely वो लोगों की भलाई के लिए, लोगों को support करने के लिए help करता है, बट ethical hacker कभी ऐसा नहीं करता, okay, terminology को समझना बहुत ही बहुत जरूरिया, terminology एक ऐसा part है, ethical hacking का, जो कि हमें यह समझा देता है, कि किस terms का क्या मतलब होता है, जैसे हैं कि English बोलने के लिए, वो gaps की जरूरत होती है, वैसे ही आपको, ethical hacking और इस सब चीजों को समझने के लिए, जो starting के terminology है, वो सा part मैंने यहाँ पर कभल किया हूँ है, ओके, यह आप सोच रहांगे क्या है, यह कैसा remote जिसके through, बहुत कुछ कर सकते हैं, ओके, तो यहाँ पर particular जो terminology है, इसको मैं explain करता हूँ, देखो, लंबी वीडियो है ना, तो थोड़ की चीजों को note करना, ओके, तो copy pane लेकर बैठे हो ना, समीलो, comment करके बता दो, हाँ, copy pane लेकर बैठे हो, second option यहाँ पर hack value, something is worth for hacker or interest, मतलब की hack value क्या है, hacker किसी के information को, या किसी websites को, किसी application को, किसी server को क्यों hack करेगा, उसका hack value होना चाहिए, यानि कि, जो website hack करी जा रही है, या जिसके बारे में वो पता कर रहा है, उसके पीछे उसका कोई मकसद होता है, कोई values मिलती है, या तो पैसे के लिए, या तो company को support देने के लिए, प्लब कुछ ना, कुछ values होती है, this is the hack value, vulnerability, what is the vulnerability, actually मैं time देख रहा हूँ ना, क्योंकि, जो recording है, वो, I think, जो camera होते हैं, वो, मत आप लोग cooperate करेंगे, तो vulnerability क्या होता है, existing of weaknesses, vulnerability मतलब क्या होता है, कि कमियां, है ना, किसी भी computer system के अंदर, या किसी भी network के अंदर, किसी भी server के अंदर, किसी website के अंदर, जो कमियां होती है, किसी भी तरीके का जो weaknesses होता है, is called vulnerability, okay, and what about exploit and payload, ये दोनों similar, मतलब एक दूसरे प vulnerability, एक breach है, जो vulnerability के थूँ होता है, payload क्या होता है, is the part of an exploit, ये payload क्या होता है, exploit का पार्ट है, इसके थूँ क्या होता है, कि code that perform the intended malicious actions such as destroying, creating backdoor and hijacking computer, payload क्या होता है, कि एक तरीके का malicious code होता है, इसके थूँ बायरस जैसा आप कोई program बना सकते हो, किसी भी program का copy बना सकते हो, उस त exploit के थूँ उसकी information आपके पास आती है, जो भी वो आपे करता है, आपको पता चलता रहता है, तो ये दोनों एक दूसरी के साथ मिले रहते हैं, यानि कि exploit एक तरीके का data carry करने का का काम कर रहा है, और जो payload है, वो program है, malicious code है, जो उसके system में घुज कर उसकी information को भेजने का काम with the help of exploit कर रहा है वे न, तो ये दोनों याद रखना भी, attack मतलब आप जानते ही हो क्या होता है, hack मतलब आप जानते ही हो क्या होता है, zero day attack क्या होता है, बहुत important information ये भी है, zero day attack, actually zero day attack है कैसा attack होता है, जब किसी computer system का application नया नया बना होता है, या किसी भी तरीके का कोई भी application software प्रोग्रेम। नया नया बना होता है। और उसको मार्केट में लॉंच नहीं किया गया होता है। तो जो company उसको manufacture करती है। यह जो website owner होता है, यह जो server अपना establish कर रहा है, वो बोलता है कि ठीक है। अभी हमारा set up हो गया है। जरा सा इस पे attack करो। अपने ही internal मतलब जो programmers होते हैं, जो security engineers होते हैं, हमसे पूछता है कि let's try to hack the machine and find the vulnerabilities ये सब चीजे तो उनके जो internal employees होते हैं, ये सब चीजों से related जो चेक करते हैं, वो सब उस पे perform करते हैं, lab check करते हैं and जब भी वहाँ पे कोई problem होती है, उसके अंदर vulnerabilities के थूँँ जब कुछ मिल जाता है तो उसको fix करते हैं, तो ये होता है zero day attack, before launching the application or tool उस पे attack करना, उसकी vulnerabilities को पता करना और उसको fix करना, zero day attack के थूँँ होता है, ओके, तो ये बहुत ज़्यादा important एक task है, जो कि companies करती है, और जरूर करना भी चाहिए इन सब चीजों को, ओके, चलो ये आपने term समझ लि किसको आप निशाना बना रहे हैं, निशाना संबल, simple word में, okay, and hack attack का मतलब मैंने आपको बता दिया, vulnerabilities का मतलब बता दिया, penetration मतलब होता है, कि मतलब जाच पर रख करना किसी भी चीज का, simple आप बोल सकते हैं, तो ये सब चीज़ें, अच्छा topic 2 पर आजाते हैं, topic 2 में foot printing, foot printing एक पहला step होता है, मतलब इस चीज को भी समझना अच्छे से, कि मानलो, आपको मैंने अपना computer दे दिया, या मैंने बोला कि ठीक है, आप कभी-कभी अपने friend के बारे में कुछ information पता करना चाहते हो, तो you start your information, मतलब आप जो काम करना start करते हो, वो for printing के माध्यम से करते हो, आ आप कहोगे कि ऐसा कैसे, तो समझो कि आप उसके बारे में ऐसे ऐसे tools, resources, website के through, google search के through, कोई ना कोई ऐसा step follow करते हो, जिसके through, उसके बारे में ज्यादा से ज्यादा information निकाल पाओ, तो footprinting एक ऐसा process है, hacking, ethical hacking, एक ऐसा process है, जिसके through hacker attacker, या ethical hacker, किसी भी target के बारे में, जितना ज्यादा से ज्यादा हो सकता है, उतिनी information collect करता है, using various types of tools, resources, okay, तो यह सब चीज़े होती है, तो footprinting is the technique used for gathering information about computer system and the entities they belong to, to get the information, a hacker might use various tools and techniques, मतलब voltage का मतलब होता information, किसी भी target के बारे में निकाल ला, इस process को करने के लिए hacker ethical hacker, different different types के tools का इस्तिमाल करता है, बहुत सारे tools के बारे में हम लोग discuss करेंगे, live उसको check करेंगे, देखेंगे, and कैसे किसी की information, मतलब कोई information find होती है, और उसको कैसे secure करा जाता है, हर चीज़ पर हम लोग बात करेंगे, हर एक पहलू पर नजर रखेंग इस information is very useful to hacker who is trying to crack a whole system, okay, तो this information is very useful, मतलब ये जो information है न, vulnerability, sorry, footprinting, एक ऐसा, मतलब की information का collection होता है, जिसके थ्रू किसी के system को पूरी तरीके से hack किया जा सकता है, अगर आप एक company के अंदर काम कर रहे है, और आपको उसकी complete information को check करना है, उसकी vulnerability कमियों को ठूड़ना है, तो footprinting एक पहला step है, जिसके थ्रू आप पता करोगे कि क्या-क्या उसके system में कमिया है, वो सारी चीज है, मतलब किसी भी target के बारे में ज्यादा से ज्यादा information की, ये protocol चली, ये network चल रहा है, maybe उसका ये system name है, उसका host name ये हो सकता है, उस company का network होगा, मतलब इतना बड़ा network होगा, ये IP हो सकती है, उसका username में, as much as possible information आप क्या करते हो, with the help of footprinting gather करते हो, okay, is called footprinting process, okay, footprinting tools are method, footprinting के tools और method क्या है, तो सबसे पहले who is who is, who is who is एक ऐसा tool है, जिसके थ्रू किसी भी websites के बारे में या उसके owner के बारे में पता कर सकते हैं, but, अग अगर वाल या कोई website owner चाहता है, कि आप तुमारे who is who is के बारे में या अपनी information जो जिसके नाम से वो website खरीदी गई है, जिस नाम से website registered है, जिस location के लिए registered है, जिस mobile number पर registered है, सब hide करना चाहता है, तो definitely थोड़ा सा पैसा ज्यादा देकर उसको hide कर देता है, तो ये भी एक process ह बट who is who is के through maximum जो public website सा उसके information आप क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, तो ये तो हो गया, who is who is के बारे में, दूसरा any who, any who भी एक ऐसा information provider है, जो किसी के बारे में information, पूरा का पूरा, मतलब ऐसा नहीं है कि आप किसी गाउं के ऐसे बंदे के बारे में डूड़ने लगे, ज ये सब चीज़ें होती हैं, कि people search, PIPL जो होता है, ये people search है, ये इसमें से कुछ ऐसे search engines होंगे, कुछ ऐसे task होंगे, जो paid होंगे, अब ही मैं दिखा रहा हूँ, जो भी सारी चीज़ें, और archive.org करके होता है, कि जितनी भी website सलती है न, इनका एक archive data ही खठा होता है, जिसके थ website चार सल पहले कैसे दिख रही थी, वो सब चीज़ें आप उसके अंदर क्या कर सकते हैं, पता कर सकते हैं, पटिकूलर ये भी एक तरीके का information इखठा करना होता है, तो ये सब मतलब की footprinting का process है, what is my IP address से, public IP address का पता चलता है, advanced Google search से, मतलब Google search सो सब लोग जानते हों, बड़ ये उस target की किस particular information के बारे में अब पता करना चाहते हो, ये पूरी की पूरी information, with the help of advanced Google search पता कर सकते हैं, जी एच डी भी, Google hacking database, यहाँ पे different different तरीके के, मतलब URLs, in URLs मिल जाते हैं, और उसके अंदर पूरा का पूरा hacking database होता है, कब क्या, कैसे, किस तरीके की vulnerabilities कहाँ पर हुई थ जाती है, nmap tool, बहुत high-five tool है, जिसके थुरू किसी भी system के port की scanning, plus nmap के थुरू सब कुछ है, किसी भी system के अंदर की information के बारे में, applications के बारे में, और उसके IP के बारे में, network, PC, up, down, है न, कितने host चालना है, कितने networking devices live है, उनकी IP के है, उनका operating system के, सब कुछ पता कर सकते हो, with the help of nmap tool, okay, और nmap का complete मैं यहाँ एक वीडियो बनाऊंगा, nmap के एक एक पार्ट को आपको दिखाऊंगा, कि कैसे nmap काम करता है, और इन सारी चीजों के लिए, okay, तो ये सारी चीजें, आप types of footprinting पर चलते हैं, okay, तो types of footprinting के लिए हम लोग, तो यहाँ पर हम लोग बात करेंगे, types of footprinting के बारे में, step by step समझते हैं कि footprinting क्या है, और footprinting तो क्या है, मैंने बता दिया, कि किसी भी information को निकालना, किसी भी target के बारे में, और कितने types का होता है, तो यहाँ पे दो तरीके का होता है, एक active footprinting होता है, and second आपका एक passive footprinting होता है, अब ये दोनों का मतलब क्या होता है, active and passive footprinting का मतलब क्या होता है, तो ध्यान से समझें, where active footprinting collects the information from the target, via direct connection is known as active footprinting process, जब किसी target की information निकालता है, या हम निकालते हैं, और उससे direct contact हमारा होता है, तो active footprinting होता है, जैसे कि किसी particular A target से B के बारे में information निकालना है, और दोनों एक हमसे इस गॉल्ड एक्टिव फूट प्रेंटिंग है ना डायरेक्ट कॉंटेक्ट में आकर इंफर्मेशन निकालना पैसिव फूट प्रेंटिंग जस्ट अपोजिट होता है कि मतलब हम टार्गेट से कनेक्ट भी नहीं हो रहा है उसको पता भी नहीं कि हमसे कोई मतलब बंदा कनेक्ट हो रहा है और हम उसकी इंफर्मेशन निकाल लें तो ऐसा मेथड इस्तेमाल किया जाता है किसी भी टार्गेट की इंफर्मेशन को निकालने के लिए अब यहां पर बात होती है कि यह जो एक्ट्व पैसिफ फूट प्रिंटिंग है इसका लैप कैसे परफॉर्म करना हो यह सब चीज है तो डेफनेटली सबसी पहले यहां पर मैंने कुछ डीटेल्स बताया था हुईज हुईज की इंफर्मेशन एंड यह सब चीज है तो चलो इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा सर्च कर लेते हैं क्या है कैसे है तो इसके लिए हमें क्या करना होगा ओके तो मैंने यहां पर अपना काली लिनेक्स का मशीन लॉग इन करा हुआ है और हम इसको लॉग इन कर लेते हैं काली लिनेक्स को यह हो गया हमारा काली लिनेक्स का मशीन और यहाँ पे हम एक ब्राउजर उपन कर लेते हैं इंटरनेट हमारे सिस्टम पर चल रहा है ओके एंड इंटरनेट चल रहा है थोड़ा समया लग रहा है लेपटाउप की बैटरी भी बैठने माली है तो मुझे कनेक करना पड़ेगा तो फिलाल यहाँ पर मैं कनेक करता हूँ और गूगल को उपन करता हूँ और आपको फूट प्रिंटिंग के बारे में बताते हैं तो जो सबसे पहला उप्सन था वो था हुईज हुईज ओके तो हम यहाँ पे गूगल.com उपन करते हैं गूगल.com उपन करने के बाद आप यहाँ पर एक वड़ टाइप करिए हुईज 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 और एंटर कर दीजिए हुईज हुईज इंटर करने के बाद जो फर्स्ट ऑफ्सन है हुईज डॉट कॉम इस पर आप उपन करो इसको और माल लिया कि यहाँ पर मैं कोई ड testfire.net एक यह वेबसाइट से इस वेबसाइट पर आप भी पेनेटरेट कर सकते हो तो testfire.net किसका है इसका रेजिस्टरार कौन है कब रेजिस्टर हुआ था और यह एकस्पायर कब हो रहा है अपडेट कब हुआ था इसके कितने नेम सर्वर चल रहा है और यह city कहां पर है state प्लस इसका phone number बगर से related अगर वहाँ पर अपडेट दिया गया तो definitely मिल जाएगा administrative contact detail क्या है इसका California जो है मतलब की sorry CA जो है California और यह सब चीज़े है तो हो सकता है यह है इसका postal code US है और यह सब details आपको technical supports के लिए जो भी आपको details से यह मिल जाती है तो एक यह information है और इसी ज जैसा simple आपको मिल जाता है जैसे मैं यहाँ पर google.com type करूँ एंटर कर देता हूँ यहाँ पर मैं type करूँ website informer और website informer add करता हूँ मैं यहाँ और इस पर जैसे ही मैंने click किया same websites के बारे मैं information यहाँ पर अगर collect करूँ information keyword और details इसका create कब हुआ था update कब हुआ है और जो भी details वहाँ पर थी वैसे यहाँ पर मिल जाता है और इसका stats and details इस पर reach day per day कितना हो रहा है monthly average daily reach कितना हो रहा है तोड़ा सा depth में और information मिल जाती है इसके ias के बारे में information मिल जाती इसके dns के बारे में information यहाँ पर मिल जाती आई फिसके बारे में you reference URL के बारे में बात करें तो यह सब चीज़ आपर मिल जाती है इसका phone number details और काफी that यहाँ पर मिल जाती ऐसे कि भी information को website informer के थूर मतलब किसी भी website के बारे में और यह सब चीजों के बारे में आप पता कर सकते हैं तो यह तो simple रहा कि website informer और यह दो चीजें आपने देख लिया इसके अलामा मैंने यहाँ पर आप पता रखा है people search PIPL or archive.org के बारे में पता कर लें यहां पर archive.org के बारे में अगर पता करना चाहते हैं तो वह किसी भी websites के बारे में जो कि वह website भी मतलब कि पुरानी हो चुकी है उसके पुराने बहुत सारे updates हैं जैसे a-to-z कोई यह कोई confidential इंटर के बारे में आप यहां पर पता कर सकते हो तो जैसे मैं यहां पर लिख दूँ आपको सर्च करना है और गूगल में जब सर्च हो जाएगा इसका वेब साइट तो उसके अंदर आपको डीटेल्स फाइंड करना है अब यहां पर जैसे इस तरीके से कुछ मुझे इंफो को फॉलो करना है तो यहां पर क्या लिख कर आ रहा है अब देख सकते हैं इंटर की बॉर्ड ओके तो यहां पर हमें क्या करना है कि वाट्स इंटर करना है और चलो यहां पर भी एक उप्शन है कि यहां पर भी सर्च का है तो उपर वाले में हम लोग क्या लिखते हैं लिख साइट से जरूर इसमें बहुत सारे अपडेटेट मतलब अपडेट हुआ होगा इस सब चीज़ें तो उनिस सो न्ठानवे से हमारे पास यहां पर डेटा है तो इधर तो कोई चेंजेज नहीं 2001 में चेंजेज है 2002 में दो चेंजे यहाँ पे 3-4 जगाओ पे चेंजेज है तो चलो 2003 पे click करते हैं और जस्ट यहाँ पे देखते हैं एक आपका March में 31st March को update है इस पे click करके देख सकते हो कि particular थोड़ी बहुत और depth में इंफर्मेशन आपको मिल जाएगी ओके तो मैं यहाँ पर चेक करूं इस टाइम पर 11 42 चार सेकेंड पर हैं तो मैं देखता हूं तो कुछ इस तरीके से यह मेक परचेस आद टेस्ट फायर्स ऑनलाइन स्टोर रेजिस्टर विट टेस्ट फायर डॉट नेट यह मतलब कुछ इस तरीके से वेबसाइट्स देख रहे थी ओके तो इस तरीके से आप कुछ इंफर्मेशन जरोर कलेक्ट कर लेंगे और किसी वेबसाइट का पुढ़ाना मतलब डेटा लूट या उसका जो भी मलत मतलब उप्शन्स हैं उनको आप फाइंड कर सकते हैं आगे इस वेबसाइट में भी बहुत ज्यादा अपडेट देखने को मिल्ड़ा और सारी चीज़ें तो डेफिनेटली अप इनको भी फाइंड आउट कर सकते हैं ओके तो यह दो तीन चीज़ें आपने देख लिया इसके अल जाता है GSDB या मैं यहां पर दिखाऊं सबसे पहले एनी हूं लिख करा रहा था एनी हूं मैंने लिखा और एंटर किया एनी हूं डाट कॉम एनी हूं पीपल सर्च एंड फोन नंबर लुक अप अलाव यू तू फाइंड डिटेल्स अबाट पीपल इंटर नेम आर फोन न पीपल सर्च और एंटर कर दो तो यहां पर भी देखो पीपल पी आई पील्स मेंस इस तो मेक ऑनलाइन अदेंटिटी इंफरमेशन अवेलेबल तो प्रोफेशनल टीम्स एंड एंड इंटरप्राइज तो एसी और ट्रस्ट वर्दी पीपल आर ट्रस्टेड मतलब कुछ ऐ लोग होते हैं अगर उनके बारे में थोड़ा वोड़ा आपको इंफरमेशन चाहिए तो आपको फाइंड कर सकते हैं ज्यादा हेल्फुल आपके लिए हो जाएगा ओके तो यह भी कुछ इंफरमेशन से यहां पर आ जाती है इंस्टेड आप यहां पर फाइंड कर सकते हैं जी एच डीवी जी एच डीवी भी बिल्गुल सिमिलर टूल है लाइक दिस की आप यहां पर टाइप करेंगा जी एच डीवी गूगल हैकिंग डेटाबेस एक्चुली हैकिंग के बारे में तो छोड़ो सब कुछ भूल जादा जो इंफॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करता है वह गूगल है गूगल पर किसी भी चीज को सर्च करो उससे रिलेटेड बन्ला बहुत सारे इंफॉर्मेशन आप लोगों को मिल जाती है तो देखो यहां पर जी एच डीवी गूगल हैकिंग डेटाबेस है इस पर मै यहां पर मैंने बोला था ना इनी वाइरल्स की डीटेल्स मिल जाती है और यह मिधूम मोहनन करके इन्होंने मतलब आथर है इन्होंने इस पर्टिकुलर टास्क को लेकर काम किया था गूगल डार्क साइट जो है जी ओवी करके कुछ है और इसका इंडेक्स.csv के अदर मतल कर देखो मिल जाएगा तो कुछ यहां पर वालर्बिलिटी थी यह ऐसे ही नहीं आपको बस मतलब मिल जाएगा थोड़ा बहुत इसके बारे में सर्च करना पड़ेगा तो यह कोई पैरेंट डिरेक्टरी है जिसके अंदर कुछ इन्फरमेशन रही होगी तो अब देखो ज एक सिंपल इन्फरमेशन है जिसके थू मतलब एक मतलब फूट्प्रिंटिंग कर दिस इस अफर्स स्टेप वेर्यूंद फाइंड देख सकते हो पाता कर सकते हो टाइप सफूट्प्रिंटिंग में एक्टिव पैस्व बताया अब एक्टिव एंड पैस्व की अगर बात कर अग्यों किसी कंपनी के इन्फरमेशन की किसी पीसी के बारे में चाहिए तो मैं डायक्ट उस पर उसके कंपनी के नेटवर्क को पेनेटरेट कर रहा हूं उसको कनेक्ट कर रहा हूं यह सब चीज़ें तो एक एक एक्टिव फूट्प्रिंटिंग का प्रॉसस हो जाएगा पाटी के इस्तेमाल करके किसी इन्फरमेशन को निकालना इस कॉल्ड पैसी फूट्प्रिंटिंग प्रॉसस ओके यह सारी चीज़ें हो जाते हैं और काफी ज़्यादा हैं यह हमारे लिए होता है एंड फूट्प्रिंटिंग कें प्रोवाइड दा इन्फरमेशन और मेंसंस यहां पर प्रोवाइड कर सकता है तो देखो फूट्प्रिंटिंग एक बहुत बड़े लेबल पर इस्तमाल किया जाने वाला पहला स्टेप है एतिकल हैकिंग में तो हैकर अटैकर भी इसी सबी चीज़ों को यूज करता है किसी भी टार्गेट के बारे में या जो उसके मतलब की पास नहीं बलकि दुनिया के किसी भी टार्गेट को टार्गेट बनाने के लिए सब चीज़े करता है वो तो लोकेशन के बारे में जेकर देखो किसी भी कभी कभी हमें कभी कुछ ऐसी जरूरत पड़ जाती है कि लोकेशन पता करना किसी वेबसाइट के पारे में कुछ ऐसे बहुत सारे हम लोगों के पास ऐसे मेल आते हैं उसमें पहचानना होता है कि कौन सा मेल है स्पॉंसर्शिप के लिए इतने सारे मेल पड़े होते हैं ना होता है कि भाई जो मेल आया हुआ है वो किसका है कहां से है कैसे है उनको थोड़ा बहुत पेनेट शेकरना एक होता है क्योंकि बहुत सारे ऐसे हैकर होते हैं जो हम लोगों के चैनल के पीछे पढ़े होते हैं और इस सब चीजें की ऐसा इनको स्पांसर्शिप का लालच दे दे और इस लिंक पर क्लिक करवा लें इस इस अप्लिकेशन को डाउनलोड करवा ले तो यह सब चीजे हैक हो जाएंगे डिफनेटली हो जाती है और आपसे वह पासवर्ड भी नहीं पूछेगा आपका चैनल थोड़े थर्मेबार दूसरे का हो जाएगा ओके तो यह सब कीज़े होती है इसे पता कर सकते हो बहुत ज़ाधा आपने देखा होगा है कि आपपने एमेल कभी कभी तो कुछ ऐसी कंपनीज यह कुछ ऐसे इइफयर्मेशन आपके पास पर आते रहते हैं जिस पर आप झाल्य की बीजिटी नहीं किया बड़ कभी आपने सोच वि Pak how is this possible कि हमारा email address उसके पास कैसे गया तो ये भी डेटा होता है जिसमें लोग रेंडम email सर्च कर लेते हैं एक्स बाइजएड ये सब चीजें या Google का Gmail.com open करते हैं उसमें जाते हैं और पूछते हैं मतलब कोई भी email address करते हैं ये email active है की नहीं है username है की नहीं है तो मिल जाता है आप दिन बर बैठ के चाहो तो कितने सारे email बना सकते हो कितने सारे email का list बना सकते हो है ना आपको किसी से पूछना नहीं मोहन सोहन जोहन करके आप डालिए at gmail.com तो वो खुद ही बता देगा कि यह एक valid email है यह already registered तो आप उनको email करते रहो है ना ऐसे ऐसे लोग होते हैं और ऐसे लोगों को email किया जाता है उस email के अंदर spam भेजा जाता है viruses send करे जाते हैं है ना college का email पर virus send कर दिया जाता है students का email पर virus send कर दिया जाता है companies के exchange email server पर virus send कर दिया जाता है इन सब चीजों का अनुमान लगा कर रहे और यह सब information public information कभी भी अपनी private information publicly display नहीं करना चाहिए जिसके तुरू कोई भी आपको manipulate कर सकता है तो यह याद रखें अगर आप एक student है कहीं पर अपना email रेजिस्टर करा रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि आप एक ही email को अपना सिंग के लिए भी दे देते हैं अपने market जाते हैं वहाँ पे mall वगर में shopping करते हैं वहाँ भी रेजिस्टर करा देते हैं बोलता है कि वह lottery लगेगी offer आ रहा है यह gold मिलेगा बहुत सारा मतलब festivals recording होता है तो I suggest you that never share your personal detail in public place कभी नय करें नहीं तो आप परिसान हो जाएंगे calls भी आना स्टार्ट हो जाएगा कभी loan के लिए कभी fake calls कभी Google पे में आपका offer आया है कभी यह कभी बहुत सारी information टावर भी लगवाने के लिए मेरे पास ऐसे ही एक बार अभी जल्दी दस्तंदरे दिन की बात है call आया और एक मैम बोला कि मैं गुजरात से बात कर रही और जीयो का टावर लगवाना है और आपके पास अगर free space है तो company आपको 50,000 रुपए देगी per month और यह सब चीज है तो कोई भी अगर ऐसा बंदा होगा या जिसको आइडिया नहीं है तो वो क्या करतेगा तु 10-15 लाग का insurance करवा देते हैं बहुत सारे benefit देने लगते हैं तो मैंने बोला ठीक है मेरे पास जगे है और actually वो 60-70-80 फिट गहरा कुआ है अगर आप लोग उसको पाट कर टावर लगाना चाहें तो लगा सकते हैं इसने हमारा भी help हो जाएगा तो फिर उसमें तुरंत phone काट दिया उसको पता चल गया कि यह बंदा जानता है और यह सब चीजें तो बिल्कुल ऐसा होता है है ना तो बिल्कुल हमें इन सब चीजों को केर करना चाहिए वेबसाइट्स के तुरू इंफोर्मेशन गैदर करी जाती है जैसे कि अभी मैंने वेबसाइट्स के तुरू कुछ डीटेल्स वगरा फाइंड करके आप लोगों को दिखा है सब चीजें तो बिल्कुल आप कर सकते हैं ब्लॉक्स वगरा के तुरू पता चल जाता है जैसे प्रिंटिंग के तुरू यह सब पता चल जाता है वेबसाइट क्या है कैसे है व्लॉक्स उनके चल रहे कि नहीं चल रहे पता चल जाती है और इंपोर्टेंट डेट्स वगरा भी उनके बारे में पता चल जाता है किसी भी बंदे के बारे में कि उसका इंपोर्टेंट को आपके Gmail के लिए वही password बना लेता है और उस list को क्या करता है brute force करता है और आपका password match हो जाता है URL के साथ लब आपके ID के साथ और आपका information hack कर लिया जाता है मतलब सोच लो मतलब आपको थोड़ा सा idea लग रहा होगा कि कि इस तरीके से ये लोग काम करते हैं perform करते हैं और इस तरीके के काम को करने के लिए कितना smart दिमाग यूज़ करते हैं और इस सब चीज है तो यह कुछ information सा footprinting के तुरू पता कर सकते हैं footprinting is not a process to gather the whole information about any target but footprinting is the first step to gather the information about particular target हम यह नहीं कहते हैं कि footprinting के तुरू सब कुछ पता चल देगा लेकिन एक पहला step है किसी भी टास्क के बारे में या object के बारे में information collect करने का एक पहला step है ओके तो footprinting से start हुआ आपका अच्छा footprinting तो ठीक है लेकिन क्या आपको पता है कि आपकी जो information है वो और कितने सारे माध्यम से hack attack करी जाती है मैंने यहां पर कुछ और भी मैंसन करा हुआ है कि यूगन गैदर अ कंपनी infrastructure details from the job posting job posting भी एक ऐसा माध्यम में जिसके थो बहुत सारे लोगों का स्टुडेंट्स का बेरोजगार लोगों का जो जॉब ठूड रहे हैं उनके डेटा को मिस्यूज किया जाता है कभी कभी आपने देखा होगा कि ऐसी कॉल आ जाती है कि आपको जॉब के requirement है आपके पास broadcast messages आते हैं अभी तो मुझे मतलब मैं daily delete कर देता हूं कोई message नहीं रखता है बीना पढ़े ही delete कर देता हूं क्योंकि मुझे पता है कौन सा message क्या है मेरे personal messages जो भी है या जो numbers है वो कभी किसी को मुझे भी नहीं याद रहता है कि क्या है वो है ना क्योंकि मैंने कभी शेयर ही नहीं किया तो यह सब security purpose से रखना चाहिए कि आपको 10 लोग जानते हैं तो जरूर कोई ना कोई बंदा आपकी information को manipulate करने की कोसेश करेगा तो definitely आज की date में अपनी information को secure करके रखना सबसे बड़ा एक मतलब की challenge होता है ओके यह सब है जो पोस्टिंग के माध्यम से लोगों को बेवकूप बनाया जाता है लोगों की information निकाल ली जाती है hacker attacker ऐसा आप perform करता है जैसे आपने अपने Facebook पर लिखा I need job या lockdown के समय पर आपने लिखा आपने LinkedIn पर लिख दिया कि you are a developer, you are a web developer, you are a programmer and you are a network engineer and you have three year experience in this particular field I need job यह सब चीज़े मतलब I want to switch my company public post करते हुआ सबसे बड़ी गलती होती है why we should do this हमें यह क्यों करना चाहिए अगर आप ऐसा करते हो तो definitely आप challenge दे रहे हो आपको उसके बारे में ठीक है अगर आप challenge दे रहे हो लोगों को कि ठीक है मेरी information यह है मेरी CV यह है LinkedIn पर आपने पूरी की पूरी CV बना रखा है कहां से हैं कहां से हैं mobile number के email ID के है सब कुछ तो बता रखा CV वो मांग लेगा आजर recruiter आपकी CV में आधी information मिल जाएगी बोलेगा ठीक है मैं आपके Gmail पर एक link बेज देता हूं उसमें जाकर form को fill up कर दीजिए और आपकी hiring हो जाएगी आपका interview पहला मतलब निकल गया है दूसरे के लिए आपको कुछ document submit करना पड़ेगा है ना बोलेगा की नहीं बोलेगा इस तरीके की information आपको आपसे ले ली जाती है बहुत ही confidential information होती है तो इन सब चीजों को याद रखे थोड़ा सा इन पे care करें ओके कभी नहीं share करने चाह और फिर आपका एक offer लेटर और सब कुछ भेज दिया जाएगा and then work from home आप कर सकते हैं या company आपकी यहाँ पर इस location पर आकर join कर लिजा आप present time में कि city में है कहां से हैं कैसे हैं को सारी चीज़ें पता करते हुए कर सकता है तो आपको stuck कर रहा होगा साहिद मैं जो बोल ला हू content मिलेगा comments थोड़ा सा motivation मिलता है तो बताओ कि कुछ समझ में आ रहे है न definitely and employees की profiles वगेरा से hardware hardware information software information यह सब पता चल जाता है आप जब किसी को email करते हो ना किस OS से कर रहे हो किस IP से कर रहे हो किस network से कर रहे हो आपकी public details पता चल जाती है okay and अगर थोड़ा सा smart hacker program रहे तो उसी public information से आपकी private information तक निकलवा सकता है क्योंकि वो ऐसा मतलब की process बना देगा ना आपके लिए कि आप जॉब तो नहीं मिलेगी बट जॉब के चक्कर में जो बचा हुए account में वो भी चला जाएगा तो यह सब चीजें होती है मैं यह नहीं कहता कि जो जितनी भी job portal company और यह सब च details ना दें उसके बारे में पूछें कि आप की company कहां पर आपका location कहां से है आप क्या क्या job करते मतलब उसको google करें थोड़ा सा सर्च करें उसके बारे मैं at least पता तो हो कि वो company ऐसी है भी की नहीं है है ना उसकी company का review check करें अगर ऐसा है तो definitely आपको बहुत सारी details मिल जाएंग कर सकता है Facebook पर different different name से follow कर सकता है या Facebook पर female ID बना कर आपको वो कर सकता है Instagram पर ऐसा कर सकता है उन लोगों के पास बहुत सारा ऐसे fake accounts होते जिसके तुरू अपना एक लड़की का account बना सकता है follower बढ़ा सकता है और फिर उसके तुरू वो एक बढ़िया समनलब 20-30 या follower वाला ए उसने message किया I am the influencer and यह वो बहुत सारी details और फिर बाते होने लगी and then फिर ऐसे तो ऐसे मालिया कि यह कुछ लोगों का समूँ हो ग्रियो फीमेल हो जो आपको ऐसा target करना चाहती हूँ बात वात हो उसी information never trust any person कभी किसी पर भरोशा ना करे social media के माध्यां से बहुत सारे लोगों की जिन्दगी परबाद हो गई है so I suggest you कि आपको अगर जिस पर भरोशा नहीं है या unknown person पर क्या मतलब बनता है मतलब कुछ फायदा नहीं है ऐसे नुकसा नहीं है कहीं न कहीं आप problem में हैं तो काम करो बाते करो जो भी है social media पे खुला आप print request add and दुनिया नारी कर सकते हो but be careful okay सावधानी के साथ करें यह सब चीज है footprinting through social engineering social engineering के through कैसे information निकाली जाती है चलो इस पे थोड़ा सा बात करता है अलेडी मैंने इसके कुछ point को मैंने focus कर दिया है but let's try की इसके बारे में अचा अभी थोड़ा से में बाकि तो footprinting through social engineering social engineering is an art of exploiting behavior to extract the confidential information एक बहुत बड़ा कला ह social engineering के माध्यां से बुड़िया वेई आपको मतलब blackmail कर सकती है और बुड़वा भी कर सकता है दोनों कर सकते है इसे क्या होता है ना कि मालिया आप एक यंगस्टर हो female हो या male हो और वो आपको follow करता है कोई भी बन्दा या follow करती है तो इस तरीके से social media पर आपको क्या पसंद है coffees कभी my best my favorite coffee है ना या अपनी habits के बारे में आप social media पर लिख देते हो आपको पता है कि यह सब information आप लोगों को बता रहे होए सब चीजे अच्छा आप कोई बहुत बड़े वो तो हो नहीं अच्छा कुछ information बताओ जो मतलब जिसे कोई नुक्षान ना ठीक है date of birth बता द है कि आधा mobile number आधा date of birth है और password है उसने दोनों को एक password list बनाया और brute force मारा आपका account hack हो गया तो यह भी चीजे देखनी होती है तो never trust any person on social media and अगर किसी को नहीं जानते है तो ज़्यादा उससे बोड करने की जरूरत नहीं है और जब भी कोई भी तरीके का ज़्यादा से ज़्यादा घुल्ले मिलने की कोशिस करें तो always try to focus the activity and monitor and be careful about the data अपने personal data के बारे में be careful social engineering depends on the fact that people are unaware of the vulnerable or valuable information and are careless about protecting it social engineering में हम लोग definitely ऐसा होता है ऐसा hundred percent बहुत सारे लोगों का मेरे पास तो ऐसे ऐसे मतलब friend का या ऐसे students का message आजाता है कि मेरी information hack हो गई है मेरा पैसा कट गया है या मेरा facebook को योड चला रहा है उससे गंदी गंदी post अपलोड कर रहा है ऐसा भी मेरे पास messages आया हुए तो क्या ही कोई कर सकता है है ना आपने कहीं ना कहीं challenge दिया होगा आपने कहीं ना कहीं उसको अपनी information share किया होगा तभी तो उसने ऐसा किया नहीं तो कोई भी आप अच्छा मतलब कि अभी आप एक account बना उसको किशी को share ना करो कैसे कोई hack कर लेगा not possible जब तक आप कोई भी तरीके के hacking में involved नहीं होते हैं अपने information को share करने में अपनी information को hack करवाने में कोई भी बंदा आपके information नहीं तो ऐसे ही अगर बीना आपके help के कोई भी अगर आपके information hack कर ले तो आप समझ सकते हो ना कि बड़े बड़े लोगों का information account और यह सब चीजें है ना वो बस बोलता कि इनका hack करना hack कर लिया तो hacking इतना असान भी नहीं है यह सब चीजें होते हैं तो definitely social engineering के तुरू आपचा Instagram वचा Facebook वचा WhatsApp किसी भी तरीके के messages के विहाब पर be careful रहे और ऐसे data को बिल्कुल judge करें और फिर उस पर काम करें उसके लमद सोसल इं training के तुरू क्या-क्या पता किया जा सकता है अचा कभी-कभी आप जाते हो मॉल में और वहां पे आप अपना credit card, debit card scan करवा देते हो किसी भी छोटी मुटी आप दूसरे सहर में गए हो घूमने ओके माल लिया आप चले गया XYZ किसी दूसरे city country में घूमने आपका international debit credit card है आप वहां पे swap करवा दिया क्या जरूरत है पैसे निकाल लो ना किसी दूसरे सहर में जा रहे हो छोटी सी shop पर जा रहे हो आपको पता है वो shop क्यों खोल कर बैठा है क्या है कैसे है हम अपनी information इतना ज्यादा public कर चुके है ना और वही हमारे लिए बहुत ही ज्यादा harmful हो गया मत इसे माल ले कि मेरा XYZ bank account है तो उसी के ATM से पैसे निकालो फिर जाकर करो ना हो responsible है क्योंकि आप बोल सकते हो मैंने आज तक कोई data दिखा दो मैंने किसी दूसरे के दुकान पर या कहीं पर swap out किया हो या कुछ भी या किसी भी तरीके से एक तरीके का मतलब आप मतलब blame तो कर सक यह सब चीजें कभी नहीं करना चाहिए तो सोचल इंजिनेरिंग के तुरू credit card and details निकाली जा सकती है username password निकाला जा सकता है security product in use करा जा सकता है network information about sorry network layout information करा जा सकता है यह सारी information मिल जाती है मालिया friend circle में आकर यह सब चीजे मैंने कर दिया यह आपको मैंने बोला कि ठीक है अपना account बोलो और मैं पे कर देता हूँ अगर कभी कोई जरूरत पढ़ती है तो मुझे बताना आप उसने चलो 200 रुपए आपको पे कर दिया ऐसा ठीक अपना Google पर बताओ मेरे पास एक offer है coupon code मैं उसमें भेज देता हूँ तुमें 200 रुपए मिल जाएगा यह सब बहुत सा कर तो उससे भी बहुत सारा information मिल जाती है message कब कहां से कैसा है monitoring करी जा सकती है तो यह भी सारी चीज़े होती है network information आ जाएगी किस IP से message आया है कहां से आया है कौन से operating system को इस्तेमाल किया जा रहा है आगे हम लोग बहुत सारा information सीखने वाले है तो इस सब कुछ पता लगाया चीज़े हैं तो यह हमारा एक basic fundamental of ethical hacking hacking के बारे में पता चला I think आपका दिमाग खोलने के लिए काफी था अब यहां पर start हो रहा है आगे का tape the tutorial but before that we should learn हमें सीखना चाहिए कि what is network networking and tape the tutorial of networking तो चलो start करते networking को सीखना और फिर आगे बात करते कि how we can learn the complete networking for ethical hacking so guys networking को complete समझते हैं networking एक बहुत important मतलब की technique है या syllabus है जो की हमें ethical hacking के लिए या cyber security के लिए digital forensics के लिए समझना बहुत ही जरूरी है तो इस part को complete यहां पर as a network का complete part समझते हैं और यह networking का part है इसको बिल्कुल miss मत करना अदरवाइस मतलब कि आपको जो आगे के labs हैं या network के बारे में किसी भी particular server की details हैं कुछ भी अगर मैं check करता हूं दिखाता हूं तो definitely problem लाँगी तो मैं बिल्कुल भी कहीं पर भी video escape करने के लिए networking से related नहीं कहूंगा यह नहीं कि बिल्कुल आप इसको escape कर दो और आगे की चीजों को सीखना समझना स्टार्ट करो के ऐसा कभी नहीं करना और देखो सबसे पहले हम लोग यहां पे let's learn networking में स्टार्ट करेंगे network क चुली क्या होता है कि multiples of networking devices जैसे कि आप कराउटर हो गया PC हो गया mobile हो गया जब एक particular network में चाहे वह वाइड या वाइरसली connect हो जाते हैं वो network कहलाता है networking जब devices के बीच में थोड़ा समय यह चोड़े-चोड़े topic हैं जल्दी कवर करना हूं तो जो networking process है इसका मतलब होता है कि कि जब कोई भी device किसी दूसरी device को network medium के माध्यान से information share करता है is called networking होता है और यह जो WAN label पर आप पूरा का पूरा देखते हो international label पर या www के website साप open कर लेते हो या दूर किसी website से access कर लेते हो server को access कर लेता अपने दोस्तों को message कर पाते हो यह internet networking process होता है मतलब कि पूरा का पूर आपने types of computer network की तो कहीं LAN होता है कहीं MAN होता है कहीं WAN होता है और फिर PAN भी होता है can भी होता है यह सापने नाम सुना होगा तो types of computer network देखो digital era के field में अगर देखा जाए तो जो computer network है ना वो काफी बड़े label पर है कभी-कभी हम लोग किसी भी मतलब कि अगर small office के अंदर काम कर जाएगा और छोटे-छोटे small area को connect करके एक metropolitan area network बोला जाता है जिसको man network बोलते है एंड जो आप यह geographical communication जैसे कि आप अपने mobile को अपने laptop या desktop को internet से connect कर लेते हो तो आपका क्या हो जाता है आपका WAN network हो जाता है यह तीन concept आपको यहां पे आ जाता है and then आपका campus area network हो जाता है जो की एक wireless network होता है किसी college university और या office के पूरा-कपूरा campus के लिए wifi देना हो तो यह चीज होती है ओके campus area network हो जाता है बाकि personal area network भी होता है जैसे कि आप हमने friend के लिए hotspot enable करके देते हो या अपना personal laptop अगर आपर जो आपने internet connect कर रखा उसको share करते हो तो यह आपका क्या कहलाता आपका personal area network या pan network कहलाता है तो simple मैंने यहां पर define कर दिया आप इस screen support अगर इसका देखना है तो देख सकते हैं ले सकते हैं अब NIC card यह word बहुत ही मतलब important हमारे लिए होने वाला है और हम लोगों को इसको समझना है इस पे बहुत बढ़िया समयने Mac, spoofing वगरे को लेकर live हम लोग अपने laptop या desktop या mobile जो भी हमारा होता है उस पर इस तरीके का card लगा होता है या तो उस पर land cable के थूरू आप connect करके अपना काम करते हो या तो आप Wi-Fi के थूरू connect करके काम करते हो तो यह दोनों option आपके पास है land stand for होता है local area network and Wi-Fi का मतलब होता है wireless fidelity ओके तो बहुत स इस पर अगर देखा जाए तो बार है digit का Mac address होता है जिसको physical address बोलते है यानि कि इस NIC card पर आपका क्या होता है Mac address होता है Mac का full form होता है media access control okay इसका जो full form अगर देखें आप तो media access control में वो सारे वही बस point को आपको बता रहा हूं जो कि हम लोग आगे ethical hiking को perform करते समय लैब करते समय इन सब चीजों की जवरत पड़ेगी तो यह कितने digit का होता है 12 digit का होता है interview अगर के हिसाब से पूरी की पूरी तयारी आपकी हो है या permanent interest होता है लोग कहते इसको बदला नहीं जा सकता बड़ प्रोग्राम करके manipulate किया जा सकता है और बदला जा सकता है temporarily यह सब चीजह आपको live दिखाया जाएगा तो यह nic card का काम हो गया and then server server का काम होता है service प्रोवाइट करने का गूगल का हुआ facebook का इंस्टा हुआ twitter वादीज अर्दस सर्वर ओके और इस तरीके के जो server होते हैं यह हमें services प्रोवाइट करते हैं जैसे आप Google पे कुछ भी सर्च करते हो तो एक server dedicated कहीं ना कहीं USA में है जिस पे आप अपनी request भीस्ते हो महां से वह हमें service देता है एक web server है ऐसे ही तो server मतलब होता है कि ऐसा computer system जितने भी मतलब की clients computers होते हैं या जो services देनी होते हैं तो server के माध्यम से दी जाता है अम्मालिया आपको एक website host करनी है तो आप अपने laptop से तो continue चला नहीं सकते हैं अगर अम्मालिया की testing purpose के लिए अच्छा ओस्ट भी कर लेते हैं तो आपका laptop कितना लोड traffic यह सब चीजे कर पाएगा और server जो होता है 2427 उसको ओन करके छोड़ दो उसको बंद करने की जरूरत नहीं है और laptop या desktop पे ऐसे आप कर देंगे तो problem हो जाएगी तो यह सब चीजे होती हैं आपके इस particular option के लिए फ OSI model के बारे में discuss कर लेते हैं OSI model एक ऐसा model है जिसको बहुत जरूरी है जानना अगर आप इसके बारे में idea नहीं रखते हैं तो definitely कहीं नहीं कहीं आप बहुत अच्छा सा part networking का miss कर देंगे तो इसको बहुत ध्यान से समझते हैं OSI stand for open system interconnection ओके एक ऐसा model है जो दो computer system के बीच म कई जो data flow रहा है याणि send or receive हो रहा है उसको यह क्या करता है डिस्क्राइब करता है कि data कब जा रहा है कहां जा रहा है कैश से प्रोटकॉल के थूरू जा रहा है किस device के माधियम से जा रहा है ताकि आप अपने data की proper tracking अपने पास कर पाएं या अपने पास रख पाएं इससे पता चली कि data मारा कहा लॉस हो रहा है कहा ट्रैफिल जनरे टोड़े एटू जड़े सारी चीजें पता करता है क्योंकि कोई भी जब data कहीं से send होता है किसी एक location से किसी दूसरे location पर तो सबसे important वहां पर उस data कुछ ही होता है data किस PC से है और किस PC के लिए बेजना है तो जब data आप कहीं send करते हो तो data के पास क्या होता है कुछ headers होते हैं कुछ body होती है यह content होता है तो data के क्या करता है कि sender और receiver का MAC address और IP address अपने पास रखता है और फिर वो आगे बढ़ता है और जैसे जैसे उसको networking path मिलता है आगे वो data अपने destination तक जाता है तो इसमें help करता है बहुत सारे networking device जैसे router हो गया है ना van routers हो गया है आपकी protocols हो गया TCP हो गया UDP हो गया ICMP हो गया GMP हो गया different different types की protocols तो सब कुछ एक तरीके का managed way में describe करने के लिए आप इस OSI model का इस्तेमाल करते हैं OSI model के through हम लोग 7 layer के बारे में discuss करेंगे क्योंकि OSI model एक तरीके का 7 layer का क्या है connection है इसमें 7 layers के माध्यम से आप पूरा का पूरा describe कर सकते हो about your data flow ओके तो data flow को describe करता है अब यहां पर थोड़ा सा इसको समझते हैं कि इसका stand for होता है open system interconnection एक ऐसा model है जो describe करता है flow of data between source and destination और इसके characteristics की बात करें तो यह दो पार्ट में divide किया गया अब यह दो पार्ट कों से होते हैं आप screen पर देख सकते हो जो पहला पार्ट यहां पे है यह हमारा upper layer में आ जाता है और इसमें 3 layer है एक application, presentation and session layer अब यह 3 layer का काम क्या होता है यह मैं बताऊंगा फिर जो lower layer है यानि कि transport, network, data and physical यह आपकी lower layer होती है तो lower layer का काम होता है data transmission का मैं यहाँ पे note कर दे रहा हूं इसका काम होता है data transmission का ओके तो जो data sending का का काम होता है वो lower layer के माध्यम से होता है यानि कि transport layer से आपका data sending ओना start हो जाता है फिर आपका अगर देखा जाए यहाँ पे application layer, presentation layer, session layer तो यह जो होता है यह data creation के लिए या data बनाने के लिए manufacture करने के लिए मतलब एक तरीके का establish करने के लिए responsible होते हैं तो यह आपका दो पार्ट में divide होता है आगे अगर हम लोग बात करें application presentation session layer के एक-एक मतलब की layer के बारे में तो सबसे पहले जो काम start होता है वो आपका application layer से होता है यानि कि last layer से जो की 7 layer पर है application layer का का काम होता है actually data का sorry interface create करना simple इसका हम एक line में लिख सकते हैं interface create करना और interface in the sense की आपको पता चल जाएगा की मतलब कौन सी protocol की तुरू कैसे क्या है interface करना है और फिर आगे आप presentation layer पर आजा दो presentation layer का का काम होता है data manufacturing का चाहे data को encode करना हुआ data को encrypt करना हुआ data को compress करना हुआ इससे related जो काम होता है वो presentation layer को होता है मतलब what is the presentation of your data okay then session layer पर आपका क्या होता है कि एक तरीके का session check होता है यह connectivity manage होती है session connectivity बोल सकते हैं checking होती है जैसे कि आप बहुत सरी से websites पर जब आप थोड़े समय के लिए login होते हो तो देखो आपकी website और आपके मतलब mobile device यह laptop यह desktop के साथ एक session चलता इंटरनेट के माद्यम से तो वो session एक valid time के लिए होता है अगर आप उस session को कुछ समय तक वैसे ही छोड़ दो तो session expire हो जाता है यह management का काम होता है session layer का होता है कि session कम तक रखना है जो भी हमारा source and destination है यह सब decide करता है फिर जब session layer तक हो जाता है तो हमारा जो transport layer है यह data packet को send करना start कर देता है और transport layer जो होता है यह TCP and UDP के माद्यम से data को send or receive करता है TCP UDP को काफी अच्छे से समझना होगा क्योंकि इसका काफी जादा इस्तिमाल होगा आगे चलके ट्रांसपोर्ट layer जो होता है TCP UDP के माद्यम से data transfer करता है और आगे जब data transfer होने के लिए ready हो जाता है तो इसके dedicated path चाहिए होता है कि मतलब data किदर से बेजना है मतलब इक best path तो best path selection का का कहां पर होता है network layer पर और यहां पर router वगर जैसे devices क्या करती है आपके packet को best path के मात्यम से source to destination send करने का का काम करती है फिर आपको क्या चाहिए होता distribution layer की device चाहिए होती है जैसे switch वगर तो यहां पर आपके switch वगर establish होते यह data link layer पर और यहां पर आपका data packet decide होता है कि किस PC के किस या किस mac address के लिए data को send करना है and then physical address होता है जो कि physical environment of your network architecture यह सब चीज़े land cable यह सब पूरा का पूरा setup आपका network का हो जाता है तो यह physical layer के अंदर हम लोग समझते हैं okay तो अगर हम लोग यहां पर बात कर्यां कभी कभी समझेंग्श इंटर्वीव में भी पूछा जाता है कि जो transport layer है यह data के किस format को carry करता है तो यहां पर जो data होता है वो segment format में होता है, नीड़र को डेटीप लेयर पर data फ्रेम एंड बीट ओके चार इस टिप में याद रखना ओके तो यह सब चीज हो जाती है अपर लेयर लोएर लेयर ओसाई मॉडल यह सब समझ लिया ऐसे एक और मॉडल है यहां पर जो की टीसी पी आईपी मॉडल के माद्यम से हम लोग इसको समझते हैं जांते हैं टीसी पी लोग को डिस्क्राइट करने के लिए जैसा कि OSI मॉडल तो यह दो अलग-अलग मॉडल हैं सेम काम के लिए और हैं मॉडल हैं अलग-अलग तुम लोग इसको समझते हैं लेकिन देखो जो एप्लिकेशन प्रिजेंटेशन सेशन लेयर था आपके OSI मॉडल के कॉर्डिंग वो यहाँ पर आपके एक ही लेयर में यानि कि अपनी के अप्लिकेशन लेयर में आपका आगया है ओके तो यह चीज हो जाती है एंड देन आपका नेक्स्ट लेयर जो होता है वो ट्रांस्पोर्ट लेयर होता है ट्रांस्पोर्ट लेयर में ट्रांस्पोर्ट लेयर बस आ ज लिंक लेयर तो यह हमारी चार लेयर हो जाती है जिसके माद्य हम से इनी साथ लेयर का वर्क समझ में आता है और सेम काम होता है तो यह सब चीजें हो गई हम लोग नेटवर्किंग में अक्चुली मतलब की बहुत ही बेस्ट वे से केबल अगरे के बारे में अगर नौलेज रखते हैं तो हमें समझ में किस केबल का क्या यूज होता है तो यहां पर चार तरीके की केबल है इन चारों को मैं आपको डिस्क्राइब कर देता हूं कौन स इन लीस हो गया तो वाइड जो मीडिया होता है यह अचुली वेप के माधियम से डेटा को सिंड़र्सेग करता ओके यह फारे चीजें हो जाते हैं अब यहां पर अगर आप देखेंगे कि जो हमारा वायरलेस है वो रेडियो फ्रक्वेंसी के मादेम से डेटा को सेंड और रेसीप करता है जो वायर्ड है यह हमारे पास आ जाता है अंसील्डिट ट्विस्टेट पेर केबल यह आपकी लैंड केबल यह भी होती है लैंड केब अरजर फॉट्टीवड के साथ करेंग जाता है वैसे मेरे पास थी अभी नहीं रखा होगा तो यह सारी चीज़ें तो जो आपका लैंड केबल है वो प्रॉपर तरीके से दो डिवाइस को करनेक करने में हल्प करता है लेकिन यहां पर दो तरीके का क्यों है एक आपका अंस प्रेगर प्रते किसि अंदर जो डेटा सिग्णल करी होता है उसको प्रोटेक्ट करता है क्योंकि किन पता होना चाहिए कि जब किसी भी केबल के माद्यम से data एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर जाता है और उसके अगल बगल के जो webs होती है या जो electromagnetic wave होता है या कोई heavy noise होता है तो उसको distract करता है तो अगर ये copper file उसके लगा होता है मतलब एक layer लगा होता है जो कि यां silded twisted pair cable में है तो इसके अंदर जो data electromagnetic wave में जा रहा है या वेब के मादियम से वो safe होता है in compare of UTP तो अगर आपकी ये पास मतलब इन दोनों के बीच में अगर compare करा जाए तो cost का ज्यादा difference आजाता है और अगर आपके पास पैसा जादा है तो definitely इसको लगा सकते हैं नहीं तो जो main cable है आपकी जिसके थुरू सारा का सारा network आ रहा है यानि कि backbone cable वहां पे ये cable लगा दो STP और बाकी जगहों पर यूटीपी अंसेंडे twisted pair के वाला आप लगा सकते हैं ओके बहुत डेप्त में मैं आगे का networking पार आई पी वगएर को लेकर संग्जाने माला हूं जो कि ये सब एक छोटे छोटे तो मतलब पॉइंट है जो कि हमें आने चाहिए और अलेड़ी आप ल लोगों को पता है कि fiber काफी advanced और काफी fast है 5G की technology इसी पर based है 4G की technology इसी पर based है तो ये सब चीज़ है तो इसमें क्या होता है कि data actually web के माद्याम से जाता है मतलब की not web sorry LED light web के माद्याम से जाता है मतलब जो जो मारा lighting emitting diode होता है ये particular मतलब की एक light का source यूज करता है fiber optic cable और उ को carry करता है और सोचे कि light की speed कितनी तेज होती है तो fiber optic cable काफी fast data को send or receive करने में help करता है आज के समय पर यही technology हो जो रहे समुद्र के अंदर जब एक country को दूसरी country से connect किया जाता है वहाँ पे भी fiber connection होता है क्योंकि वहाँ पर बहुत heavy data अब इंडिया के जितने लोग Google को access कर होंगे अगर माले USA के server पर traffic जा रही है तो कितने लोगों की traffic एक पार में वहाँ पर जा रही होगी तो मतलब सोचो थोड़ा सा इन सब चीज़ों को तो यह होता है दुनिया भर के जितने भी computer हैं सब एक दूसरी से maximum land cable के माध्यम से ही मतलब cable यानि की तार के माध्यम से ही connect ते है तो यह सब qaxial cable भी आपने TV वगर के पीछे देखा होगा यसा होता है बाकी बहुत सारी जगह अपने वर्किंग में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है तो इस is the qaxial cable okay और इसका इस्तेमाल क्या जाता है और गॉइक्स केबल काफि मस्वूत होता है काफि सिक्योर होता है और इसमें भूड़ेटा काफ़ है ट्रानसमिशन के इस्तेमाल किया जाता है आप सो दीवी opportunity और 4K connection आप ले लेते हो, और 4K का movie आप देख पाते हो, how is this possible, आप कैसे इसको देख पाते हो, so this is the main thing, okay, कि यह भी cable एक काफी काफी है, भी transmission के लिए इस्तेमाल करी जाती है, इसमें आपका categories भी आता है, जैसे RG 58 आता है, RG 56 आता है, RG 8, RG 6, इसमें बहुत सारे categories की, इसकी लिके बाद साती है, okay, तो यह सर्वा, what is internet, internet क्या है, आप ये वीडियो देख रहे हो न, just because of internet service, यानि कि simple बोल सकते हैं कि internet एक तरीके की service है, जब हम अपने computer पर internet के मात्यम से जुढ जाते हैं, तो हम दुनिया के किसी भी server के data को access कर सकते हैं, okay, अगर हम जिस जिस server का address जा सकते हैं, उस, उस server के data को मतलब की access कर सकते हैं, यह सब, हमारा computer अगर internet से नहीं connect रहे है, तो क्या हमारे computer को कोई hack कर सकता है, हमारी information को hack कर सकता है, internet के मादम से not possible, okay, तो कहीं न कहीं, सब दुनिया के जितने भी computer है, अगर internet उन पर चल ला है, तो वो सब एक दूसरे से चु सिम्बल पर किसी भी computer को service access, यानि कि data send or seek करने में help करता है, सिम्बल यह बोल सकते हैं, तो एक पूरा का पूरा ecosystem create करता है, यह internet service networking devices के लिए, तो internet, जब आप एक connection लेते हो, तो internet का connection आपका क्या होता है, यह ISP है, हमारी internet service provider है, यह Airtel हो सकता है, आपका BSNAL हो सकता है, आपक Boda phone का हो सकता है, different different internet service provider है हमारे पास, तो हम लोग क्या करते हैं, आसे जब service इन से request करते हैं, जैसे monthly आपने 500, 400, 300, 1000, 2000, 10,000 रूपीस तक का, ऐसे लाखों का connection होता है, आपने ले लिया, वो connection आपके घर पर आता है, और आपके घर पर जो, मतलब router modem होता है, उस पे दे दिय जाता है, जो कि आपका router modem होता है, उस पे connect हो गया, फिर आपका अगर access point कोई अप लगाना चाहते हो, उस पे लगा सकते हो, यह वाई-फाई से connectivity स्टेबलिस कर देता है, और यह आपका modem होता है, जो सबसे पहले आपके internet connection का setup करके, यहाँ पर जो ISP का बंदा होता है, वो चला जाता है, इस पे वो IP एक दे कर जाता है, यहाँ पर, हमाले यहाँ पर IP इसने दे दिया, 10.0.0.1 दे दिया, ओके, तो यह आपका क्या हो गया, ऐस गेटवे हो गया, यह आपका क्या हो जाता है, यहाँ आपके network की private IP हो जाती है, इसको क्या बोल सकते हो, this is the private IP, ओके, अब यह जो private IP है, इसी के माध्यम से आगे की जितनी भी networking devices है, चाहिए, वो mobile हुआ चाहिए, laptop हुआ, desktop हुआ, यह सब connect करते हैं, इसी की IP जैसे, एक की IP माल लिया हो गया, 10.0.0.10, इसका gateway जो हो जाएगा, वो आपका यह हो जाएगा, तक यह device जब भी कोई data access करे, तो यह इसका gateway को send कर दे हो information, कि मुझे www.google.com का page चाहिए, तो जब अपने mobile पर यह access करेगा, तो इसका mobile अपना message को send करेगा, आगे अपने gateway को, और इसका gateway जुड़ा है किस से, ISP से, और फिर ISP जुड़ा है दूसरे ISP से, ऐसे जुड़ते जुड़ते सब एक दूसरे से van लेबल पर connected है, right? तो ऐसे ही, इसकी IP क्या हो जाएगी, 10.0.0.20 हो जाएगी, अब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि किसी computer की IP माल लिया हो गया, 20.0.0.10 हो गया, ऐसे हो गया, not possible, यह connectivity नहीं होगा, ऐसा नहीं है कि यह होगा ही नहीं, बल नॉर्मल ही यह नहीं होगा, क्योंकि इसका network different ह हो जाएगा, और जब different network होता है, तो वहाँ पर router और protocols के माध्यम से उनके बीच में connection इस्टेबलिस करना पड़ता है, तो यह अगर माल यह नॉर्मल यूजर के घर पर ऐसा connection दे दिया जाए, different IP हो जाए, तो तो network नहीं यह use कर पाएगा, internet नहीं चला पाएगा, उसके पास फिर technical बंदा भी नहीं है, और हरेक को knowledge भी नहीं होती है, तो एक तरीके का ऐसा server यहाँ पे create कर दिया जाता है, जैसे DSCP server, तो यह जो router modem है यह automatic IP इन सबी devices को provide करता है, आपके घर पर कोई भी आता होगा, और जैसी Wi-Fi से connect करता है, तो उसको एक IP मिलती है सबसे पहले, आप इसी IP उसको sign होती है, वो जो भी request अपने modem से लेना चाहता, अपने gateway से उसको मिलती रहती है, अगर ISP ने उसका connection जैसे आप recharge कभी कभी नहीं कराते हैं, या recharge expired हो जाता है, सम्टाइम्स आप connectivity डाउन हो जाती है, तो इंटरनेट से जैसे आप disconnect हो जाता है, तो आपके request यहा sister का, parents का, जो भी है, आप mobile अगर access करना चाहिए, IP के through, network connection इस्टेबलीज करना चाहिए, तो definitely कर सकते हैं, possible है, ओके, और यह सारी चीज़े होती है, एक company के अंदर अगर मालिया 1000 computer लगे हुए हैं, और उसका internet बंद है, लेकिन उसके अंदर आप अगर घुश जाते हो, किसी यह computer के माधियम से, उस 1000 computer system की information आप निकाल सकते हो, तो यह सारी चीज़े होती है, तो internet आपने समझ लिया कि कैसी service है, जो हमें एक दूसरे से, local area से लेके, van area तक connect करने का काम करता है, और पूरा का पूरा यह एक server के माधियम से, ISP के माधियम से possible होता है, ओके, तो internet कैसे काम करता है, यह मैंने आपको दिखाया ही, दिखाया, लेकिन इसका architecture क्या होता है, setup कैसे होता है, तो देखो, सबसे पहले जो cell tower होता है, इसका एक CEO office होता है, मतलब एक छोटा सा office बना होता है, जहां से सभी के घरों के लिए, एक connection distribute किया जाता है, लेकिन यह connection area wise, माल लिया कि आ आपका A block में घर है, तो A block के लिए एक DP लगा दिया जाएगा, DP in the sense, फोटो वाली नहीं, demarkation point, और आपने देखा होगा, अकसर कि जब आपके घर पर connection established किया जाता है, या मंगाया जाता है कहीं से, तो nearest पूछता है कि आपके वहाँ visibility है कि नहीं, वो सब पता करने के लिए पूछता है, तो जब आप अपना pin code देता हो, देख लेता है कि वहाँ पे ऐसा DP कोई लगा कि ने, एक pole खंबा लगा होता है, जिस पे एक box लगा होता है, वहाँ से आपके घर पर connection आता है, company में connection ऐसे नहीं आता कि box के थ्रू आजा, company एगर छोटा connection यूज करे broadband तो आएग तो यह मैं broadband की बात कर रहा हूँ, बाकि lease line वगारा का आगे setup पूरा का पूरा चलेगा, इसलिए मैंने बोला थे काफी लंबी वीडियो हने वाली है, यह सब चीजे, अब यहाँ से connection आपका आगया, इस particular ISP के पास, मतलब, sorry, CEO office के पास, CEO office के पास, CEO office के क्या होगा, DP को आगे फिर जो मैंने अभी बताया, फिर आप wireless router लगाते हो, wide router लगाते हो, जैसा भी आप चाहिए, वैसा connection का setup कर सकते हैं, तो यह पूरा एक architecture इस तरीके से आपका हो जाता है, ओके, तो यह सारे points clear हो गए होंगे आप लोगों का, and अब यहाँ पे यह समझना है, अगला point हम क्या है networking में, so wireless security, अब देखो, wireless security यह बहुत important tool है, wireless security के बारे में अगर हम लोग बात करें, तो आज के समय पर इतना advanced wireless security भी हो गया है, कि उसको hack करना possible नहीं है, लेकिन मैंने एक वीडियो बनाया हुए, कैसे आप Wi-Fi के मलदब handset को आप capture कर सकते हो, उसके password को decode कर सकते हो, वीडियो के description में, मैं link डाल दूँगा, इसे अभी कहीं पर भी link पर मत जाना, मैं बताओंगा कब कैसे कहां पर किस lab को access करना है, तो उस हिसाब से आप जाना नहीं, तो अभी जाकर देखने लगोगे, तो फिर समझ में नहीं आएगा, तो यह सब चीज़ें, अब wireless security को अच करने के लिए possible, जो methods होते हैं, वो जान सकते हो, और अपने wifi को hack होने से बचा भी सकते हो, तो यह पूरा का पूरा game आपके समझने के उपर है, ओके, यह सारी चीज़ें होती है, I think आप लोगों को जो भी points है आप दिये जा रहा है, और comment करके पूछते रहे ना, जो भी doubts पर आगे वीडियो लेखना, जो जो doubt होंगे, ताकि मैं within month पूरे comments को read करके, आप लोगों को एक एक comments का, एक dedicated video या उसके आगे के जो tutorials बनाए जा सकते हैं, related this particular topic, मैं बना कर आप लोगों को पहुचा दो ताकि doubt clear हो जाए, and Instagram पर join कर लो, वहां के भी messages मैं read करता हूँ, आप आप लोग वहां पर भी, मतलब आपने doubt का, फोटो खीच का, tag कर सकते हैं, मुझे Instagram पर, Instagram की ID वीडियो का description में है, उससे क्या आउगर है, मुझे पता चलता रहा कि मुझे किस-किस topic पर आगे काम करना है, तो मुझे tag करोना Instagram पर, और पूरी एक महीने का जोडी tag आएगा, उ सभी पर मैं वीडियो आप लोगों को बना के दूँगा, ओके, तो definitely मैं वेट करूँगा, आप लोगों का Instagram पर, जो भी होते हैं, messages का थोड़ा सा delayed response हो सकता है, कि क्योड़ी उसमें, बहुत message पड़ा हुआ है, और scroll करते रहते हैं, जो भी message important लगते हैं, जरूर free time पर आप प्रोवाइड करते हैं, आप लोग जरूर मुझे tag कर दिया करें, कुछ भी ऐसे हैं, तो definitely काफी ज्यादा help मिलेगी, चलो, wireless security को समझते हैं, क्या है, कैसे है, और फिर आगे बात करते हैं, तो यहाँ पर complete Wi-Fi के इस particular security मतलब पार्ट को समझते हैं, लेको Wi-Fi setup करना भी मैं ब modern setup and हर चीज का, बट यहाँ पर Wi-Fi का जो security algorithm होता है, वो कैसे हम लोग समझ सकते हैं, सबसे पहले अगर Wi-Fi की बात करें, तो open आता था, जो risk होता था, और उसमें password नहीं आप enable करना चाहते हैं, तो नहीं कर सकते हैं, और open Wi-Fi कोई भी hack कर सकता, अगर आप password की disable करके रखते है तो कभी भी मैं recommend नहीं करूँगा कि ऐसा आप अपने computer system पर करें, आपने router पर करें, क्योंकि कोई भी पडोसी आपके network को access कर सकता है, किसी भी तरीके की website open कर सकता है, और फिर आप फंस जाएंगे, WEP 64 bit का जो encryption होता है, यह actually risky होता है, और आसानी से इसको hack किया जा सकता है, this is the vulnerable क्योंकि पुराना हो चुका है, और इसके लिए बहुत सारे hack attack बनाए जा चुके है, WEP 128 bit जो है, यह भी risky है, 128 bit के encryption पर आता है, 128 bit के encryption पर, फिर भी यह क्या होता है, but with a larger encryption की size, it is not really any less vulnerable than WEP 64, उसका just advance है, but यह भी vulnerable है, in compare of 64 थोड़ा सा advance होता है, लेकिन vulnerable है, इसको भी नहीं लगाना चाहिए, WPA2PS के, और WPA2PS के TKIP पर आता है, और AES पर आता है, TKIP जो होता है, एक तरीके का temporarily की होता है, जो मतलब की source or destination, Wi-Fi router model, और आपके client जो Wi-Fi से connect होना चाहते हैं, वो दोनों आपस में जब connectivity establish करते हैं, तो यह encryption algorithm लगता है, कि उनका जो key है ना, जो मतलब की वो, जिस key से, जिस password से, वो connect हो रहा है, एक mobile device अपने Wi-Fi से, तो कौन सी key का encryption कितना बनाया जा रहा है, तो यह पूरा का पूरा TKIP और AES algorithm करते हैं, एक तरीके का encryption key generate करने का का काम करते हैं, authentication के लिए, तो इ I think this is not secure network, आपको अगर WPA2 AES enable करनाया है, PSK के लिए, WPA2 PSK AES, so this is the most secure option, okay, it uses WPA2, the latest Wi-Fi encryption standard and the latest AES encryption protocol, you should be using this option on some devices, you will just see the option WPA2 or WPA2 PSK, if you do it, probably just use AES as that, That's a common sense choice, अब WPA2 PSK, हर एक मतलब की router modem पर available मिल जाएगा, पर उसमें TKIP अप लेते हो, या AES लेते हो, आज की जितने भी latest devices हैं, वो AES पर काम करते हैं, AES, okay, तो AES पर काम करने से क्या होता है, कि वो particular device, काफी जाला strong communication establish करता है, handshake के लिए, किसी भी तरीके से, और जब hacker- उस password को brute force करना चाहता है, या hack करना चाहता है, वाई-फाई के, तो not possible कि उसको access करता है, okay, बट फिर भी हो जाता है, क्योंकि अगर आपने password list, जो आपने अपने Gmail के लिए, female के लिए, जिस भी mail के लिए बना रखा है, जै वाई-फाई के लिए, अगर आपने normal बना रखा है जैसे admin at the rate one two three, मतलब कि whatever जो भी है, अपना date of birth डाल दिया, अपना mobile number डाल दिया, admin at the rate one two three four five, या मालिया आप रहतो इंडिया से तो ind at the rate one two three, what is this, this is not a secure password, इसको बहुत आसानी से यूं second में hack कर लिया जाए, तो कभी भी ऐसा इन्यवाल ना करे, बले ही आप advanced encryption के यूज कर कि काफी आसानी से decode किया जा सकता है, तो use strong password minimum eight digit, okay, minimum eight digit, मतलब कम से कम eight हो, और अगर आप 16-20 digit का use करते हो, तो definitely बहुत ही strong password होगा, और वो काफी जादा time लगा सकता है, hack or attack होने में, WPA2PS के AES और यह दोनों मैंने बता दिया, काफी advanced आपको AES का option मिल जाता है, और AES बगरे पे आपकी devices काफी secure, कि चैनल क्रियेट करती है, आपके Wi-Fi router modem के विज में, wireless का एक standard बनाए गया, 802.11, okay, यानि कि 802.11 का standard है, यानि कि आप line का standard देखते होंग, 802 से start हो जाता है, 802.1 LAN, 802.LAN MAN वगरा का आजाता है, 3 और 4 तक जाते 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 1 तक आजाता है, आपका 7 या 8 पर fiber technology आगया था, fiber के बाद आपका, अगर देखा जाए 802.11 आपका आजाता है Wi-Fi के लिए, Wi-Fi का जो additional है, आपका Wi-Max technology हो आपका 802.16 पर आजाता है, तो यह जो standard बनाए गया ह है, और इनकी एक अलाग-अलागी speed भी है, जैसे Wi-Fi के अंदर 802.11A है, यह 5 GHz की speed से, मतलब 5G के type का का काम करता है, और यह 14 Mbps की speed आपको provide कर सकता है, इसी में B point है, जो की 2.4 GHz की speed 11 Mbps का आपको support मिलेगा, 802.11G है, 2.4 GHz का और यहां पर 54 Mbps तक की speed मिलेगी, N में आपको दोनों option मिल जाता है, जिसमें 610 Mbps तक का speed है, और आपको AC का connection मिल जाता है, मतलब not AC, 802.11AC wireless standard, अगर आपका Wi-Fi modem support करता है, जिसमें आपको up to 5 GHz के साथ 1 Gbps का speed मिलेगा, तो Wi-Fi से भी आपको 1 Gbps तक का speed मिल जाएगा, ऐसा possible है क्या, मतलब की 5 GHz की speed से 1 Gb EPS का connection कितना fast होगा, जब कहां पे मिलता है, मुझे चाहिए होगा है न, तो यह सब चीज़े होते है, जितना अच्छा connection होता है, आच्छा, मजाला थी internet use करने में, तो आपके पास कौन सा connection है, comment करके बता दो, आप बिल्कुल डीटेल मत बता देना, कि आपका यह router, यह modern, य EPS, क्या आपकी speed आ रही है, comment करके बता जारा, मैं भी देखू, सबसे highest speed किसकी होती, छूट मत बोलना, ओके, नहीं तो देखने भी हम लोग आ जाएंगे आपके घर पे, चलो आगे बात करते हैं, protocols के बारे में, प्रोटोकॉल समझना काफी आसान है, और इनका purpose भी काफी आ और एक तरीके का यह क्या है, एक unique number होता है, जो हमारे PC पर assign होता है, this is the IP, और IP अगर हमारे computer पर ना assign हो, तो हमारे computer network में connect ही नहीं होगा, अगर Google के पास IP ना हो, Facebook के पास IP ना हो, तो हम लोग अपने computer से access नहीं कर सकते, ना ही हमारा mobile किसी से connect होगा, जैसे हम लोगों की identity घ घर का address होता है, इसे हमारे computer होते हैं, उनको भी पुकारने के लिए, पहचानने के लिए, उनका identity होता है, उनका name होता है, जो की IP है, इसके आगे अगर बात करते हो आप, तो TCP transmission control protocol के लिए हो जाता है, TCP stand for transmission control protocol और जो secure connection होते है, यो small informations होती है, या connection oriented information होती है, वो सब जो transfer होत इसा data, वो TCP के मात्यम से जाता है, और UDP जो होता है, थोड़ा fast होता है, video conferencing या calling ऐसा जब कुछ होता है, तो आपका UDP responsible होता है data को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाने में, तो TCP कब होता है, जब connection oriented होता है, और UDP कब होता है, जब connection less होता है, और आपका TCP काफी slow और secure होत होता है, UDP fast और insecure होता है, क्योंकि वीडियो काफी ज़्यादा lag करती है, वीडियो का proper format नहीं देख सकते है, आप 4K calling करते हो, तो पता चले उधर जाके टूक के दिख रहा हो, फिर भी जिल मिला हाट दिख रही है, तो अभी तो उतना ज़्यादा ये सब चीज है नहीं है, बट हाँ, कुछ connections है से हैं, अगर दोनों तरफ fiber technology लगी हुई है, broadband से connected है, तो अच्छा speed मिलता है, बट फिर भी lag तो होता है, ओके, तो ये सब चीज है, ओके, ARP, जो address resolution protocol होता है, इसका full form address resolution protocol, और ये switch की एक protocol है, और switch पर IP से MAC address को पता करने का जो काम होता है, वो ARP का होता है, और फिर से इसी MAC address को IP में find करने का जो काम होता है, वो ARP का होता है, reverse address resolution protocol, ओके, तो ये switch की दोनों protocol है, switch पर apply होती है, DNS जो होता है, ये IP to name or name to IP hosting के लिए जरूर किया, मतलब इस्तिमाल किया जाता है, और किसी भी server को जब हम access करते हैं, तो उसका DNS उसको help करता है, कि जो ह हम query उस server से कर रहे है, वो हमारे तक पहुंचे, तो DNS query solution का का काम करता है, resolve करने का का काम करता है, प्लस IP to name, name to IP पूरा काम करता है, वैसे DNS एक बहुत बड़ा server होता है, और मैंने इस पर पूरा web server की service का वीडियो बना रखा है, इसके अंदर पूरा का पूरा role model बता रखा है Windows server के साथ 2012, 16, 19 server के साथ, वैसे मैं recommend नहीं करूँगा, वो सब देखो, DNS का वस इतना मतलब समझो कि DNS क्या करता है, आपका IP to name, name to IP का का काम कर देता है, प्लस जो भी server पे DNS चल रहा होता है, तो आप देखो DNS unrich world, DNS fail, यह सक चीजों की वाज़े से आप connect नहीं हो पाते हो Facebook का हाली में आपने देखा था, पूरा का पूरा server down हो था, with the problem of DNS, क्योंकि DNS उसका क्या हो गया था, problem कर गया था, यह down हो गया था, जिसकी विज़े से Facebook पूरी दुनिया में क्या हो गया था, बंद हो गया था, तो DNS एक बहुत बड़ा role model है, अपने server पर किसी की service को client तक पता चले 50 computer के बाद आप पिछले IP को भूल गए, कि किस computer पर क्या था, या कोई computer मालिया दो दिन चला, तिन दिन चला, फिर problem हो गया, किसी ने कुछ reset कर दिया, किसी का land के बली तरु, manage नहीं कर पाएंगे, not possible, तो उसके लिए DSCP server बनाया जाता है, जो कि automatic random IP provide करता है, अगर किसी, मतलब मालिया 10.0010, किसी computer को IP assign कर दिया, उसने, तो 10.0010 दुबारा किसी computer को नहीं देगा, जब तक वो on है, ओके, तो ये सब चीज़ होती है, एक अगली प्रोटोकॉल से, POP, POP stand for होता है, post office protocol, mail को receive करने के लिए, जो protocol होती है, वो आपका POP protocol होता, अगर POP protocol ना रह है, तो mail receipt नहीं होगा, काम ना करें तो, आप कहेंके Gmail पे तो ऐसा हम पुछने करते है, Gmail की setting में जाकर आप advanced setting देखना, तो उसके अंदर भी POP, IMAP और यह सब SMTP सब चलता है, नहीं तो वो काम नहीं करता, आपके account में यह setting रहती है, ओके, IMAP के बारे में अगर आप change करते हो, तो यह IMAP का क्या होता है, कि POP का एक advanced version है, POP actually email client configuration में एक computer पर assign होता था, यह एक device पर अपना email को as a client login कर सकते थे, but IMAP हो जाने से आप एक email को multiple devices पर as a client login कर सकते हो, और mail को receive कर सकते हो, this is the difference between POP and IMAP, इसलिए IMAP का advanced version है, IMAP version 4 चल रहा है, ओके, तो यह सब चीते है, SMTP जो होता है, file को upload and download करने के लिए responsible है, and just अगर इसके आगे आप लोग बात करते हो, तो HTTP है, hypertext transfer protocol insecure communication model है, for web server, का अगर कोई website है, जो कि HTTP लिखकर आ रहा, STTPS नहीं है, तो वहां तुरंत आज के जो browser सा warning message दे देते है, हमारे computer से मले operating system, कि this is the insecure website, और इस पे visit करना मना है, इस पे visit नही करें, okay, तो यह सब चीज़ें हो जाती है, and अगर मैं, हमने यहाँ पे बात करें, HTTPS, तो यहाँ पे SSL certificate लग जाता है, जब किसी वी web server पर, तो वो HTTPS के through access होता, और वो secure website होती है, अब HTTP और HTTPS में difference क्या होता है, समझो मैं यहाँ पे एक diagram बना रहा हूँ, मालिया आप ए गुगल पर HTTP या access हो रहा है, इस पे SSL certificate नहीं है, तो आपका जो browser access करेगा यहाँ पे insecure दिखाएगा, और वो broken format मतलब, और यह सब चीज़ होंगी, और जब आप यहाँ पे Gmail login करते हो, Gmail.com, और इसमें जब अपना username password डालते हो, तो अगर कोई बंदा, hacker attacker आपके network को monitor कर रहा ह तो इसली देख जाएगा कि आपने क्या message भेजा, आपने user ID क्या डाला, आपने password क्या डाला, बहुत आसानी से वो समझ जाएगा, तो hackable होता है, लेकिन अगर SSL certificate लगा हुए website आप access करते हो, जैसे कि अभी जितनी भी website लगबग में ऐसी है, आपकी seekolive.com यानि कि जो हमारी वो भी SSL certified है, तो उसको भी आप access करके उसमें networking का course है, depth में, और depth में समझ सकते हैं, ओके 499 का, तो भी आप देख सकते हो, अगर seekolive.com सारी details हमारे बारे में, वीडियो की description में बर्चेक कर लें, आप लोगों को कुछ help चाहिए होगी, तो यहाँ पर जब SSL certificate आपका यहाँ पर आजाता है, तो SSL certificate से क्या होता है, कि जब आपने यहाँ पर username password डाला, तो encrypted format में जाएगा, आपने username डाला ABC, password डाला 123, तो ऐसे नहीं जाएगा, यह XYZ coded format में जाएगा, तो इससे क्या हो जाता है, सिक्योर हो जाता है, hacker attacker को पता नहीं चलता कि user ने exactly इस्तिमाल क्या किया तो वो decode करने में time लगा देगा, तब तक आपका data चला जाएगा, तो यह सो हो सकता है, NTP network time protocol होता है, आपने दुनिया वर के सभी computers और networking devices का time synchronized बेस से देखा होगा, कैसे possible है, due to NTP protocol, यह कैसी बहुत बढ़ी सी clock लगाए गई है, बढ़ी clock है, और इस clock के माध्यम से पूर network era का time जो होता है, वो synchronize किया जाता है, ओके, यह सारी चीज़ें होती है, और इसके बाद हमारा आ जाता है, IP, IP को पूरा depth में आप लोगों को पढ़ाना पड़ेगा, IP क्या है, कैसे है, और कैसे काम करता है, यह सारी चीज़ें, and IP का chapter हम लोग आगे पढ़ेंगे, तो अभ यहां पर internet protocol के बारे में समझते हैं, अब यहां से आपका topic security से related ethical hacking से related start हो गया है, तो बहुत ध्यान से यहां से आप लोगों को एक एक point को समझना और सीखना है, internet protocol अगर आप अच्छे से समझते हैं, तो definitely help होगी, कि किसी भी computer के अंदर जो IP address की detail अब पता करते हो, वो कितन helpful आपके लिए हो सकता है, so let's start, जो हमारा यहां पर IP का मतलब होता है, IP stand for internet protocol, और internet protocol मतलब होता है, कि जो हम अपने computer पर 10.0.0.10 ऐसे कुछ IP assign करते हैं, उसको बोलते हैं, IP address, यानि कि हर एक computer को, एक दूसरे computer से data को send और receive करने के लिए, बात करने के लिए, आपको एक address की okay, तो जब हम लोग अपने computer पर IP assign करते हैं, तो कुछ इस तरीके से console आता है, जहां पर एक box में आप 10, ऐसे करके दूसरे में 0, 0, 10, 20, 30, 40, 255 तक कुछ भी आप दे सकते हो, okay, तो यह हमारा एक process होता है, मतलब कि particular काम को करने के लिए, और यह सक चीज है, okay, तो यहां पर थ तरीके से काम होता है, तो अब यहां पर क्या है, कि जब आप IP यहां पर assign कर देते हो, और दूसरे computer पर कुछ इस तरीके से यह IP 10.0.0.100 आपने कर दिया, तो फिर यह दोनों IP एक दूसरे से आप क्या कर सकते हैं, communicate करा सकते हैं, यह मैं live आप लोगों को अपस दिखाने वाल हो आगे, तो यह IP address होता है, अब इस IP address में भी दो चीजे होती है, आपका एक network ID होता है, and second one is host ID होता है, network ID अब किस network को use कर रहे हैं, वो बताता है, किस class को use कर रहे हैं, उस class की कितनी bit पे आप काम कर रहे हैं, यह बताता है, and host ID से पता चलता है कि आपके computer का address क्या है, तो अ log तक का यह address है, यह आपका network ID होता है, ओके, और यह जो last में address है, यह host ID होता है, यह कुछ भी कर सकते हैं, मतलब इसको 10, 11, 12, यह 255 तक जा सकता है, लेकिन अगर आपने इधर change किये थे से, अगर मैंने यहाँ पे कर दिया, 11.0.0.10 है से, तो यह different class की IP, मतलब different network ID हो गया, अ यह दोनों computer आपस में connect नहीं होंगे, जब तक कि आप इनके बीच में कोई routing protocol enable नहीं डरते हैं, तो routing protocol यहाँ पे आपको enable करना पड़ेगा, तब जाकर यह particular मर्जब की, दोनों PC आपस में connect होंगे, ओके, आपको इतना समझ में आ गया, next thing, आपका जो IP version 4 होता है, और IP version 6 होत हैं, तो आपको IP बारे में विल्कुल idea नहीं होगा, तो कैसे assign करते हैं, क्या है, but don't worry, पूरा आप series अराम से देखो, time निकाल निकाल के, next day, next day करके, सब समझ में आएगा, IP version 4 का जो address होता है, वो कुछ इस तरीके से लिखा जाता है, यहाँ पे 3 address मैंने लिखा हुआ है, य actually इसमें class भी होती है, IP version 4 में, यह सब मैं आपको लोग को बताऊंगा, IP version 6 का जो address होता है, वो इस तरीके से लिखा जाता है, तो जो IP version 4 यहाँ पे address हमें मिलता है, या निकल कराता है, यह आपका एक decimal number होता है, मतलब यहाँ पे 0 to 9 की value इस्तिमाल होती है, this is the decimal number, और जो IP version 6 इस आप देख रहा है, यह आपका hexadecimal number होता है, तो यह दोनों चीजें यहाँ पे आप लोग को समझना चालिए, ओके, तो एक decimal number में होता है, एक hexadecimal number होता है, या hexadecimal number होता है, तो यह हो गया, अब जब आप जहाँ पे IP assign करते हो, जैसे माली है, यहाँ पे आपने दे द होता है, तो A class के recording, एक बार 255 बाकी 0 होता है, बाकी B class में दो बार 255, 255 बाकी 0 होता है, और C class में तीन बार 255 होता है, और बाकी क्या होता है, आपका 0 होता है, ओके, तो यह address आपको पहचानने आना चाहिए, तो यहाँ पे आटमेटिक subnet mask हो जाएगा, अब यह बात आती यह gateway की, अब यह gateway किसकी device होगी, तो gateway आपके router या modem की IP होगी, जो भी आपके network में ISP से, मतलब setup के समय लिया होगा आपने, या जब आप internet buy करते हैं, उस समय जो आपको router पर IP मिलती है, तो आपकी gateway IP होता है, उसी की range में, तो यहाँ पर gateway हमेशा किसी भी network का जो first ID होता है, जैसे 10.0.0.1, ओके, तो यह आपका gateway हो जाएगा, अब बात आती है, यहाँ पर DNS server, तो DNS server यह भी आपको, अगर आप एक बिल्कुल broadband लगवा रहे हैं सब चीज़ें, तो आपको यह DNS preferred and alternate DNS ISP आपको provide करता है, चाहिए याँ याटेल बोड़ा फोन किसी का भी आप तक पहुंच जाए, फिर वहाँ से जिस server के लिए आपकी information बेजनी है, वहाँ से वो transfer करी जाती है, ओके, तो यह आपका हो गया, and next अगर IP version 4 की यहाँ पर बात करें, तो यह 32 bit का address होता है, IP version 6 जो होता है, 128 bit का address होता है, अगर IP version 4 की बात करें, तो classful address होता है, यह classless address होता ह है, इसमें unlimited number of computer add कर सकते हैं, मतलब कि unlimited hop यहाँ पर आ जाते हैं, क्योंकि इसमें कोई class नहीं है, कोई range नहीं है, और इसमें क्या है, particular range होता है, इसमें 5 class होती है, यहाँ पर कोई class नहीं है, 4 block होते हैं, IP assign करने के लिए जैसे आप देखोए, यहाँ पर 4 block है, dot dot से denote कर रहा ह 1, 2, 3, 4, ऐसे, बट यहाँ पर आपके 8 block होते हैं, IP version 6 के लिए, IP version 4 में 8 bit per block address होता है, यानि कि 1 block के अंदर maximum 8 bit का address आप क्या कर सकते हैं, note down कर सकते हैं, ओके, और यहाँ पर आपका क्या होता है, 16 bit का address होता है, हार block में, अकर IPv6 आप assign कर रहे हैं, तो, small network के लिए IPv6, sorry, before use होता है, geographical या wind network के लिए, आपका IPv6 इस्तेमाल होता है, okay, proper देख रहे हैं, हाँ, okay, तो, अब यहाँ पर बात यह होती है, कि, जो हमारा IP version 4 है, जो हमारा IP version 6 है, यह कैसे assign किया दाता है, और यह सब चीज़ें, तो, यह सब का पहुछ अगा lab मैंने करके आगे, दिखाना है, आप लोगों को बताना है, कैसे क्या है, तो, आपको पता चल गयागा, तो, यह आपको बता दिया मैंने, and just next हम लोग आगे आते हैं, IP and Subdent Mask को समझते हैं, तो, जब IP आप assign करने के लिए, वाक्स ओपन करते हो, अब इसको कैसे ओपन करना, मैं अगर यहाँ पे दिखाऊ, तो, विंडो आर लिखना है, और विंडो आर लिखने के बाद, आपका, यहाँ पर देखो, ऐसे, आपको यहाँ पे टाइप करना है, ncpa.cpl, तो, आपका वाइफाई का एडाप्टर, आपके, जितने भी एडाप्टर होंगे, सब यहाँ पे डिस्प्ले कर जाएंगे, तो इसको सेलेक्ट करो, और यहाँ पे देखो, दीखा रहा है, आपका, आपका, यहाँ पर अजाओ, जैसे मैं अभी बताया था, कि मैं यहाँ पे 10.0.0.10 कर देता हूं, जैसे यहाँ आप नीचे क्लिक करोगे, माउस पोईंटर से, यह जो भी है, आपका आटमेटिक सबनेड मास्क असाइन हो जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है यहां पे जस्ट डिफॉल्ट गेटवे असाइन कर देना यह राउटर या मॉडम की आइपी होगी तो 10 001 माल यह राउटर पर आइपी है वो दे दिया और जो भी ISP से आपका DNS मिला होगा आड्रेस तो उसको आपको दे देना है आप गूगल का लिंग एक अपने लोकल आईपी डिएनस को तो भी मिल जाता है को दिक्क देना होती है यह गूगल का आप 8.8.8.8 से भी असाइन कर सकते हैं यह बट आप ISP से अगर कनेक्ट होना इंटरनेट चलाना है तो आपको ISP की दीटेलרג कर देन आपका IP आपका आप काला है सइन हो गया है सिंपल बस इतना करना था है लेकिन यहां पर आप देखा सम楯ट माश्क करना क्या हो जाता है यहां पर अजल जयों से यह बता चल जेकिस अजा जाता है कि क्म्स की आइपी और कि his कितने बिट क के Network और कितने कोई भी एड्रस है हमें बागी के तीन को नहीं देखना है ना ही इसको ना ही इसको ना ही इसको बस हमें पहले ब्लॉक में देखना है एक क्लास की आइपी होगी तो वन से लेके 126 तक की आइपी पड़ेगी बी क्लास की आइपी होगी तो 128 से 191 तक की आइपी होगी अब यहा पर जब manufacture करा जाता है तो उस पर ये address आटमेटिक वर्क करता है, sign कर दिया जाता है और ये loopback address होता है, ये किसी दूसरे computer से आपका connect या communicate नहीं करता, अगर कहीं कोई doubt होता है तो comment करके पूछ लेना, मैं उसका dedicated आप लोगो concept दे दूँगा, C class की जो IP का range होता है, 192 से लेकर 223 तक होता है, अगर मालिया यहाँ पे एक range मैं दे देता हूँ 192.168.0.100 तो आप देखो पहला block क्या आपका 192, अब यहाँ पे मैच हो रहा है, तो आपका C class का IP है, D और E class की IP scientific research, future forecasting यह वेदर forecasting जहां पे होता है, मौसरम विभाग, वैग्यानिक research के इंदर, इन सब जगह पे इसका इस्तेमाल किया जाता है, तो यह हमारी computer पर assign नहीं होता है, तो इन सब IP को हम लोग range समझ लेते हैं, 224 से 239 और 240 से लेके 255 तक होता है, बट इसका आगे कोई इस्तेमाल नहीं है, आपके computer पे, इसका कोई use नहीं है, ओके, तो बस इतना यह होता है, आगे अगर हम लोग बात करें, class A का जो subnet mask होता है by default, अब यहाँ पर आप देख सकते है 255.0.0.0 होता है, B class का जो होता है, वो दो बार 255.0.0 होता है, और C class का तीन बार 255.0 होता है, अब जहाँ पर यह 255.0 होता है, अब जहा बहुत ज़्यादा प्रदोषड फैलाते हैं, फालतू का मतलब हर चीज के लिए पटाके रदाना और यह सब, मतलब unbelievable की इंसान भी ऐसा करता है, इतना problem हो रहा है लोगों को फिल भी, चलिए आपे हम लोग बात करते है, A class का जो detail है, 255.0.0.0, तब यहाँ पे देखो 255.0 यहाँ पे यह network ID हो जाएगी, ओके बाकी यह जो 00 ही यह host ID हो जाता है, तो A class में host ID कितनी होती है, हर ब्लॉक में 88 bit का address होता है, तो 888 और यहाँ पे 8, तभी तो यह total 32 bit का address होता है, तो यहाँ पे network ID 8 bit पे है, और host ID यहाँ पे 24 है, इसलिए यहाँ पे लगबग में जो computer connect हो होते हैं, यानि कि 1 करोर 67,77,216 ऐसे कुछ है, है ना, माइनस 2 करके Google पर दिखाएगा 214 होगा, बट उसका मतलब होता है कि network or host broadcast को reserve कर दिया गया, तो कुछ हितना होता है, 16.5 मिलियन के असपास, और अब यहाँ पे B class का address देखे, तो अब यहाँ पे देखो, 4 block ऐसे जहाँ पे यह बना होगा, जहाँ पे आप IP दोगे, यहाँ पे देखे क्या दिया है, B class में 2 block network होता है, मतलब यहाँ पे आपका network ID, network ID, host ID, host ID, तो यहाँ पे 16 bit network होता है, और 16 bit host होता है, तो यहाँ पर जो computer connect होते है, 65,000 computer आपके अप्राक्स में connect कर दिये जाते हैं, ओके, फिर आपका आजाता है, यहाँ पे C class का IP, जो कि 3 block network के लिए होता है, यानि कि 24 bit में network होता है, और 8 bit आपका host होता है, तो यहाँ पे host अप्राक्स में 256, मतलब total 200, 56 host निकल कर आते हैं यहाँ पे, तो अब आप define कर सकते हो कि अगर किसी की company या कही पर आपक तो मतलब कि लाखों computer चलाने हैं, तो वहाँ पे आप A class की IP इस्तेमाल करेंगे, अगर कहीं पर आपको thousands of computer चलाने, 40-50,000 computer हैं, 10-20,000 हैं, तो आप B class की IP वहाँ पे ले सकते हो, और अगर कहीं पर आपको लगता है कि C class की IP 100-200 computer हैं, तो आप दे सकते हो, but C class की IP से आप 1000 computer connect क को यूज करके, ओके, तो यह IP का फंड़ा तोड़ा सा विल्कुल अलग है, इसके लिए आप मेरा networking का tutorial देख सकते हो, पुरा 40-50 वीडियो मैंने बना रखा है, और मेरी website पर paid course है, तो उस पे भी आप देख सकते हो, ccolive.com 499 रूपीज में, only complete networking हो भी depth में, हर चीज को मैंने explain करके बताया हुआ है, ओके, यह बाकी अगर free tutorial चाहिए, तो networking का यह सब पार्ट मैंने आपके YouTube पर भी cover करा, video description में networking का list डाल दूँगा, ओके, और अब यहाँ पर देखो, आपको एक और चीज यहाँ पर समझना होगा है, कि आपको Kali Linux भी चलाने आना चाहिए, तो Kali Linux का अब यह tutorial है, मैं वीडियो के description में डाल दूँगा, ओके, आप Kali Linux को सीख गए होंगे, तो definitely कर पाएंगे, और ethical hacking school पर मैं आपको Kali Linux से related, parrot security से related video दिया हूँ, अगर नई चलाने आता है, तो आदे एक घंटे का समय निकाल के, पूरा playlist आप देख लेना, 10-10 मिनट, 5-5 मिनट की वीडियो है, इसलिए आप सब चीज समाझ जाएंगे, ओके, या Kali Linux पे सीख लेना है, आप parrot security दोनों से मिला रहा है, आप अभी तक मतलब की लगबग में 2 घंटे की वीडियो हो गई, और हमारे पास सिर्फ और सिर्फ दो टॉपिक कवर हो, ऐसी हमारे पास 20-30 टॉपिक है, कैसे कवर होगा, कितना लंबा वीडियो जाएगा, I don't know, और हर टॉपिक का लैब भी आगे चलके है, काफी बड़े-बड़े लैब हैं, और यह सब चीज है, बट देखते हैं, सारी चीजे कवर होगी, टॉपिक 3, सबसे पहला आपने देखा था, कि आपने एक तरीके क इंट्रोडक्शन अबाउट एथिकल हैकिंग, इंट्रोडक्शन में क्या था, हैकर कौन है, एथिकल हैकर कौन है, और एलाइट हैकर कौन होते हैं, स्क्रिप्ट के डी कौन होते हैं, मतलब इंट्रोडक्शन पार्ट हैक वेल्यू सब समझा, सेकेंड टॉपिक पे मैंने आ वर्जन चाहिए या उस पर्टिकुलर टार्गेट का कुछ और ज्यादा डीटियल चाहिए तो इसके लिए हमारा third stage आता है जो कि scanning process होता है and in the scanning process you can collect the more information in compare of footprinting okay जैसे कि दूसरा step बोल देंगे footprinting में जितनी information आपको में लिए that is enough for footprinting but if you want to gather the more information so you can start scanning process or scanning process में different different advanced tool इस्तिमाल किया जाते हैं तो यह सारी चीज़ें तो scanning is a technique which is used to gather the information about target we can say that scanning process scan the target and we can gather the information related IP address live host मतलब की particular network में कितने computer की IP चल रही है या कोई भी टार्गेट है उसकी कितनी IP कितना बड़ा network है यह सब पता चल जाता है और उस IP से पता जब चल जाता है तो हम लोग पता करता है कि कितने network में computer लाइव है मतलब एक को target बनाकर उसकी एक IP से आप यह पता कर सकते हो कि कितने computers उस network में live हैं ओके सो मच इंट्रेस्टिंग अब मजा आने वाले आगे चलके जो लाब आप लोग को दिखाई जाएंगे ओपरेटिंग सिस्टम कौन सा इस्तेमाल किया जा रहा है यूजर कौन लॉकिन है पोर्ट कौन कौन से उपन है वेंडर कौन है सर्विसेस कौन कौन सी रान हो रही है मतलब A to Z अगर देखो फूट्प्रिंटिंग में आपने बस बेसिक डीटेल पता किया बट इन इस जान आपडेगा कि हमें इस सारी लैप्स को परफॉर्म कैसे करना है तो ओके अच्छा तो कैसे परफॉर्म करना है बलकुल आगे चलिया देखते हैं बेस्ट तूल्स फॉर स्कैनिंग तो फॉट इस प्रोसेस और विकने स्कैन पर्टिकूलर नेट्वर्क तो फॉर देखते हैं तो चलिया जैन मैप और इन सब चीजों का हम प्रॉपर तरीके से लैब आप लोगों को दिखाते हैं और फिर उसके आगे बात करते कि कैसे यहा यहां पर क्या करना है और कैसे परफॉर्म करना इन सारी लैप्स को सारी चीजिए ओके तो फिलहाल के लिए मैं थोड़ा से यहां पर ब्रेक लेता हूं सिस्टेम अन कर लें उसके बाद बताते हैं तो एंड मैप का कम्प्लीट टुटोरियल मैं यहां पर दिखा दे रहा और और भी यहां पर मतलब ही दोनों टून इतना एडवांस आप लोगों को लैप परफॉर्म करके देंगे स्कैनिंग का प्रोसेस करके देंगे जो की मत पूछिए तो यहां पर आपको सिंपल अपने काली लिनेक्स मसीन या विंडोस 7 ए 10 जो भी आपके पास है अभी के ल लॉगिन किया और सिंपल सिस्टम पर लॉगिन होने के बाद आपको यह दोनों टूल काली लिनेक्स के अंदर इन विल्ड मिल जाते हैं और अगर नहीं है तो आप अगर माल यह विंडोस 7 पर इस लैप को परफॉर्म करना चाहते हैं तो एनमैप का तो नहीं कर पाएंगे आप का ओफिश्यल ग्राफिकल टूल है बट मैं रिकमेंड नहीं करूंगा पर ग्राफिकल टूल पर जाएं क्योंकि उसके अंदर उतना इंपोर्टेंट नहीं होगा बेस्ट है आप काली लिनेक्स के थूरू इन सभी लैप को परफॉर्म करें ताकि आप इसली समझ नाए यह दिस इस दे पर्टिकलर टूल टू परफांड़ इसकाइनिंग प्रॉसेस तो सबसे पहले मैं यहां पर ब्राउजर ओपिन करता हूं वायर सार्क का एक क्विक रिव्यू मैं दिखा देता हूं वायर सार्क वैसे काफी टेप्त में हम लोग सीखने वाले हैं बट यहां यहां पर आपको अपना फैर्फॉक्स ओपिन कर लेना है यह देखे फैर्फॉक्स है और मेरा इंटरनेट चल रहा है इस पर हमारे मशीन पर और मैं यहां पर क्या करूंगा एक वेबसाइट अभी एकसेस करूंगा बट बिफोर वेबसाइट मैं आ जाता हूं अपने टर्म लिहां करको вещи है आपको बाया उडर में आएटम ने बात टर्मिनल पर आने के बाद मैं यहां पर वायरसार को ओपन करूंगा वायरसार को बिणक करने के अब मैं यहां पर देख लेता हूं तो यह हमारा वायर साथ को पेन बस होने वाला है आपको step by step मैं दिखाऊंगा यह अब यहां पर जो हमारा डॉक्टर है जिस पर इंटरनेट चल रहा है यह एक इधरनेट डॉक्टर है तो उसको पता करने के लिए मैं दुबारा सबना टर् इंटर फिक मैं लिखता हूं अटर तो मेरा इधरर जो है इस पर मेरा एडॉक्टर है और इसी पर मेरा काम चल रहा है यह भी बता कर लेना आपको तो आपको यहां पर इधियर जीरो जो है इस पर डबल क्लिक कर देना ओके बस आपका मॉनेटरिंग स्टार्ट हो गया और य मैं एक website open किया sign in किया अब यह कहीं न कहीं यहां पर आपका scan हो गया अब यहां पर माल लिया आपने यूजर ने यूज किया एडम और पास्पोर्ट आपने यूज किया एडम यूज ने पास्पोर्ट नहीं पता और आपने यहां पर अगर माल यूज पता था या अपनी कुछ ऐसी insecure website पर जाकर कोई activity करते हो किसी के लिंक बर जाकर क्लिक कर देते हो तो काफी जादा वलनरबल हो जाता है अब देखो यहां पर यह packet receive हो गया होगा अब थोड़ा सा सर्च तो करना पड़ेगा इस दपेंटरेशन स्कैनिंग प्रोसेस और थोड़ा रिसर्च करना पड़ेगा मैं यहां पर वीडियो को कर देता ह हुआ है और वो जो प्रोटोकॉल का कमिनिकेशन यहां पर हुआ है वो किस अक्नॉलेज हुआ नहीं हुआ है इस टीटीप के कों से वर्जन से हुआ बाकि इसके नीचे जस डीटेल आती रहेगी इन सब डीटेल का एक मतलब निकल कर रहता है कैसे जैसे माल लिया कि आपने 65 6561137117 जैसी कोई एक वेबसाइट पर आपने क्लिक किया अब मुझे नहीं पता टेस्टफायर.net का यही आईपी है बट मुझे एक ही आईपी यहां पर 6565 दिख रही है जिसमें मैं चेक करता हूं एक 49 है तो यह सब जीडिया जो सिंपल मैं यहां पर 65 वाले पर क्लिक करके कर देता हूं और यहां पर मुझे मिला इसके इथर्नेत व्रेंट के बारे में इसका मैंक एड्रस क्या सौर्स की आईपी क्या है डेस्नेशन का मैंक यहां सब आपको पता चल जाएगा आप द की बखने के बाद आपको देखो इतना सारा डेटा यहां पर मिला अब आपको क्या कर देना है डू लॉग इन वाला मैसे देखो क्योंकि लॉग इन अटेम्ट क्या होगा डू लॉग इन स्टी टीपी बर्जन वन एप्लिकेशन पर लॉग इन करने की कोशिज किया गया अब मैं क्या करता हूँ जस्ट इस पर क्लिक करूंगा या राइट क्लिक करूंगा और इसके फ्लो के अंदर आऊँगा और टी सीसी पी स्ट्रीम को मैं क्लिक करूंगा आप यहां पर चेक कर सकते हो कि इसका यूजर नेम जो है एडम इस्तिमाल किया गया था और इसका पासवर्ड जो है पासवर्ड जो है एडम और यहां पर साइन लिखकर आ रहा है और एडम जाएगा ओके तो यह इसली कॉपी करेगा यहां से उजने पासवर्ड उठाएगा फटा फटा फट को क्या कर लेगा आपके सिस्टम को हैक कर लेगा आपके आईडी को हैक कर लेगा कितना असान है स्कैनिंग के थ्रू आप यह चीज करते हों मतलब आप अगर किसी नेटवर्ग में जूड़ जाते हो वायर सार के थ्रू वहां के पैकेट्स को मतलब कि जो भी वहां की स्ट्रीम चल रही है डेटा सेंट रसीब और उसको मॉनिटर करते हो तो इस तरीके की इफ्रमेशन क्योंकि लूड नहीं हमें मशीन पर जाता देना है क्योंकि लंबी वीडियो शूट करनी है तो मशीन नहीं होना चाहिए तो पूरा यह जो सेट अप है ना कड़बड हो जाएगा ओके तो यहां पर मैंने यूज किया क्या चीज अपना काली लेनेक्स का टर्मिनल और टर्म मैं यहां पर विंडोस शेवन की मशीन लिया हूँ और इसको मैं यहां पर कर देता हूँ लॉग इन करता हूँ और इस पर भी मैं इंटरनेट एकसेस करके दिखा देता हूँ कैसे कान गड़ा है ओके डैन हो गया क्लोज कर दिया ओके तो विंडो आर करना है यहां पर मैंने कमांड आपको क्या बताया था कमेंड करके बताओ ncpa.cpl और आपको यहां से आईपी देने का ओप्सन आ जाएगा अभी नेटवर्क डिसेवल है इनेबल कर देना है और इनेबल करने के बाद आप इसमें देख लो अभी इंटर इनेट चल गया क्योंकि यहां से आप देख सकते हैं इंटरनेट एकसेस है और इसको आपने कर देना है क्लोस पस एक नेटवर्क मैंने लाइब कर लिया मतलब एक पीसी मैंने लाइब कर लिया अब दूबारा सापको काली लिनेक्स मशीन पर आ जाना है और अगली सारी अब सारी डीटेल मैं यहां पर दिखाता हूं जैसे मुझे नहीं पता हमारे को आई-पी क्या में लिए हुई है तो आप यहां पे अपना नेटवर्क चेक करने के लिए आई-टाब्यू कॉन्फिक से पता कर सकते हैं क्लियर से आपका स्क्रीन क्लियर हो जाएगा थोड़ा समय यहां पर फॉन्ट को छोटा कर देता हूं ओके आई-टिंक इट इस प्रॉपरली विजिबल आप सेवें टो जीरो पिक्सल पर देख लेना ज्यादा डीटा नहीं जाता है और यहां पर क्लिक कर देना है एंड मैप स्पेस अब हमें किसको एक्सेस करना है आई-डोंट आई-पी डीटेल एंड एनिधीं तो आपको सबसे पहले अगर आप किसी नेटवर्क से जुड़ चुके हैं तो अपना गेटवे पता करना होगा अपनी आई-पी पता करना होगा उसका एक सिंपल तरीका है रूट इस्पेस हाइफन एल लिखके एंटर करिए आपको पता सबसे पहले आप यहां पर जीरो करो जीरो जैसे ही आप करोगे लेट मी टाइब जीरो करने के बाद जब आप यहां पर एंटर करोगे तो यह कुछ होस्ट को स्कैन करेगा कि यह तो हमारा एक ब्लॉकिंग पूर्ट में अपने कंप्यूटर की स्कैनिंग जब भी आप करोगे तो ब्लॉकिंग पूर्ट में डाल देगा यह ओके तो आप लिखा है to 2 को करो, आप देखो ये कुछ start कर रहा है, आप कहरा 2 पर एक computer up है, मतलब 2 पर कोई up है हमारा router modern, जो यहाँ पर आप देख सकता है, ये मैंने एक अलग modern connect कर रखा है, इससे, तो connect है, ठीक है, काम कर रहा है, और एक up है, ये हमारे router को बता दिया, और इस पे सारे port close ह और port no.53 TCP IP filter domain में काम कर रहा, तो एक IP और एक host आप है, scan इसने 1.4 second, 41 second के अंदर किया, next आपको type करना है, माल एक particular range आपको type करना है, nmap space 192.168.184.2 से लेकर 192.168.184.100 या मैं 250 तक करके enter करता हूँ, अब यह जो range है न, 2 से लेकर 250 सभी को scan करेगा, तो इसने क्या बताया है, यहाँ पे open मतलब यह सब चीजें दिखा दिया, 99 closed port, सब कुछ closed है, एक ही port यहाँ पे open है, और 2 IP इसने यहाँ पी scan किया, जिसमें एक host आप है, मतलब 2 IP तो चलो कम से कम इसने scan किया, चलो ठीक है, मुझे थोड़ी बहुत तो detail मिली, अब अगला जो हमारा कमांड है, यहाँ से directly हम perform कर सकते हैं, एन मैप, यह जो आपने यहाँ पे लिखा था, तू से लेकर हाइफन लगाए यहाँ पे, 250 कर दीजें, एंटर कर दीजें, सेम आपको यह scan करके आपके network की details उठा कर देगा, तो देखता हूं, क्या network details मिलता है, अब यहाँ पे इसने बताया, 249 IP को इसने scan किया, जिसमें से 2 host यहाँ पे अप है, एन मैप स्पेस, एंटर कर यह, तो अब आपको यहाँ पे details पता चल गए, कि क्या commands execute करनी है, OS detect करने के लिए, capital O, यहाँ पे आपको try करना है, OS detect हो जाएगा, and, SY, SN, हर चीज का यहाँ पे details आपको मिल जाएगा, scan techniques पूरा का पूरा, यह cheat code है, और यह बिल्कुल, तो मैंने तो command सही execute किया था, बट फिर भी सामने वाले की details नहीं मिल लिया, exactly, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, and map space 192168.184, 184.147, slash 24, enter, okay, दो host की detail यह आई थी, 147 network को मैं हटाता हूँ, 0 करके access करता हूँ, तो दो host की details है, okay, हम आ जाते हैं Windows 7 पर, एक चोटा सा यहाँ पर security और इन सब चीज़ों को check करते हैं, कि ठीक है, अगर ऐसा कुछ हो रहा है, तो हम जरा सा check कर लें, हमारा control panel के अंदर, अगर माल यह security बगर है के अंदर आप check करो, Windows, firewall और यह सब, तो यहाँ पर भी क्या है, connection blocked और यह सब कुछ दिखा रहा है, अगर मैं इसको हटा देता हूँ, तो क्या details में मिलती है, ओके, यह security होती है, scan वो पता तो कर लिए आपकी IP क्या है सब चीज़ें, बट अभी वो आपके operating system नहीं detect कर रहा था, तो same command अगर मैं दुबारा से यहाँ पर follow करता हूँ, अब, sorry, यह वाली command नहीं, अब देखो, इसने बता दिया, मतलब एक firewall का connection block कर देने, मतलब off कर देने से इसने क्या बता दिया, 147 जो computer है, उस पे इतनी सारे port और इतनी सारी services open है, ओके, और यह सब चीज़ें बता चल गए, वाव, very interesting, अब आपको क्या करना है, तरहें कि कौन कौन से services उस network में चल लही है, 192.168.184.0.24 से, मुझे पता चला कि कौन कौन से services, कौन कौन से port यहां पे open है, यह सब enough information हो जाती है, सारी information आप note करेंगे कि कहा से क्या information पता चल लही है, और यह जब आपको पता चल जागा कि ठीक है, इतना सारा आपको पता चली गया, and then next आपको आगे पता करेंगे कैसे, 147 है, एक IP, एक 254 है, और एक 145 है, तो 147 जो port है, यह सायद मेरा computer है, मुझे नहीं पता कि Windows 7 का क्या था, लेकिन ध्यान देओ आप यहां पे, आपको एक और IP मिली 145, तो यह 147 मैं क्यों scan कर रहा था, पहले भी तो 145 ही था, तो एक mistake था नहीं, तो वयस तो detect होना ही होना था, firewall on or offer doesn't matter, and map capital हो, 147 की जगा 145 करो, आपके सामने आपके operating system की detail होनी चाहिए, इतना confidently मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि सामने आगे details, IP की details थोड़ा सा mis confusion था, तो simple अगर आपको किसी computer की IP पता चल जा है तो पता कर सकते हो, उसका mac address पता कर सकते हो, उसके open ports पता कर सकते हो, उस पे आपका कौन सा operating system होना है यह पता कर सकते हो, तो यहाँ पे इसने क्या बताया, OS details, Microsoft Windows Server, मतलब Microsoft का operating system यहाँ पे यूज किया जा रहा है, और इसने साफ यहाँ पे mention करके बता दिया, कि Microsoft embedded इतने सारे यह 7 at 10 की category का OS है, मतलब आपको पता चल गया है कि 7 at 10 में से कोई OS है, और यहाँ पे साफ लिख कर आ रहा है कि यह Windows 7 पर detect करके आप लोगों को details बता रहा है, operating system यहाँ पे Microsoft Windows 7 यह दिखा रहा है, तो बिल्कुल हमें यह चीज information में save कर लेना है, आपने OS पता कर लिया, Windows का है और यहाँ पे आपका पहली लाइन में आपको monitor करना है, और यह सब चीजे हैं, एंड थोड़ा सा आप इसको एक बार आप ट्राइ करो, एक दो बार आप ट्राइ करो और देखो यहाँ पे Microsoft को इसने प्रॉपर तरीके से detect कर दिया, भई कहरें ना कि एक बार में जरूरी नहीं है कि वह information exactly एक बार में देते, you have to try to get the details again and again, आपको कब पता चलेगा कि exactly information का बार लिया, अभी तक नहीं दिखा रहा था, we embedded OS दिखा रहा था, but now it is showing running OS is Microsoft Windows 7, तो यह running OS है, ठीक है पता चल गया इतना information बहुता आप लोग समझदा नहीं, इतना practice करके कर सकते हैं, I stopped this connection, मैं यहाँ भी stop कर दिया इसको, and next, nmap से आपको क्या पता चला है, nmap complete एक ऐसा model है, जो आपको बता रहा है कि, कितना सारा computer किस IP पर कैसे क्या किया गया है, okay, scan पूरा यह करके दिखा दे रहा है, 0.1 पर क्या है, जो भी IP को सारा चेक करो, जितनी IP आपको उस range में मिली थी, 184.1 से, 0 से, 2 से, ऐसे try करके आप देख सकते हो, okay, और यह सभी को दिखाएगा, साय जो भी information है, बस आपने OS पता कर लिया, services running पता कर लिया, open port पता कर लिया, यह बहुत है आपका, okay, and इस पर भी देखो, आपको detail मिल गए, again 2 पर आप पता करेंगे, इस पर भी detail मिलेगी, 3 पर पता करेंगे, इस पर भी detail मिलेगी, open ports और सब कुछ मिल जाएगा, okay, तो चलो, आप लग रहा है कि आप लोग master बन गया है, okay, तो बस अब, तो हम लोग यहाँ पर topic number 4, start करने वाले हैं, okay, so topic number 4 में और depth में, हम लोग information के बारे में पता करेंगे, तो और depth में information पता करने के लिए, हम लोग यहाँ पर कुछ ऐसे, resources के बारे में समझेंगे सबसे पहले कि, हमारा ennumeration process होता है, फैला step आपने देखा foot printing, second step आपने देखा scanning, and third step आप यहाँ पर देखने जा रहे हैं, कि आपका ennumeration process, ennumeration process एक्चुली बहुत ही depth information आपको निकाल कर देगा, और already आपने ennumerate type का काम कर लेगा, क्यों कि ennum app में मैंने हाई चीज बता दिया आपको, ennum app में basic नहीं बस बताया, आपको OS, detail, IP, detail, port और सब कुछ बता दिया, उन्हीं ports की help से आप आगे कुछ lab perform कर सकते हो, मैं आपको दिखाऊंगा कैसे करना है, पर topic 4 जो ennumeration है, यहाँ आप यह कह रहा है कि the ennumeration phase attacks creates active connection with the system and perform direct queries to again more information about the target, जितना भी आपने scanning के पता किया यह सब चीज है, उसके आगे आप क्या कर सकते हैं, directly contact करके, आपको IP और इन सब चीजों का पता करके, उसका particular network detail, OS details आप पता कर सकते हैं, तो मैंने आपको बता दिया, कि कैसे आपको वो सब करना है, लेकिन यहाँ पे exactly ennumeration के तुरू और क्या क्या चीजे कर सकते हैं, तो यहाँ पे मैंने कुछ details लिखा हुआ है, इन ही चीजों को हम लोग समझते हैं, step number one, network resources, आपको यह पता चल जागे कि network में कितने resources हैं, उन resources पे कैसे आपको perform करना आगे, वो सब चीजें पता चल जागे, network resources in the sense कि कौन सा router की IP है, कौन सा port open है, कौन सा, मतलब कितने network live है, PC live है यह, network shares, networking में जो भी shares है वो भी पता चल जागा, sharing के लिए net share की command होती है, windows पर आप easily track कर सकते हो, तो बिल्कुल basic fundamental है, तो इसको भी मैं hide करता हूँ, routing tables की information पता चल जागे, route space hyphen N, and route से पता कर सकते हैं, IP tables से पता कर सकते हैं, audit and service setting, जो भी है आप उसकी auditing कर सकते हैं, service की settings को चेक कर सकते हैं, यह सब है, extract user information and email IDs, आप user information email IDs पता कर सकते हैं, आप कहेंगे email ID कहाँ पर होती है, तो जो organization के अंदर user होते हैं, उनका dedicated email ID भी होता है, और यह सब चीज़ है, आपको में database के अंदर कैसे जाना है, वो सब चीज़ें कैसे email ID, password, username, और उसका credit card, debit card, जो भी details है, किसी particular data के अंदर अगर है, तो हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, we will perform these all apps, तो यह है, जैसे आपको फिर उसका अपनी company के जो users हैं, उनको secure कैसे करना, यह सब भी metrics आप लोगों के साथ share करूंगा, तो extract default password, default password देखो हर एक, जैसे कि यह मेरा router modern है, अभी मैं इसका default एक password वगरे गेन करना, आप लोगों को दिखाऊंगा, कि default password हर एक device का set होता है, अगर आप उसको change नहीं करते हैं, तो यह सब चीज है, brute force of active directory, active directory का brute force कर सकते है, active directory अक्चुली यूजर के बारे में, groups के बारे में, computers के बारे में information रखता है, system 32 के अंदर sis wall नाम के डेरेक्टरी बनती है, server का अगर data है, तो मैं यहां पर लिख देता हूं, जो आपका system 32 होता है, जैसे windows server है, system 32, इसके अंदर एक SYS, VOL, sis wall नाम का एक डेरेक्टरी बन जाता है, जिसके अंदर complete active directory का database होता है, तो आपको यह भी information बहुत tricky हो सकती है, extract information about DNS, zone transfer and everything, DNS की पूरी information आप पता कर सकते हैं, अभी मैं एक छोटा सा lab भी perform करके दिखाऊंगा DNS के through, actually DNS एक ऐसा IP होता है, एक ऐसा server होता है, जो किसी भी, मतलब उस server से जो भी आप पूछते होना, DNS उसका answer कर देता है, है न, मतलब एक तरीका का कैसा बंदा वहाँ पे बैठा हुआ है, DNS server, जो भी server से पूछते हैं, उसका TCP, UDP के through, provide करता है DNS का port number 53 होता है यह जान रखेंगे TCP के through, अगर information sent हो रही है तो, okay, extract groups and windows information users information, extract username using SNMP Net BIOS की details पता कर सकते Net BIOS अचलि उसका network name होता है जो host name होता है, हाइना, हाइना एक ऐसा tool है जिसके माध्यम से आप कि किसी भी computer system का आप network BIOS की detail पता कर सकते हो, और यह सब फ्री tool है, Net scan tool जो होता है Super scan करके आता है NS auditor करके आता है MIB browsers आते हैं, यह सब मैं SNMP का एक option दिखा देता हूँ, MIB browser भी available होता है, जो hacker है न, वो छोटो-छोटे application अगर भिक रही है न, या उन सब चीजों को खरीद कर काम करना पड़े तो वो करता है, है न, तो MIB बगर के बारे में MIB browser या MIB SNMP server download कर सकते हैं, और उन सब चीजों का website पर detail मिल जाएगा, अगर मैं यहाँ पर दिखाऊं like मैं यहाँ पर क्लिक करूं और लिखूं google.com enter और मैंने यहाँ पर लिखा MIB browser online online browser भी आता है यहाँ पर SNMP को monitor करने के लिए या इसके लिए आप देख सकते हो यह online एक MIB browser है इसमें आपको बहुत सारी information भी जाती है most viewed SNMP MIB on MIB database at online MIB browser अब देखो यहाँ पर Juniper के Microtik के Bridge के Entity and different different types of MIB details आती है and बहुत सारी चीजे यहाँ पर paid होती है Cisco का system आ जाता है Juniper का आ जाता है Apollo Alto का है यह सब MIB browser को support करते हैं तो जो hacker attacker होते हैं इस label पर वो devices इस रखे होते हैं जिसके अंदर ही काम करते हैं but मैं perform करके आपको दिखाऊंगा सिस्टम दिया हुआ है मैं देखूं कि online यहां पर कुछ open हो रहा है नहीं तो मैं तो अभी एक application यहां से Cisco Packet Tracker open करता हूं इसके बारे में दिखाऊंगा अब देखो Cisco PIV Library और यह सब चीजे दिया हुए ठीक है एक library हम यहां से अगर क्लिक करते हैं तो MIB download as दिया तो है तो Cisco QOS PIV यह सब चीजे है तो अगर हम लोग यहां पर MIB पर क्लिक करें तो यह किस extension में फाइल को download कर रहा है let's check .MIB करके तो आप इसको open नहीं कर सकते हैं device के अंदर ही वो चीजे open होगी है तो चला कोई नहीं हम इसको तोड़ा सा minimize करते हैं और इसके बारे में आपको दिखाते है step by step की कैसे perform करना है MIB browser और SNMP के थुरू तो मैं जस्ट नीचे SNMP का थोड़ा details आप लोग को पहले पढ़ा दू कि SNMP क्या है कैसे काम करता है SNMP used for MIB hierarchical name space containing OID to translate the OID numbers into human enabled display मतलब कि जो हमारे routers जो particular ID details होती है उसके माध्यम से ये उस ID पर कौन से इस information lead करा ये आपको पता चल जाता है ओके तो ओके लंबा shoot करना पड़ रहा है तो ये चीज आपका पता चल जाता है तो SNMP के MIB browser से आप पता कर सकते हो कि किस ID पर क्या चीज चल रही है क्योंकि router या modem या जो भी networking devices electronic devices होती है वो 01 पर काम करते है particular binding number system पर काम करते है decimal number system उनको पता होता है तो उसको display कराता है as a human readable format में यह particular database के मांतम से हम लोग ऐसा चेक कर सकते हैं नई समझ में आया वेट अभी practically समझ में आएगा how to access any network device information using SNMP server and MIB database मैं बता हूँ कैसे करना है SNMP simple network management protocol होता है और इसका काम होता है network के monitoring के लिए network tool का monitoring option होता है जिसके तुरुजे से wiresark आपने इस्तिमाल किया था और उसमें आप पता कर लिये थे कि किस protocol चे क्या क्या login करने की कोशिज करी गए तो ऐसे यहां पर SNMP का एक manager होता है और SNMP manager क्या करता है network devices या resources को manage करने का काम करता है जिसमें आपके PRTG server type का आ जाता है यह लगबग में बहुत महेंगा server होता है 22-25 जार का यह monthly यह कुछ ऐसे यह early charge है आप google करके देख सकते हैं wiresark जो कि free है और इसका मैंने आप लोग को lab करके दिखा दिया कि how you can perform the wiresark tool for particular scanning or enumeration process okay and आपको ID password तक दिखा दिया है वहां पे तो depth in numeration तो already आपको मैंने quickly दिखा दिया है but अभी बहुत कुछ है पिक्चर भी पुरी बाकी है SNMP agent एक होता है with the help of SNMP agent you can find the details about particular MIB browser and database तो यहां पी यह कह कर it's a software which runs on networking devices like router switch server etc MIB एक करके browser होता है जो की based management information based इसका full form होता है it's collect information of managed software this component makes sure that the data exchange between the manager and agent remains जो software होता है और जो device होती है जैसे for example मेरे पास एक यह device है अब इस device का मैं एक software के through access करके या इसके install कर दिया या मैं दूर से इसके बारे में इस particular software से access कर सकता हूं इन दोनों के बीच में जो data exchange हो रहा ना MIB browser से आप पता कर सकते हो wow so much interesting तो practically ही चाहिए comment करके बतातो practical तो मैं समझेंगा MIB तक कोई पहुंच किया है तो practical लिखना है and then आपको next SNMP के तीन version होते version 1, version 2 चांडना बहुत जरूरी है कौन सा version secure होता है माल या hacker attacker के से बचने के लिए हम लोग क्या कर सकते है SNMP version 3 अपने router modem switches पर apply कर सकते है SNMP version 3 उसको इलाओ नहीं करता है बट फिर भी वो चाहे तो थोड़ी बहुत research करके आपको information निकाल सकता है कैसे secure करना SNMP 3 कैसे enable करेंगे अपने router modem पर यह मैं आप लोगो को दिखाऊंगा SNMP version 1 और version 2 जो हता है data के integrity नहीं provide करता है मतलग there is no integrity with the help of SNMP version 1 version 2 and I suggest you that never try to access your router modem or switch information with the help of SNMP version 1 or version 2 and there is no need to configure this particular version for SNMP because it is not secure okay secure नहीं है और यहाँ पर आपका SNMP data बहुत ज्यादा vulnerable हो जाता है यह simple जो भी आप type करते हो जो भी वहाँ पे देखते हो सब कुछ एक clear text के माद्यम से send and receive करता है wires are के माद्यम से भी मैंने दिखायना लाग इन ID password निकल गया था तो उस तरीके से ही यह integrity नहीं प्रोवाइड करेगा उसको encrypt नहीं करेगा अगर किसी हम secure website पर वही काम की होते तो वो क्या होता data encrypted format में website और हमारे device के माद्यम से जाता तो वो कोई read नहीं कर पाता तो यह है अब SNMP version 2 जो होता इसकी दो community होती है read only की और read and write की okay तो read only से आप सिर्फ यहां पे data की integrity प्रोवाइड करता है तो इसलिए मैं suggest करूंगा की always आप अपनी devices पर अगर SNMP को enable कर रहें configure कर रहें तो you should enable SNMP version 3 for data integrity and for data security while transaction between source and destination तो यहां पे SNMP version 3 के जो messages होते हैं पहला data integrity आपको मिलती है मतलब message open format में clear text में नहीं होता encrypted या cyber sorry क्या बोलते हैं cryptography system को support करता है या आपका cipher value support करता है जो की one two three को एक text code में बदल के transfer करेगा ताकि hacker attacker अगर उस code को पता भी कल लेता है तो वो unreadable रहेगा human के लिए authentication यहां पे मिल जाता है without authentication या read right community member आप उसको access नहीं कर सकते privacy आपको मिल जाती है encryption की hashing मिल जाती है जिसके through data encrypt हो जाता है और यहां पर अगर आपके पास एक router है माल यह कोई company में router लगा है और आप उसके through other network में किसी तरीके से connect हो जाते हैं तो definitely आप इस router के एक एक पहलू को पता कर सकते with the help of snmp tool and snmp manager simple यहां भी क्या करना है snmp server community एक read की community और write की community enable कर देना easy है मैं आप लोगों को दिखाता हूं कैसे करना है तो simple आप Cisco packet tracker open करेंगे Cisco packet tracker है और यहां पर आप एक मालिया router ले लिया मैं एक छोटा सा अपना मालिया आपकी company में एक router लगा है और आपकी company में एक switch लगा है और डेर सारे computer इसके थूप आपके access कर रहे यह ऐसे कुछ information है और इन सब को आपने cable से connect कर दिया अब यह software अगर आप लोगों को चाहिए तो अभी मैंने लिखना Cisco packet tracker से चोवान YouTube में मेरा एक वीडियो आएगा सबसे टॉप पर उसको देखना Cisco packet tracker की पूरी डीटेल्स उसमें 3-4 वीडियो के मात्यम से समय आया तो पूरी series आपको मिल गए तो यह वैसे यहां से मैं जो कर रहा हूं उसको download करके खुदी इस्तेमाल कर सकते हो अब यहां पर आपको router पर क्या करना एक IP माल ले राउटर पर हमारी IP चल लिए 10-0-0-10 ओके और इस PC पर यह किसी भी एकी PC पर मैं IP देता हूं दोनों पर देने की ज़रूरत नहीं है इस पर 10 दे दिया इसका subnet mask दे दिया और इसका gateway 10-0-0-10 क्योंकि अब आपको क्या करना यहां पर राउटर पर आ जाना है और SNMP को एनेबल करना इसलिए मैं करवा SNMP अगर एनेबल करिए तो version 3 read write की community इन सब चीजों के साथ करिए अब यहां पर no लिखना है यहां पर लिखना है configuration mode पर आने के लिए और यहां पर IP address but before that आपको interface सेलेक करना है तो अब यह router आप देखो किस interface से connected है यह मैं आपको internal setup भी बता रहा हूँ अगर आप really एक smart hacker attacker बनना चाहते है security engineer बनना चाहते है I am not promoting that कि आप hacker attacker बने but you should know that what type of criminal mind hacker attacker use करता है तो थोड़ा सा यहां पर आप लोगों को समझना पड़ेगा and जब आप उसके mind को समझ जाते हैं तो आप अपने company को support दे सकते हैं अपने घर के router को secure कर सकते हैं यह सब चीजे हैं मैं लाइक यहां पर इस लिए दिखा आपने resources पर दिखा रहा हो ताकि आपको पता चले कि कैसे इस पर perform करना है तो यहां पर आपको क्या करना है सबसे पहले interface F0-0 select कर लेना देखो मैं इस interface के अंदर आ गया अब यहां पर आप IP enters link कर 10-0-0-10 कर दीजिए इसका subnet mask दे दीजिए IP assign हो गया SNMP server question mark लगा है मैं यहां पर community type करना है community मैं यहां पर वेट आपको थोड़ा center कर दूँ SNMP server community tab लिखने से पूरी command आ जाती है community और मैं यहां पर लिख देता हूँ read की community and read की community के लिए R RA है मैं थोड़ा सा RO read only और एक read write तो यह WR नहीं होगा RW होगा तो यहां पर आपको क्या करना RO read only की community आपने enable कर दिया और दूसरा आपने enable कर दिया just RW दोनों आपने enable कर दिया अगर आप read write की community enable नहीं करते हैं तो वो changes नहीं कर सकता read कर सकता है कि आपके router की details क्या है अब यह अपने PC पर एक IP देगा मैं यहां से IP देता हूँ desktop में IP की configuration में जाकर जैसे 10020 और इसका gateway 10010 इसको close किया अब यहां पर देखो एक MIB ब्राउजर आएगा जो वहां से download करना था router devices सब चीज़ों के अंदर आता है इसका proper setup अब यहां पर आपको लिखना address जिस server को आपने access करना है तो 102010 है advance में आ जाओ और यहां पर इसका port number 161 होता है SNMP का port number 161 होता है और यहां पर read की community जो है READ है और मैं यहां पर version 3 select करके open कर देता हूं अब यहां पर MIB database में आ जाओ database में आने के बाद थोड़ा साब को यहां पर check करना है router का MIB और इसके advance information के बारे में पता करना है सब चीज़ है ISO का पता करो क्योंकि router के अंदर जो operating system होता है वो iOS होता है तो यहां पर इसकी ISO file के अंदर आ जाईए open करिए just add करिए management detail MIB के बारे में system information दिया हुआ है और यहां पर सब ID मैंने क्या कहा इस OID को human readable format में बदलना है आमें इसमें पढ़ना है कि इसके अंदर है क्या उसको पता करने के लिए आप यहां पर check करोगे और get के through अब पता करोगे तो इसका एक detail यहां पर मिलेगा but there is no option okay so don't worry यहां पर destination पर आओ क्योंकि आप main ID के अंदर नहीं जा सकते अब ID के अंदर कुछ resources है कुछ object है इंपर select करना है and then get करिए now you can see Cisco के इस particular ID के अंदर operating system router का चल रहा है okay यहां पर system description के बारे में cocktail string में यह value है और Cisco internet work operating system Cisco का router होता है उसका operating system होता है उसको internet work operating system या iOS बोला जाता है okay इसका object ID अगर पता करना है तो get करो object ID मिल गया इसका इसका up time कितनी दिर से out and on है oh my god click करो 5 minute 6 seconds and again आप यहां पर contact के detail में आकर check कर सकते हो तो go go के option में आपको देखो एक smart ethical hacker बनना है company के data को बचाना है government के लिए project आ रहे है उसके लिए job apply करनी है cyber security intelligence सब में जाना है तो थोड़ा बहुत तो struggle करना पड़ेगा okay जैसे हमें यहां पर सारी चीज़े रटे हुई है तो कही न कहीं से 10-12 साल का work है और चीज़ें यह सब समझना सीखना सब बहुत time दिया जाता है समझने के लिए सीखने के लिए नहीं तो देख देख कर चीज़े नहीं possible है बड़ आप लोग अगर dedication के साथ मेहनत करते है जो नून है आपके अंदर तो definitely आप कर सकते हो लिए यहां पर इस router name लिए इंटरफेसेस पर IP क्या चल लिए वो भी पता कर सकते हो यहां पर if number okay तो यहां पर अक्टेल नमबर 8 पर चल ला IP tables अगर पता करना चाहें वो पता कर सकते हैं आप index में कितनी IP हैं तो these are the IP tables details okay and really अगर IP की tables पूरा यहां पर देखना है तो आप यहां पर आजे destination IP क्या है यह बता देगा source IP क्या है सब बता देगा यहां पर साथ information यहां पर यहां पर ज्यादा information तो आप search करी लेंगे क्योंकि मैंने आपको तरीका बता दिया अब यहां पर system का name जो यहां पर दे रहा है वो router दे रहा है मुझे इसको बदलना है get की जगह set करना है तो अभी यहां पर अगर मैं इसकी value दे देता हूं router का name मैं दे देता हूं सीखोलाइब हमारी website का नाम सीखोलाइब.com है ऐसे कुछ तो can I change? No, not possible करें यहां पर write community enable नहीं है तो आप advance पर आजाओ यहां पर WRIT write की community दो open and then again आप यहां पर set पर आजाओ पहले तो get करो router की ID and अब router की ID आप यहां पर router 1 मिला and then आप इसको set पर आजाओ अब देखो यहां पर seqolive.com करो और go कर दो कुछ मिला यहां नहीं इस वज़े से नहीं मिला क्योंकि अभी अगर मैं get पर click करता हूं router की ID and set पर दुबारा से आजाता हूं .com ऐसे कुछ यहां पर साहब नहीं देना है तो मैंने इसको हटा दिया and bits जो है octel string में करना था .com करना था क्योंकि octel string यह उठा रहा है यह तो मैंने ध्यानी नहीं दिया and then okay .com हटाना पड़ेगा क्योंकि router pay में भी object apply नहीं होता हूं तो मैं .com हटा देता हूं and then okay करता हूं now set तो भी तो यहां पर router name में कुछ information ऐसे नहीं आ रहा है okay तो क्या कर सकते हैं 10.0010 के अंदर snmp version 3 read and write request timeout router support नहीं कर रहा है why what is the reason get के अंदर okay तो थोड़ा सा जल्दी मैं कर रहा हूं इस वज़े से भी problem हो सकती है दुझे ध्यान से करना होगा तो अभी थोड़ा सा हमारा software मैं close करता हूं MIB के अंदर आता हूं advance के अंदर read and write की community version 3 से accessible है OS के अंदर दुबारा से हम आ जाते हैं management के अंदर and just यहाँ पर system के अंदर name आ गये get किया router मिला set करते हैं और यहाँ पर octal string हमारा क्या है set है और यहाँ पर मैं दे देता हूं router one और मैंने कर दिया okay और अब मैं go करता हूं अभी भी यहाँ पर नहीं आया है चलो ठीक है मैं भी यहाँ पर display नहीं कर रहा है क्या है और request timeout ऐसा क्यों why IP address सही है यह भी सही है ping आ रहा है कि नहीं आ रहा है बर चेक कर लेते हैं आ रहा है ping okay तो होना चलिए यहाँ पर अच्छा राइट की community में मैंने जो name type किया था वो क्या है गडबड कर दिया मैंने यहाँ पर जो SNMP read में भी मैंने read लिखा community का नाम और RO लिखा है read write वाले में भी read लिख दिया है तो sorry guys by mistake it's my mistake by mistake it's my mistake हमें यहाँ पर क्या करना advance पर आना है और जो यह write मैंने लिखा यहाँ भी मैं लिख दूँगा क्योंकि community का जो नाम दिया उसी के through तो आप changes कर सकते हो okay करो अब देखो information मिल लही थी क्योंकि read काम कर रहा था write नहीं काम कर रहा था तो read वहाँ पर भी जब मैंने टाइप कर दिया और get के through पता किया तो router पता चला और set जब कर रहे हैं यहाँ पर अब कुछ भी टाइप हो मुझे पता आए कि यह ले लेगा okay सीखोलाइब डाट कॉम ले लेगा octal string okay and go see change is done okay तो बरोसा नहीं मुझे अभी भी चलो इसको बंद करते हैं router पर आते हैं और router का name check करते router का name तो भी router है बट एक बार enter करो now you can see सीखोलाइब डाट कॉम यहाँ पे आ गया मतलब हमारा router router का name change हो गया so यहाँ पे समझने वाली बात क्या है अगर SNMP आपने अपने router या devices पर enable किया और कोई भी information hack करने के लिए आपके network के अंदर घुस गया MIB के तुरू information निकाल ला है कुछ भी कर रहा है और उसको redirect के community और इस सब चीजे पता है यह सब चीजे तो देखो पता करने को तो लोग कुछ नहीं पता कर पाया और आपने अगर गलती किया कोई email के थूस कोई hacker attacker mail करता है different strategies follow करता है आपको मैंने starting बताया कि your job के लिए companies employees hiring के लिए job promotion के लिए आपका senior बनके आपको mail कर देगा आपकी email ID को hack करके सब senior की email ID server से मिलती जुलती ID जैसे उसने लिख दिया मेरे यह मेरा email ID contact at the red sickolife.com अब आपने ध्यान नहीं दिया उसमें माले कोई message कर दिया contact at the red sickolife1.com तो आप one नहीं ध्यान देते हो आप कहते हो अरही यह तो मतलब मैने मेरे senior authority का message है इसको फटाफट मुझे क्या करना है answer करना यह सब चीज है और वहाँ पे आप फटाफट क्या करते हो response देते हो कभी मत देते हैं ध्यान से approval के साथ काम करना यह सब चीज है तो यह रहा हमारा SNMP और इन सब चीजों के बारे में I think आपको lab perform करने पे समझ में आया होगा बस number five हम लोग यहां पे cover करेंगे इस video में आपको complete मतलब की इसके आगे पता चलेगा की system hacking क्या है और system hacking के पीछे क्या क्या region होते है कैसे system hack कर लिया आता है जो भी है तो complete details यहां पे इसके बारे में हम लोग बात करेंगे समझेंगे ओके तो चलिए computer screen पर चलते हैं थोड़ा सा कुछ topic आप लोग को explain कर दूँ अभी आप लोग को यहां पे lab important मिलने माली है अब lab हमेशा मिलेगी आप लोग को practical समयसा मिलेंगे तो don't worry पहले theory समझना अच्छे से and then lab को perform करना और कोई भी doubt होता है तो comment कर लेना तो what is system hacking देखो windows 7, 8, 10, mobile android का या apple का या हम लोग linux operating system सब इस्तिमाल करते हैं तो यह जो operating system हम इस्तिमाल करते हैं इसको क्या possibilities होती है कि hacker attacker hack कर लेता है और हमें क्यों से इसी security या इन सब चीज़ों को देखना चाहिए जिससे hacker attacker हमारे information को या हमारे operating system को hack ना कर पाए तो complete details में यहाँ पे मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ system की vulnerability actually start होती है जब भी आप system को default username password दे देते हो जैसे अगर company का है तो company अपना name add-red 123 ऐसे कर देती है यह simple कोई भी एक weak password assign कर देती है जो भी हमारे client होते हैं उसके लिए और कभी-कभी हम लोग क्या करते है simple 123 password दे देते है 12345 दे देते हैं ऐसे कर करके approximate हमेशा आप अगर cyber security news और इन सब चीजों से जोड़े information सर्च करेंगे देखेंगे तो लगबग में इंडिया में 15 से 20 लाख ऐसे user का password guess किया जाता है या समझ में आता है कि इनका password इनका date of birth है इनका mobile number है या system at the rate 123, admin at the rate 123 और लगबग में लाखो लोगों का password password ही होता है तो ऐसा क्यों आखिर में हमारे router modem का password password होता है या तो root होता है या admin होता है हम क्यों नहीं बदलते हैं यह सब कमिया जब तक हमारे network के अंदर रहेंगी या हमारे PC पर रहेंगी तो हम लोग hackers का सिकार होंगे तो यहां पर point number one आपका default username password नहीं होना चाहिए दूसरा weak password नहीं होना चाहिए जैसे one two three four five या access added one two three ऐसे मतलब password नहीं देना है these are the common password hacker attacker इसकी list बना कर रखता है वो easily hack कर लेगा ऐसा नहीं आपको date of birth भी नहीं add करना mobile number भी नहीं add करना unwanted open ports and services जैसे जिस service की जरूरत नहीं आप उसको install करके रखे हो आपके computer पर आप application जैसे x install कर दिये और y install कर दिये y की कभी जरूरत ही नहीं install करके रखे पड़े हैं मतलब दिखाने के लिए बहुत सारा ऐसे users भी होते हैं तो unwanted अगर application sorry system पर आप अपने install करेंगे तो वह कहीं vulnerability बनाएगा क्योंकि उसका update और यह सब चीज़े होना चाहिए pirated applications वगर नहीं इस्तेमाल करना चाहिए इससे क्या होगा pirated windows नहीं इस्तेमाल करना चाहिए इससे क्या होगा कि जिसने भी उस windows को pirated बनाया activation की बनाया और जो भी उसका मतलब की एक activation software बना दिया आप जब piracy करते हो तो आपको लगता है आपने तो बहुत ही smart यह intelligent वाला काम कर लिया बट आपको नहीं पता कि आपका आपका जो smart work है उसके पीछे आपका PC compromise हो चुका है ओके तो यह चीज होती है हमारे मतलब की machine पर पढ़ाया चाहे वो Linux हो चाहे वो आपका Windows हो उसका update लेलो Microsoft का operating system है Linux का कुछ भी हो इसकी रख मुझे trees होती है इनको update रखो इनके applications को update करके रखो application को update रखना काफी बहत जरूरी है unwanted download नहीं करना है कोई भी ऐसे spam website पर नहीं जाना है पॉन website से कोई data नहीं डाउनलोड करना है these are the मतलग की एक तरीके का मतलग की यहां पर आपकी availability आपकी information बाइपास हो जाती है there is no need to install any third party our pirated software जैसे की आप अगर कोई office का application Microsoft provide करता है Microsoft के अलामा बहुत और भी office के packages में मिलते हैं बट अगर vendors के लामा third party पर visit करते हो कि ऐसे office का cracked package यह सचीज है तो I am sure कि आपका PC hack हो जाएगा क्योंकि उसको crack करके programmer ने पनी website पर डाल रखा जहांसे आप use कर रहे हो उसके registry के अंदर edit कर दिया उसके अंदर की इस तरीके की script चल लिए internet connect होते ही आपके सारी information को मैं भी hacker attacker के पास भेजने लगे तो क्या possibilities यह सब नहीं हो सकती है definitely हो सकती है आगे बात करें हम लोग while using internet we must care multiples of things की जब हम internet पर काम कर रहे हो तो हमें spam websites या किसी भी तरीके का torrent link डूडने के लिए मतलब कि किसी भी तरीके के deep वगेरा data के अंदर नहीं जाना है या कोई ऐसी spam website पर नहीं विजिट करना है attacker जो link देख इसके तुरू जाकर यह चीज करें there is no need to telegram पर बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ हो रहा है वैसे हाँ आपको बता दे टेलिग्राम पर मेरा भी चैनल है इसमें educational बहुत सारे content आपको मिलते हैं notes और इस सब चीज है तो आप एक बार वीडियो का description follow कर लेना sorry वीडियो का description में hat देख लेना join कर लेना तो टेलिग्राम अगरह पर link दिये जाते है movie download कर लो यह सब अभी देखो टेलिग्राम आप download करके देखो इस पर पैरेसी या सरकार को इस पर बैन करना चाहिए सब चीजों पर क्योंकि आप पैरेसी सबसे ज्यादा टेलिग्राम पर हो रही है है ना आप अगर कोई भी data डालने के लिए मैं देखो अभी लिखो महाँ पर new movie है ना यह सब कहां से आ जा रही है exactly चाहे तो मतलब की government पता कर सकती है कैसे क्या है यह सब चीज है but no idea कि क्यों नहीं कोई active team इन सब चीजों को रोकने के लिए है काम कर रही है या क्या काम हो रहा है डूंड नो मतलब यह है बट फिर भी लोग यूज कर रहे है ऐसा कुछ रिस्टिक्ट रूल आना चाहिए कि कोई भी तरीके की पैर इसी कोई ना कर पाए ओके वाइल यूजिंग इंटरनेट careless हो नहीं होना है unwanted link या चैट रूम को जोई ने करना सम्टाइम्स हम लोग कोई website पर विजिट कर रहते है तो advertising के थरूँ वहां पर कोई मतलब की तरीके का nude pictures आ जाती है कोई ऐसा मतलब आपको chat room open करने के लिए बोलता है कि ऐसी बाते करने के लिए आपके क्लिक करें आपके advertisement की मैं बात कर रहा हूं तो advertisement में ऐसी चीज़ें आ जाती है कोई software आप install करते तो third party तो उसमें advertisement आता रहता है side में आपने देखा होगा इसे सब बहुत सारी चेक्ट पे there is no need to install these all applications and यह सब चीज़ें अगर आयस पर इसा करेंगा तो problem होगी pirated software नहीं जाना है एक सबसे important बात अगर जैसे मैं इस समय इस PC पे काम कर रहा हूं यह जो मेरा PC है यह तरीके का local user से लाओ है मतलब इसमें मैंने admin user को permission नहीं दिया अभी admin user हमारा क्या disable है ऐसा मैंने क्योंकि मैं admin user से काम करता तो मुझे पूरी permission दी मैं कुछ भी करता अपने OS के अंदर अपने permission मतलब अपने PC में लेकिन मैंने admin को allow नहीं किया इससे मुझे यह benefit मिलता है कि कोई भी hacker attacker अगर हमारे system को compromise करता है तो जिस user से मैं login OC की privilege पर जो permission से वही कर सकता है बाकी advance में कोई चीज नहीं कर सकता है उसको आगे जाने के लिए कोई super user की permission पर काम करने के लिए उसको enable करना पड़ेगा तो complicated वहाँ पे आप लोग create कर सकते हैं तो we should enable these all things firewall वगएरा को disable नहीं रखना है antivirus वगएरे को install करके रखना है है ना और यह सब चीज है antivirus windows वगएरे में तो bit defender काफी advance level पर protection देता है तो आप उसको enable करके रखें बट फिर भी bypass हो जाती चीज है removal storage spend drive वगएरे में कोई data दे तो उसको मत copy करिए company के system पर तो कभी मत copy करिए personal laptop desktop जिसमें आपके educational documents हैं photos हैं videos हैं घर के families के सब यादे पड़ी हैं तो और यह सार यादे होती हैं तो उसमें मत install करिए दरवाइस problem हो जाएगी do not use public wifi bus station, railway station, hotel, restaurant में बैठ कर public wifi मत use करिए थोड़े से समय के लिए आप use करते हैं लेकिन आपको नहीं पता कि उसमें बहुत बड़ा scam चल सकता है OS वगरे की hacking और Windows 7 and 10 Linux सभी की बहुत आसानी से हो जाती है और यह सब चीज़े maximum आप use करो जिसके थूँ bitlocker वगरे आप enable कर लो bitlocker वगरे enable कर देने से आपके system पर जो maximum data वो क्या हो जाता है secure हो जाता है और उसके अंदर जो भी आप रखे हुमें वो hacker attacker द्वारा open नहीं किया जा सकता read नहीं किया जा या तो वो delete मार दे format मार दे नहीं तो उसके अंदर access नहीं होता काफी मतलब यह 90% secure कर देता है कि ठीक है system compromise हो गया system पर ransomware attack आगया कोई virus attack आगया पूरा data loss हो गया बट फिर भी हमारी जो encrypted drive है वो बची रहेगी यह सब चीज होती है तो इनके password को crack करना जो bitlocker है थोड़ा सा complicated होता है बट उसके लिए कोई भी चीज complicated नहीं है तो यह सब चीज है अगर bitlocker की यहाँ पर मैं details आप लोगों को दिखाऊ तो I think मैं देख लूँ मेरे Windows 7 पर कौन सा edition पड़ा क्योंकि bitlocker ultimate या professional edition में काम करता है हर एक edition पर bitlocker काम नहीं करता है तो फिलाल मैं देख लूँ यहाँ पर मेरा एक Windows 7 machine है and this PC में आ जाते हैं माई computer पर और यहाँ पर एक ही drive बनी हुई है तो तब तो possible नहीं है इस पर bitlocker enable कर पाना but bitlocker enable करने के लिए this PC पर आना होता है और अपनी drive पर right click करें और यहाँ पर turn on bitlocker का option आता है यहाँ पर तो फिलाल यह हमारा कौन सा edition है यहाँ से चेक करने है Home basis यह सब चीज़ होंगी तो यह नहीं Windows 7 professional है तो इसमें bitlocker का option है कि नहीं है एक बर चेक कर लो Windows 10 वगएरा होगा तो definitely ultimate यह professional में आपका bitlocker होता है system and security में आ जाओ और यहाँ पर देखो आपको मिल जाना चाहिए यहाँ पर bitlocker का option वट ऐसा कुछ नहीं है तो नहीं कर सकते आप इसमें है ना ultimate word वगएर के edition में आपको जाता है यह तो चलो कोई नहीं bitlocker का मैं मैंने बना रख था है video already server और there are many types of technique to crack the password and you should know and protect your device किसी भी system के password को crack करने के लिए बहुत सारे तरीके होते हैं जिसको हमें जानना चाहिए और अपने device और अपने system के password को secure रखना चाहिए ओके यह सब चीजे हैं passive online attack एक आ जाता है और passive online attack हमने आप लोग को बताया कि इसमें third party यानि कि direct हम target के contact में या hacker attacker target के contact में नहीं रहता फिर भी उसकी information कहीना कहीना कहीं से खटा करता है जिसमें wire sniffing हो जाता है wire sniffing actually एक ऐसा method है जिसके through system पर यह आपके wire typing वगएर भी इसका एक example है और इसमें क्या होता है कि hacker आपके system पर direct attack नहीं करता है वो जैसे आपका तार निकला हुआ है तो बीच में अपना telephone लगा कर सुनता है कि क्या बाते होने हैं क्या है लोगों के मतलब कि SS7 signaling system 7 पर इसमें टावर के तुरू जो भी frequencies लोग बाते कर रहे हैं उसके frequencies को सुना जा सकता है बहुत सारी ऐसी चीजे होती है wire sniffing के मादन से पहले जो telephone line से लोग बाते करते दुसमें भी काफी chance है कि उसका जो wire आया उनके घर में बाहर से बैटके जिदर से बाहर आया उसमें tap लगा दो dial tone मतलब receiver आप खुद लगा के सुनिया अगर उधर कोई call आई है तो बिलकुल कर सकते हैं उनके phone से आप कहीं पर भी call कर सकते हैं सब चीजे होती है man in the middle attack होता है जिसमें क्या होता है कि जब आप किसी website से को information ले रहे होते हो जैसे कि मालिया आपका एक PC है और यह मालिया Facebook से login कर रहा है तो man in the middle attack क्या होता है कि यहां से जब information इसके पास कुछ आ रही होती है यह request करता है तो बीच में ही कोई hacker attacker होता है वो अपने PC से इसको monitor या checking कर रहा होता है और जैसे इसको कुछ vulnerable information या कुछ ऐसी मिलती है वो तुरंत इसके packet को capture करके उसके attack कर देता है उसको misuse यह manipulate कर देता है So this is the man in the middle attack कि packet को बीच से ही hack कर लिया जाता है और replay attack भी कुछ इस तरीके से होता है जिसमें हमारी information bypass कर ली जाती है यह सब यह सब कुछ method है जो passive method है but active method में क्या होता है guessing आपके system को direct मैंने connect कर लिया अब मैं brute force कर रहा हूँ तो यह हमारा brute force method हो जाता है password guess करना या direct attack करना trojan वगेरा के माद्यम से trojan में क्या करते हैं वो spam बेशते हैं मतलब machine पर email के through बहुत सारे तरीके आगे अब बस दिखाने ही वाले हैं तो उसमें क्या होता है कि उसकी system की information और यह सब चीजें क्या होती है उस पर जैसे ही चली जाती है वो link पर click कर देता है या उसके system पर वो particular virus trend कर जाता है तो उसकी information बेजना start कर देता है पाइबेर होता है इस पाइबेर उसकी सारी information उठाकर आपके पास बेज देगा मतलब hacker attacker के पास बेज देता है तो यह सब attack होते कभ है जब आप miss leading content download करने की कोसिस करते हो मतलब एक तरीके का restricted content piracy pirated software piracy करने की कोसिस करते हो किसी adult website साइट पर विजिट करते हो इन सब जगहों पर यह सब problems जादा होती है की loggers वगेर का इस्तेमाल कर लेता है कभी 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 hacker attacker क्या करता है आपने मालिया कोई xyz कोई third party से cracked software आपने अपने system पर install किया उस समय क्या होगा कि आपने चले install तो कर लिया उसमें में भी कोई ऐसा package हो additional package के अंदर जिसके अंदर key logger हो और आपके system पर install होकर activate हो जाए आप जो भी वहाँ पर typing कर आपना username password किस website पर क्या username password है सब आपका वह भेशता रहेगा किसके पास hacker attacker के पास screen shot भेशता रहेगा आपके camera को access कर लेगा क्या करने सारा कर्म कांट पता चल जाएगा तो यह सब चीजें ध्यान देना चाहिए has injection facing attack होता है facing attack में सबसे ज़्यादा लोग इसके सिकार होते है website को समझ नहीं पाते हैं कि original website है या duplicate website है hacker attacker क्या करता है मालिया आप किसी server से information से facebook पर आप login करने के लिए google पर लिखते हो facebook.com okay hacker attacker क्या करता है facebook जैसी एक हूब हूँ हमसकल की website बनाएगा और अपने server से उसको host कर देगा और उसको SEO करके ऐसा optimize कर देगा कि google में सबसे top पर वो आ जाए है कभी तो आप जब यहां पर facebook की जगह है वो facebook.com नहीं होगा मालिया F-A-C-E-B-O-O-K .com ऐसे facebook होता है तो इसी में मालिया F-A-C-E-O मालिया की O तो पहचान में आ जाएगा C मालिया छोटा सा है यह एक और C लगा दिया और ऐसा domain आपको लगेगा कुछ ऐसा है यह URL यहां पर कुछ ऐसे XYZ बना कर चेंज कर दिया तो यह यह लाइब हम लोग करेंगे इसका भी प्रक्टिकल है सब कुछ का है पहले समस्व लोग अपच्छे से ओके तो फीसिंग अटैंग में क्या होता है किसी भी वेबसाइट का एक हुब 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 वेबसाइट बनाकर आप तक पहुंचाया जाता है चाहिए इमेल के माध्यम से चाहिए जो यूट्यूबर्स या सोचल मीडिया इंफ्लूएंसर्स होते हैं किसी प्रोड़क्ट के प्रमोशन के लिए बात करते हैं तो बहुत सारे इसी चीज़ाते हैं वैसे मेरे पास भी बहुत सारी इमेल हैं उनका पूरा पॉलिसी होता है, मतलब फालतू की चीज़े होती हैं, और अत्मन नहीं करता कभी यह सब चीज़े, और कभी भी किसी प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए उसके प्रो एंड कॉंसे समझना हैं, तो कभी मैंने नहीं किया, हमारे पास बहुत सारे मेल हैं, मतलब बलगबग में, जितना भी अभी तक मैंने इमेल कॉंटेक्ट दिया था, सभी को इकठा करके देखे, तो थाउजन्स आफ इमेल पड़े होंगे, जिसमें स्पांसर सिख के लिए, और ये सब चीज़े हैं, बट कभी नहीं करते क्योंकि उसके अंदर फीसिंग इन्फरमेश बनाकर यह जो भी है, प्रेकुलर किसी भी वेबसाइट जैसा, मेरे प्रटेकुलर जो पि.सी है, उसकेसी करके देख रहो कैसे कया ऐसाê जीज़े हैं, तो देफिनेटली हम लोग साह्ना चेक करेंगे, देखें क्या है, कैसे हैं, और ओफलाइन अटेक्स में क्या होता है कि प्री कम्प्यूटेड हैसे मतलब पहले से जो हैस कल्कुलेट करके रखा होता है वो आफ लाइन अटेक होता है जैसे वाइरलेस वकेरा में या कहीं पर भी ऐसा कुछ वाइफाई या कुछ भी ऐसा पैकेट या आपने ऑनलाइन कोई पासवर्ड लॉग इन करने की कोशिज कि यह कुछ भी ऐसे तो उसका जब पैकेट कैप्चर हो जाता है और उसके सिस्टम पर इस्टोर हो जाता है तो कुछ ऐसे कोड का पासवर्ड ओलेडी वो निकाल जाना है जैसे कि एक बार उसने एक्स वाई जेट का कोड निकाला कि अगर एक्स वाई जेट इसका पासवर्ड का मतलब है 123123749 यह पासवर्ड का इसका मतलब यह लिखा है तो यह अटोमेटिक कैलकुलेटेड वैली होती है तो इसको प्री कंप्यूटेड हैस के बारे में रखते है DNA information और यह सारी चीज़े हुते है rainbow table से यह सब चीजे निकाली जा सकती है तो पूरा का पूरा इनके अंदर क्या होता है पासवर्ड लिस्त होती है यह simple बहुत सकते हो कि एक password list होती है rainbow table और password list pre-computer toimzeugる बास पासवर्ड तो इसके अंदर जैसी आप value रखते हो बता देता है कि इसका मतलब यह होता है है ना तो अजली आपका password अगर छोटा है और आपने like 123456789 ऐसे कुछ दे रखा है यह digit से कम है तो बहुत आसानी से उसको computer हमारा क्या करता है calculate करके value निकाल देता है लेकिन password complicated है numerical alphabet alphabet numerical sign symbol सब लगाया गया प्लस 8-10 digit से ज्यादा है तो उसको calculate करने में computer बहुत ज्यादे time लगा सकता है और maybe तब तक आप session log off कर दो internet disconnect कर दो यह सब चीज़ है एक चीज़ और मैं आप बताऊंगा कभी भी आप अपने system को अपने mobile को internet चला कर मत चोड़ो जब जरूरत हो तो आप on कर लो अदर्वाइस उसको यह नहीं कि आपने on करके मत सो गए हो रख दिया ऐसा कुछ भी तो उसको off करके रखें तो यह सब चीज़े होती है यह सब system hacking के तरीके हैं यह सब मैं आप लोग को सिखा रहा हूं ताकि आप अपना secure कर पाए नॉन electronic attacks यहां पर आ जाता है social engineering attack आता है, solder surfing आता है, dumpster diving आता है यहां पर solder surfing एक ऐसा टेकनिक है जिसमें आप railway station पर बैट कर कुछ अपना account वगेरे चेक कर रहे हो या bus station में या आप अपना restaurant में, hotel में या किसी public traffic के पास जहां पे camera भी पीछे लगा और अपना password डाल रहे हो या कोई बंदा पीछे खड़ा है आप password डाल रहे हो आप किसी बस में बैठे हो यह सी VIP बस में नहीं पर महाँ पे camera उपर लगा है, सब कुछ चल रहा है और आप महाँ पे पना password टाइप कर रहे हो वाट इस आपका easily hack हो जाएगा, office के अंदर यह सब चीजे होती है तो camera वगरा लगा होता है, तो personal details को login करने से पहले अपने खंदे के भगल देखने की कोई है तो नहीं, मतलब खंदे के पास ही नहीं अगल बगल प्लस उपर नीचे चार तरफ देख लो, क्योंकि एक इनसान camera मतलब नजर रखता है जो इसकी आखे camera का काम करते है, एक camera होते है, यह सब चीजें होती है बहुत सबार hacker attacker या bus में लोग क्या करते हैं, ऐसे hidden camera लगा कर रखते हैं या बहुत सारे ऐसे लोगों को सिकार बनाने के लिए, बहुत सारे लोग बस में बैठते हैं, तो mobile निकाल के अपना time pass करने लगते हैं उनके details को record करने लगते हैं, क्या वो कर रहे हैं, क्या है, क्या नहीं, है ना तो मतलब यह सब चीज़ें होते हैं, definitely इन सब चीज़ें पर केर करना चाहिए, ऐसे ही social engineering होता है, मतलब की male female बनकर लोगों को बेवकूप बनाना, है ना और थोड़ी सी, उल्टी सीधी बाते हैं, यह सब चीज़ें बहुत सारे ऐसे तरीके होते हैं, जिसको social engineering के माध्यम से contact कर लिया जाता है, job portal पे, job निकाल कर, या facebook पर advertise करके, other social media platform पर advertisement डालके, सब चीज़ें को बेवकूप बना जाता है, कि सिर्फ और सिर्फ 299 में तीन ज चीज़ें होते हैं, तो advertisement के भी मतलब देखो, जितना legal तरीका, उसी के पीछे legal तरीका होता है, यह legal वाले नहीं काम करते हैं, legal वाले ऐसा काम करते हैं, typically as a good password content, अगर good password है, तो उसमें क्या होगा, case sensitive letters होगे, जैसे sign symbol के साथ at the rate, sign symbol dot, hashtag, यह सब सब होगा, है ना, तो मतलब तो वो secure password है, special characters numbers में होंगे, प्लस length जो होगा, password का minimum 8 digit का होगा, है ना, यह more than 8 digit का होगा, तो इससे क्या होगा, कि आपके password का, जो security algorithm है, या उसको decode करने का algorithm है, किसी भी software tool या process द्वारा, तो वो काफी long हो जाता है, और उस duration आपके system को काफी ज़्यादा chance है, बचाया जा सकता है, मेभी decode ना हो वो, या मेभी उसको decode करने हम time लगे, तब तक आपका internet login, log out हो जाए, session 1 हो जाए, कुछ भी, ऐसे सारी चीज़े होती है, ओके, तो यह सब चीज़े हो जाने के बाद active online attack, जिसमें brute force वगरा कर गे, किसी भी system को जबर जस्ती है, उसके password को तोड़ने के कोसिस करी जाती है, माली आपको मेरा email पता चल गया, आप उसमें बार-बार try कर रहे हो, जैसे कि मेरा email है, अभी मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, contact at the red, cqolive.com, अब इस पे आप try कर रहे हो, चलो देखते हैं, cqolive at the red, 123, चलो cqolive at the red, 321, यह, this is the live attack, और यह attempt हमारे server प वो पता चल जाता है, कि ऐसे कोई login करने की कोसिस कर रहा है, इस IP और इन सब चीज़ों से, तो बिल्कुल अगर monitoring team active है, तो hack attack से बचाया जा सकता है, dictionary attack हो जाता है, जिसमें, एक dictionary होती है, जिसके थ्रूँ आपके password को match कराया जाता है, किसी भी account के, और अगर वो match हो गया password, मतलब बिल्कुल simple password था, जो इंसान सोच सकता है easily, आपका इंसान जो सोच सकता है वही तो password देगा है, सोची नहीं सकता है, तो complex password की में बात कर रहा उसके आगे पीछे, या मतलब एक sign लगा दो कि उसके पहले मुझे has star कुछ ऐसे लगाता है, फिर बाद में ऐसे एक algorithm बना लो आप अपना इस तरीके से, और फिर उसको हर week, month, ऐसे कुछ चीजों पर बदलते रहो, ओके, ताकि अगर कोई काफी दिनों से track कर रहा है, जो ना कर पाया, rule based attack होता है, offline password attack होता है, और ये सब चीज़े rainbow table attack होता है, rainbow table attack में होता है, contents word list, rainbow table में क्या होता है, कि बहुत सारी word list, मतलब password list बनी होती है, उसकी dictionary होती है, उस file की और उसके through किसी भी system को, या किसी system, या किसी target के password को match करा आए जाता है, capture the hash password, कभी कभी क्या होत जो encrypted password होते हैं उनको capture किया जाता है और अपने password लिस्ट से उनके code को match करा जाता है कि इसका encryption match करो देखो इस जो encryption है कौन से password से match हो रहा है तो उनके साथ सुतरे password से अगर match हो गया डिक सेंबली में तो आपका system का password पता चल गया आपके website का Google का Gmail का whatever जो भी है आपका पता चल गय अगर किसी भी हैस वेल्यू का pre-configured उसका code decode करके रखा गया तो में भी उस तरीके का table match करा जा और आपका password उसमें से आ जाए तो हो जाएगा hack attack बहुत आसाने सा वायर स्निफिंग, man in the middle attack यह सब चीज़े होता आप देखो यहाँ पे man in the middle attack में एक user है कुछ data send कर रहा है क इसी server पर और यहाँ से कुछ receive कर रहा है और बीच में hacker attacker उसके activities को check कर रहा है मतलब उसके packet को capture करे पड़ा है, so यह activity होती man in the middle attack में, इसमें क्या होता है कि बहुत आसानी से यह user अगर कोई confidential information इसको भेज रहा है और यह इधर, यह हर एक information को hack नहीं करेगा, कि कुछ इसको मि इसा नहीं करेगा, इसको कुछ ऐसा सबूत नहीं मिलेगा, इसको information नहीं मिलेगी, जिसके तुरू आपको blackmail कर सके, आपको loss कर सके आपका, यह तो ऐसे password को लेकर वो कुछ नहीं करेगा, जिसमें आपका office का employee का data of birth रखा हो, ऐसे password को, मतलब ऐसे list को कुछ नहीं करेगा, य एक lab को farm करता हूँ और दिखाता हूँ यहाँ पर कैसे system के अंदर vulnerabilities और कोई भी machine को compromise करा जाता है, छोटा सा ही यहाँ पर lab को बहुत ही, मतलब की important यहाँ पर tool और यह सारी चीज़े होंगे, तो मैं यहाँ पर आप लोगों को बैयर दिखाता हूँ कि कैसे करना है, ओके, तो यहाँ पर फॉर्म किया था, आपने देखा था, कि थोड़ा सा machine delay हो गया था, एक्चली वो delay नहीं बिलकि हमाई जो machine है, वो crash हो चुकी थी, तो फिर से मुझे machine का setup करना पड़ा, बिलकुल यह new machine है, और मैं यहाँ पर इस पर काम कर रहा हूँ, एक्चली यहाँ पर हम योगों को थोड़ा बहुत idea तो दही दिया था, यहाँ पर एक machine on है, और इस machine का details कैसे आप find कर सकते हैं, IP वगरे कैसे find कर सकते हैं, और यह सब चीजे हैं, तो देखो अगर ports vulnerable होते हैं, आपके computer system के अंदर, जो भी मतलब की ports होता है, services होती है, IP address होता है, जब आप किसी को privately या publicly share करेंगे, तो definitely वह आपको harm तो मिलेगा ही मिलेगा, पहुंचेगा ही पहुंचेगा, दिक्कत होगी, okay, तो finally मैं यहाँ पर इस्तिमाल करने वाला हूँ, and map tool का, और map tool से आपको पूरा का पूरा detail मिल जाएगा, but before that, IW config और मैं check कर लो, हमारा Ethernet काम कर रहा है कि नहीं क कर रहा है, if config मैं check कर लो, मेरा adapter, या मेरा खुद का IP 184.147 है, okay, यह दो चीज़े हो जाने के बास, simple आपको क्या करना, यहाँ पर, root space-n, से आपको पता चल जागा, आपके gateway की IP और यह सब चीज़ है, and map space 192. यहाँ पर टाइप कर सकते हो, and map space 192.168.184.0 यहाँ पर कर दो, and enter करके देखो कि इस particular range में कोई details या IP अबेलेबल आइकें नहीं है, slash 24 लगा कर complete network को check कर सकते हैं, तो एक बार इसको proper तरीके से हम लोग check कर लेते हैं, and live host का पता कर लेते हैं, कि इस particular network में कितने live host है, और साइध मेरा जो neighbor है, उसका details मुझे यहाँ पर मिले, यहाँ पर मैंने एक Linux machine का terminal on कर दिया, Linux machine basically पूरी की पूरी यह है, और मैं इसका username, password देखूंगा, इसके desktop के अंदर जाकर, कुछ changes करने की कोशिज करूंगा, let's try to do this particular lab, और यहाँ पर हमें एक detail मिल जाती है, जिसमें 192168184024, जब complete network scan करते हैं तो, और complete network scan में हमें 146 IP मिल जाते हैं, जिसके अंदर इतने सारे port हैं, तो definitely एक ही machine on है, नहीं तो यहाँ पर सारी details की मिल जाती हैं, और हम लोग पता कर लेते, 147 अभी मैंने चेक कर लिया मेरा IP है, टू हमारा root space hyphen से मैंने बताया दया कि यह हमारा gateway की IP है, तो बस यही हमारा target है, अगर इस particular IP को copy मैं कल लेता हूँ, यहाँ पर अगर मैं लिखूँ, sudo space and map space hyphen, capital O, और जो भी IP मैंने लिया उसको copy करूँ और enter कर दूँ, तो यह मुझे बता देगा कि जो भी मतलब हमारा current operating system है, ओके यह क्या कहे रहा है, respect the privacy of others, think before you type, with great power comes great responsibility, password और यह, वाँ, अच्छा एन map, तो मुझे यहाँ पर लिखना है, nmap space capital O, और जो भी मैंने copy किया उसको enter कर दिया, root की privilege यह माँग रहा है, तो मैं यहाँ पर लिख दूँँगा, sudo and enter कर दूँगा, and अब यह हमें scan करके देगा, यह कौन सा operating system इस्तिमाल किया जारा, उसका version क्या है, तो exactly थोड़ा से यहाँ पर हम लोगो कोवेंट करना है, अब देखना है कि क्या details यहाँ पर हमें provide होती है, यहाँ पर हमें मिल गया कि इसके अंदर जो running operating system है, Linux है, इसका kernel 2.6 है, Linux OS details मुझे मिल गया, और ठीक है, अब Linux का है, तो हम लोग यहाँ पर कुछ commands फॉलो करेंगे, मैं पूरा का पूरा terminal यहाँ पर clear कर देता हूँ, and sudo space-i से आप यहाँ पर enter कर दीजिए, और privilege आप escalate करके मतलब कि अपने root की privilege पर आजाए, और यहाँ पर आपको लिखना है, and map space, या simple, msf console के अंदर आप आजा और enter करो, आपका यहाँ पर टूल रन होगा, तो उसको हम लोग open कर लेते हैं, थोड़ा से यहाँ पर wait करना है, ओके, तो msf console लास्ट टाइम भी जब मैंने run किया था, तो issue आया था, हाँ भी भी लग रहा है कुछ issue ही चलने माला है, actually बहुत ज़्यादा इस वीडियो को shoot करने में मुझे time और editing और हर चीज में मुझे देना पड़ेगा इनो, चलिए at least यहाँ पर start हो गया है, और first time इस machine पर काम हो रहा है, तो मुझे हर एक चीज को proper तरीके से कुदी manage करना है, अपडेट बगर मैंने अभी नहीं किया हुआ है, तो बट कोई नहीं अपडेट जो भी चीज अप्लिकेशन को होगा, मैं उसी specific application को अपडेट करूँगा, क्योंकि नए अपडेट में बहुत सारा time लग जाता है, और मुझे वीडियो को जल्दी से जल्दी आप लोगों को प्रोवाइट करना है, मैं यहाँ पर लिखूंगा, और जब मैंने यह command type किया था तो आप लोग देखो, exactly मुझे क्या information मिली थी, जब मैंने यहाँ पर type किया था, sudo space-n से, तो मुझे कुछ information यहाँ पर मिली थी, like nmap space-o space और यह capital O जब मैंने टाइप किया था, और जब मैंने यहाँ पर अपना IP address दे दिया था, और इससे पहले sudo मैंने लिखा था, अब ध्यान से देखना मैं यहाँ पर क्या चीज़ करने वाला हूँ, और जब सी मैंने password दिया, यह मुझे scan करके जो data देगा उसके अंदर से, मुझे इसका port पता करना है कि कौन से port के थुर मुझे अंदर जाए, तो कोई भी बहुत सारी services यहाँ पर होती है, turn on होती है, कोई भी एक port को जिसके तुरू आपको मतलब penetration करने आता हो, चीज़े पता हो, कर सकते हैं, तो सबसे starting 21 port है, हम FTP port इसी को open कर लेते हैं, इसी को check करते हैं, 21 port जो है यहाँ पर, और इसी पर हम लोग काम करते हैं, और यहाँ पर देखो OS detect करी दिया था, और 21 number port है, सर्विस का नाम है FTP, ओके, तो ठीक है, अब मैं इसको side में करता हूँ, इधर कहीं, और यहाँ पर आगे हम अपने, MSF console वाले window पर, और इसको हम क्या करते हैं, यहाँ से थोड़ा सा zoom कर लेते हैं, so let's try, कि कैसे इसके आगे perform करना, यहाँ पर लिखना आपको, search, VSFTPD, VSFTPD, और आप यहाँ पर enter करिए, देखिए, यह search करके आपको दिखाए, VSFTPD का version, कि यहाँ पर version 2.3.4 से related, इसके पास कुछ exploit code पड़ा हुआ है, जिसको यह इस्तिमाल करने के लिए बोल रहे, तो ठीक है, मुझे यह पूरा का पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक, backdoor तक जो दिया हुआ है, मैं यहाँ से क्या कर सकता हूँ, इसको copy कर सकता हूँ, यह जो VSFTPD, backdoor यह है, ठीक है, इतना मैंने copy कर लिया, यहाँ पर उसके बाद क्या करना है, use, exploit, और यह जो exploit से लेके यहाँ तक, आपका option है, backdoor तक, आप यहाँ पर copy paste कर दीजिए, तो मैं exploit भी नहीं लिखता हूँ, मैंने copy paste कर दिया, और enter कर दिया, use exploit करने के बाद, मैं इस backdoor के अंदर आ गया, और simple, मुझे क्या करना है, अपना target set, आपको बहुत सारा तरीका मैंने बता है, and then target IP, तो जो मेरा target IP है, आपको run करना है, run करने के बाद जैसे आप enter करेंगे, attack यहाँ पर start कर देगा, please specify the password, और ऐसा कुछ यह कर रहा है, तो exploit completed, but no session was created, यहाँ पर कोई session नहीं create हुआ, exploit तो run हो गया था, but no issue, एक बाद फिर से run करते हैं, और देखते हैं, यह क्या करता है, UID और यह सब चीज़े सर्च कर रहा, found shell, ठीक है, एक session open हो गया, जरूरी नहीं है, एक बार में ही आपको session मिल जा, but you should try one more time, or another more time, तो कहीं न कहीं आपको option मिल जाएगा, अब session हमारा one open हो गया, अब access हो गया, आप कहोगी कि मैं तो इस machine पर गया भी नहीं, कुछ नहीं किया, कैसे ही हो गया, so let's see, अगर मैं यहाँ पर लिखूँ shell, sorry, shell यहाँ पर open हो गया, अगर मैं लिखता हूँ यहाँ यहाँ पर LS, तो LS से यह देखो, यह उस machine की details दिखा रहा है, मतलब दूसरे वाली machine की details, और आगे मैं दिखाऊँ इसके अंदर, if config enter, यह देखो 146 उस computer की IP है, और अगर मैं यहाँ पर, ls space slash root, यह ls space slash, home के अंदर मैं चेक करूँ, home के अंदर, तो यह home के अंदर क्या-क्या यह चीज दिखा देगा, ओके, तो यहाँ पर एक MSF admin करके user है, ठीक है, अगर मैं ls space slash, MSF admin slash, इसका कोई desktop होगा, desk top desktop, enter, तो ठीक है, नहीं है desktop, ls space slash, home slash, MSF admin, और इसके अंदर क्या है, slash लगा कर आप जेक कर लें, तो इसके अंदर केके और वल्नरबल नाम का, कुछ, टेरेक्टरीज पड़ी हुई है, अगर आप mkdir space slash, यहाँ पे लिखिए MSF admin, और उसका, just enter करिए, और इसके अंदर ही बना दीजिए, just, यह directly आप root के अंदर बना दीजिए, hello, this is, hello this is नाम से एक डेरेक्टरी आपने बना दिया, ठीक, आप आजाओ अपने दूशे मशीन पर, यहाँ पे login करो, तो मैं इसका जो भी user name है, और जो भी password है, इसको मैंने login किया, ls slash के अंदर मैं check करता हूँ, तो hello this is, आप देखो, यहाँ पे पूरा दिखा रहा है, I think आपको visual होगा यहाँ पे, कर मैं mouse pointer दिखाँ, तो hello this is, यह सब दिखा रहा होगे, तो easily मुझे यहाँ पे पता चल गया, अगर मैं यहाँ पे दिखाँ, if config, hit enter, so this is my IP details, 146 और यह सब चीज़ है, तो इस तरीके से, आप किशी भी machine का penetration lab कर सकते हैं, अगर IP पता चल जाती है, कोई port open है, तो उसके लिए different different types के, आपके काली Linux के अंदर, मतलब MSF console के अंदर, आप payload बना सकते हो, exploit बना सकते हो, सब चीज़ें कर सकते हो, और कुछ भी है, अगर आप यहाँ से उसका root permission, या root privilege लेना चाहते हैं, वो भी कर सकते हैं, किसी भी user का password, जैसे कि pass wd space, MSF control, अगर ऐसा कुछ करके, आप change करना चाहें कर सकते हैं, definitely कर सकते हैं, नया user बना सकते हैं, user add space, शेस नाम से एक user बना दिया, है ना, user exist, already exist है, तो यह कह रहा कि user already exist है, दूसरा बना सकते हो, तो definitely, आपने देख लिया ना, कितना असानी से, इस पे password और यह सब चीज़ें, create करी जा सकते हैं, तो simple बस, इस वीडियो में, इतना ही lab था, बाकी आगे हम लोग देखते हैं, इसके आगे कैसे, आगे की चीज़ों को हमें समझना है, सीखना है, और फिर perform करना है, तो अभी जो method मैंने आप लोगों को दिखाया, इस method, hacker can use to hack your Linux machine easily, इस method के भी आप पर हम यही recommend करेंगे, कि there is no need to, मतलब कि send or tell any details to anyone, कभी मैं नहीं कहूंगा, कि आप अपनी information, अपनी details, अपनी private IP, public IP, किसी भी बंदे को share करो, because this is the most confidential information for your machine, if you want to protect this information from hacker, keep using your machine with local user account, तो मतलब अपने local user account से तो आप कर सकते हो, बट हमेशा याद रखो कि local user account is not only responsible to hack this particular machine, आपके port बंद होने चाहिए थे सब चीज़े, अगर port बंद होता तो में भी hacker try करता another things, तो यह सब चीज़े होती है, so you can learn this particular step to protect your information, your company information and everything, okay, now next thing, if there is no need of any administrator account, so do not enable admin accounts, इस information को protect करना है, तो यही पर मैं पहले भी बताया, यहाँ पर बता रहा हूं कि अपने administrator account को disable करके रखें, और जो भी extra services उसको बंद करके रखें, services बंद करने के लिए बहुत सारे Linux के अंदर जैसे है, तो system CTL बगरे से हो जाता है और Windows बगरे के अंदर है, तो port बगरे ब्लॉकिंग होती है, इस अब चीज़ें आपको थोड़ा सीखना पड़ेगा, तो एक वाइरस नाम का यहाँ पर मैं चैप्टर आप लोगों के साथ डिसकस कर रहा हूं वाइरस हम सब लोगों को पता है कि वाइरस एक ऐसा प्रोग्राम होता है, यह एक ऐसा smart tool होता है जिसके through hacker attacker हमारे system के अंदर entry ले ले लेता है और उसके बाद हमारे system को जैसा चहले जैसा वो काम करा सकता है, actually hacker द्वारा design किया हुआ है नहीं बल्कि बोलेंगे कि smart programmer द्वारा design किया हुआ कुछ किया हुआ कोई program होता है, अब मैं आपको एक छोटा सा इसका example देता हूँ, आप facebook यूज करते हो, instagram यूज करते हो, youtube यूज करते हो, यह application है, इनको कही न कही run कराया जा रहा है, आप अपने system पर जो काम करते हो, यह सारी details उन पर जाकर save होती है, तो same ऐसे ही यह जो virus applications होते हैं, यह सब चीज है, जो pirated आप download करते हैं, अगर बहुत सारे लोग करते हैं और यह सब चीज है, जिसने body को virus problem होती है, तो फिर antibiotic और दुनियादारी चलती है, तो वैसे ही machine को भी penetrate करना पड़ेगा, यहाँ पर फाइल बंग मतलब destroy हो, तो recover का एक ही तरीका कि आपके पास backup हो, बट जिसके पास date सारी machine है नहीं है, वो hacker attacker द्वारा, यूज किया जा सकता है, तो यह है, एक तरीके का code है, if this replication succeeds, the affected area are the set to be infected with a computer virus, a metaphor derived from biological virus, so types of malware, यहाँ भी यह कह रहा है कि जो हमारे viruses होते हैं न, एक तरीके का जैसे हमारी body के नुक्षान के लिए viruses होते हैं, वैसे इसके अंदर भी होते हैं, तो कुछ ऐसे tool जो hacker attacker या कुछ ऐसे programmer दोरा बनाया जाता है, किसी की information को चुराने के लिए, वैजा virus बोल दिया जाता है, और वो हमारे system की files को, maybe replicate करना, start कर देता है, maybe delete करना, start कर देता है, एक file का junk file या उसका multiple of file मतलब भर देता है, कभी-कभी addware दिखाने लगता है, जिस पर बोलता है कि यहाँ click करो, यह जीतो, वो जीतो, ऐसे कुछ दिखानी लगती है, एंड, कुछ ऐसे virus होते हैं, जो आपके, जो भी keys वगरा type करते हैं, अपने keyboard पर, एक-एक key की monitoring करके, वो अपने owner को पहुचाते रहते हैं, spywares होते हैं, जो भी आप यहाँ पे काम करते हैं, उसका particular screenshot आपके camera को hack कर लेते हैं, और फिर वो owner को पहुचाते रहते हैं, So this is the process of virus attack, यह सब मतलब यह जो process है, यह virus attack का process हो सकता है, इसमें trojan hearts आता है, backdoor आता है, root kit आता है, ransomware आता है, addware आता है, virus आता है, virus तो virus ही होता है, Worms होते हैं, spyware होते हैं, botnet होते हैं, cryptors होते हैं, यह सब चीज़ों होते हैं, अब सबसे बढ़ियां यहाँ पी है कि अगर हम इन viruses को, जैसे एक doctor क्या करता है, जब किसी virus के बारे में, disease के बारे में study करता है, तो किस virus से उसको problem होती है, उस virus का तोड़ क्या है, तो अगर आ मैं पूरी details आप लोगों को बता दे रहा हूं कि कैसे क्या करना होता है, okay, सबसे पहले, what is malware virus, तो malware virus क्या होता है, malware is an software intentionally designed to cause damage to a computer, server, client or computer network, actually इसको design किया जाता है, server या computer को damage करने के लिए, और by contrast, software that causes unintentional harm due to some deficiencies typically decreased, sorry, described as a software bug, एक तरीके का यह software bug के थुरू, या मतलब आपके system के अंदर जो malware होता है या आपके system के hardware से लेकर, मतलब आपके जो applications होते हैं, उसको plus आपके जो files होते हैं, उनको सब चीज़ों को damage करने के लिए होता है, intentionally इसका जो भी purpose होता है, यही है कि हाँ यह आपके system क file, applications, hardware इन सब लोगों को नुकसान पहुचाता है, बग जब भी आपके system के अंदर आ जाता है, तो malware entry कर लेगा, बहुत असानी से, तो सबसे बेटर है कि अपने system को up to date रखें, अपने system को basic तरीके से किसी ना किसी antivirus से protected रखें, और हमें साइज scan करते रहें, और चेक करें, external drive अगरे ना लगा, internet पर कोई ऐसी website पर search ना करें, जो की insecure है, SSL certified नहीं है, ये सब चीजें थोड़ा सा check करें, okay, what is warm in virus, तो warm in virus क्या होता है, इसको हम लोग describe करेंगे, but before that, मैं थोड़ा सा यहाँ पे लूँँगा, break और मिलते हैं, बस, आप लोगों को break नहीं, मैं तो थो Worms क्या होते हैं, तो Worms is a stand-alone malware computer program that replicate itself in harder to spread to other computers, simple malware जो होता है, ये हमारे, एक मिनट, हमारे computer पर, मतलब की एक computer से दूसरे computer पर क्या होता है, replicate करता है, it often uses a computer network to spread itself, ये क्या करता है, ये क्या करता है, कि एक तरीके का network के अंदर किसी भी मतलब particular एक network के computer को target करता है, फिर उससे scan करके दूसरे computer पर ऐसे पूरा कपूरा spread कर देता है, तो इस तरीके का जो virus होता है, वो Worms होता है, आगे अगर Trojan horse की बात करें, तो Trojan horse is a type of malicious code or software that look legitimate but can took control of your computer, okay, so you can take control of your computer, a Trojan is designed to damage, disrupt, still are in general inflict some other harmful action on your data network, एक तरीके का ये मतलब की कोई भी मतलब जो legitimate applications होते हैं लगता वैसे ही है, बड़ जब आप install करते हैं तो आपके system के अंदर access ले लेता है, और उसका पूरा control अपने owner को send करता है, तो ये सब चीज़ें होती है, Trojan horse के चीज़ें ऐसे काम करता है, backdoor सबसे खतरनाक virus होता है, backdoor के तुरू क्या होता है, कि एक malicious बहुत ही harmful प्रोग्राम होता है, और ये आपके system के authentication जो security label पे आप username, password या website के अंदर कुछ ऐसा करते हैं, तो उसका पूरा का पूरा ये क्या करता है, accession अपने owner को send करता है, result is remote access is granted to resource within an application, एक application के भियाप पर complete remote access आपके computer का कहीं हो और ये दे देता है, तो इस label पर ये backdoor होता है, root kit का, अगर हम लोग यहाँ पर बात करें, तो root के teaser term, applied to type of malware, ये भी एक तरीके का malware है, और ये हमारे PC को, मतलब की, जो हमारा PC का access लेकर allow कर देता है, एक attacker को, उसके अंदर मतलब की, जो भी आप, जैसे माल लिया की कोई online, आपने कोई application डाउनलोड किया, और उसके अंदर malware है, या एक तरीके का, root की truck का हुआ hacker attacker ने बना कर, आपको एक लगता है, कि ये genuine है, या कुछ भी ऐसे, कहीं से भी आप डाउनलोड करते हैं, जब third parties applications, तो, जैसे आप उसको install करते हो, उसका एक control, वो अपने owner को send करता है, तो simple इस तरीके से ये काम करता है, किसी भी third party tune पर trust ना करें, और नहीं तो आपके system का remote access लेकर, या आपके, जो भी attacker hacker है, उनको provide कर देगा, सबसे बड़ा attack हमारा होता है ransomware attack, actually ransomware attack का, आप लोगों को, मैं details बता हूँ, तो काफी, इसको मैंने दो-दो-तीन दिन बार face किया हुआ है, ransomware attack क्या होता है, कि आपके computer पर एक ऐसा program डाल दिया जाता है, आपके system की जितनी भी information होती है, जितनी files होती है, या photos, videos, application, सब कुछ encrypt हो जाता है, और आपके desktop पर एक application, मतलब हर एक folder के अंदर एक notepad होता है, और उस notepad को बस आप open कर सकते हो, उस notepad में क्या होता है, कि आपका लिखा होता है, कि you can pay this particular amount, मतलब की 70,000, 80,000 रूपए आपको pay करना होता है, और फिर बोलता है कि link वही द करता है कोई, तो वैसे कभी pay करने की ज़रूरत नहीं है, उसके आगे भी ये लोग स्कायम करते रहेंगे, तो अगर कोई confidential information नहीं है, ये सब चीजे नहीं है, तो definitely उसको फटा-फट क्या कर दो, remove कर दो, okay, पूरा का पूरा computer system format मारो, और उसके आगे फिर अपना क्या कर दो delete करके दूसरा always डाल दो, कोई दिक्कत नहीं होती है, ये सारी चीजें, ओके, फिर अगर हम लोग आगे बात करें, ransomware के लावा, addware, addware में क्या होता है, कि जब आप कोई application इंस्टॉल करते हैं, तो उससे में add दिखता है, ओके, या कोई website browse करते हैं, तो उससे में add दिखता ह कभी-कभी ऐसी websites होती हैं, जो कि click करने के लिए आपको force करती हैं, या आप mobile में जब कुछ scan करते हो, मतलब access करते हो, कुछ डूटते-डूटते, कोई spam website पर आप पहुंचगे, तो वहाँ पर force कराता है, जो programmer hacker attacker होता है, कि ऐसा click करेंगे जानने के लिए, मतलब आप जिस base प पर आने के लिए, वो क्या करता हो, उसके अंदर dedicated कुछ ऐसा आपको add दिखाता हो, जिससे आप attract हो जाए, और उस particular link या application को download करें, click करें, और फिर आप hack कर लिए जाए, ऐसा भी होता है, spyware एक ऐसा tool होता है, जो आपके system को, आपके system का access लेकर या आपके system की details को, अपने hacker क as a send करता रहता है, organization की details और ये सारी चीज़े, एक तरीके का पूरा का पूरा, ये इस तरीके से काम करता है, botnet एक तरीके का attack है, जिसमें एक computer as a bot की तरह काम करता है, वो दूसरे, तीसरे, चोथे, पसवे से धेर सारे computers as a bot मिलकर, किसी भी particular target पर, ज्यादा से ज्यादा traffic send कर ये होता है, जिससे क्या होता है, डिवाइट, डिवाइसे जो होती है, वो एक तरीके का disturb हो जाती है, प्रापर तरीके से काम नहीं करती है, इसको distributed denial of service या denial of service के अंतरगर समझा जाता है, और ये spam अगेरा काफी ज़्यादा किया जाता है, इसके तरू मतलब ऐसा तो नहीं ह हमें भी damage भी हो सकता है, बहुत सारे data भी harmful, इस तरीके से कुछ हो सकता है, तो ये सब चीज़े होती है, इसके बाद cryptors होता है, ये हमारे system की जो important files होती है, हमारे जो data होते हैं, उनको encrypt कर देता है, और इस तरीके से manipulate करता है hacker attacker, पैसे की demand करता है, फिर हमें ये सब चीज़ कुछ ऐसे tool के बारे में समझते हैं, जो कि काफी important हमें समझना कि these are the tools which is beneficial to secure our system, infra organization, company data, whatever जो भी है, तो अगर सबसे पहले तो instant messenger, अगर आप use करते हैं कोई भी, company का portal आप use कर रहे हैं, कोई ऐसा वहाँ पे, मालिया की कोई company है, जो support दे रही है, online customer support दे रही है, ऐसा कुछ भ हो जाते हैं, और बोलते हैं कि विया, आपका ये service काम नहीं कर रहा है, ये वो सारी चीजा बहुत दो ठीक है, देखें, ये वो link बेजो, बहुत सारी चीजा, वो अपना link वहाँ पे send करके आपसे ऐसा काम कर लेता है, तो बहुत ज्यादा बारी की से समझने की जरूरत है, क इमेज़ लिखकर message कर दे, या particular college images डाल कर message कर दे, कि hi friends, ऐसे लिखे hi friends, do you recognize me, ऐसे कुछ भी हो, कि यार हम लोग बच्पन के दोस्त हैं, you can click on this link and मुझे पैचानो, इसमें से कौन, तुम हो, कौन हम है, तो definitely बंदा click करके चला जा, बहुत सारे ऐसे तरीके हैं, जिनका इस् chatbot open होकर आजाता है, कभी उसके through spam कर लिया जाता है, या कभी आप किसी website पर visit करते हो, वहाँ पे भी automatic chatbot open हो जाता है, तो ऐसे chatbot से भी हमें careful होना चाहिए, removal devices अगर हम इस्तिमाल करते हैं, तो भी viruses आने के chance हैं, and उसके through अगर कोई application share करते हैं, तो में भी एक के computer में particular कोई virus हो तो दूसरे के computer पर हो जाया, तो यह सारी चीजें होती है, attachment अगर हम लोग किसी भी तरीके से, offline हो, online हो, किसी email से आप download करते हो, किसी भी तरीके से, I never recommend to download any third party applications from any website, या there is no need to click on any attachment, जब भी आपको email receive करते हो, तो ऐसा नहीं है कि आप हमेसा click करके check करते रहो, तो अगर दे आने वाले ने किया है, then you can click on that particular link, वो safe हो सकता आपके लिए, but unknown का ऐसा कुछ हाता है, यह सब चीजे, but जो business करते हैं, जिनके unknown clients बनते हैं, उनका communication देखना होता है, तो उनके लिए बड़े problem होती है, जैसे YouTubers या जो भी social media पर थोड़ा सा traffic होता है, यह सब चीजे, तो already मैंने इस पर एक बाद बताया था आप लोगों को, जिसमें क्या होता है कि जब लोगों को mail किया जाता है कि sponsorship के लिए यह product review करो, और तुमें यह free में दे रहा है, यह सब चीजे, तो उसमें भी बहुत जादा scan होने का chance होता है, तो इस पर भी नहीं करें, browse and email software, एक email software कैसे browse किया जाता है, मतलब और किसी भी तरीके को, या email applications वगएरा, जो भी है, trusted applications डाउनलोड करें, use करें, email करते समय, browse करते समय, इन सब चीजों पर security रखें, net bios या network sharing वगएरा, अपना disable रखेंगर कोई ज़रूरत है, fake programs या third party program से दूर रहें, untrusted sites से दूर रहें, freeware software से दूर रहें piracy जादा नहीं करने की ज़रूरत है, अगर आपने किसी भी तरीके का एक भी application अपने computer system पे डाल दिया, तो बाकी के सारे trusted application को भी वो infect कर देगा, और आपकी information को hacker attacker तक पहुचाएगा, तो मैं तो recommend करूँगा, कभी इस तरीके का काम ना करें, third party software like cranked software को कभी use करने की ज़र Windows अभी free है, आप बिल्कुल उसका मतलब की एक limited edition जो होता है, उसका officially download करें, उसको use करें, update भी मिलता है, यह सब चीज है, बट हाँ, कुछ restrictions रहती है, आपका activate your windows ऐसे option आता है, बट उससे कोई भी परिशान होने की ज़रूरत नहीं है, Microsoft बोलता है, या उसने दे रखा है, य आप यूज करो, वहाँ पे icons दिखाएगा, तो क्या फरक पड़ता है, हमें तो एक अच्छा operating system मिला ना, हम बले ही थोड़ा bitlocker नहीं यूज कर पाएंगे, या कुछ और inbuilt advanced services नहीं यूज कर पाएंगे, बट कोई ज़रूरत नहीं है, at least आप official तो यूज कर रहे हो, searching free books, PDF file and download, it in your PC, mobile, हम लोग क्या होते हैं, जब स्टार्टिंग में आ जाते है, ethical hacking new book, ethical hacking free book, ये सब चीजे, कुछ भी free नहीं होता, इतना याद रखो, कुछ भी free नहीं होता, even then, आप कोई भी काम करते हो, तो सोचो कि हर बंदा अपने earning के लिए, और इन सब चीजों के लिए काम क इतना late night और ये सब चीजे कर रहा हो, तो कहीं न कहीं एक purpose है कि ठीक है, आप लोग देखेंगे, share करेंगे, like करेंगे, तो मुझे कहीं न कहीं कुछ earning मिलेगी, ठीक है, इसके लिए चाहे मुझे 10 दिन मेहनत करनी पड़ी हो, 15 दिन मेहनत करनी पड़ी हो, ये सब चीजे, व में चीजों को मिलाना, हर चीजों बहुत complicated है, अभी तो देखते हैं क्या है, ये, तो कोई भी काम के पीछे purpose होता है, तो activator वगएरा कभी use मत करें, searching free books वगएरा ना देखें, using public place के internet को ना इस्तेमाल करें, ये सब चीजे, technique used to distribute malware, black hat search engine optimization, अब ये black, मतलब की एक तरीके का black black hat search engine optimization, BSEO क्या होता है, हम लोगों को पता है कि एक तरीका का किसी भी product ये website को, ये page को spam तरीके से promote किया जाता है, जैसे कि उसके अंदर एक तरीके का, मतलब की same color का link यूज करके, या किसी विमालिया के भी आप यहाँ पे page देख रहे हो, किसी website पर visit कर रहे हो, कभी-कभी आप नहीं देखा होगा, कि website पर आप visit तो कर गए www.ethna.com और जस्त नीचे कुछ नहीं दिख रहे हो, बट click आप जैसे ही mouse रखते हो, कुछ click हो जाता है, आपको नहीं पता, वहाँ तो कोई option भी नहीं था, बट click हो जाता है, so be careful about these all websites, क्योंकि ये एक तरीके का, एक बहुत नहीं मतलब चालाकी से बनाया हुआ web page होता है, optimize करा हुआ page होता है, जो user को जैसे कि आप लिखते हो, free networking book, okay, तो वो सबसे पहले में भी hacker attacker ने इतना smart ये लोग programming करते हैं, CEO करते हैं, कि इनका page सबसे पहले आता है, और फिर वहाँ पे आप फस जाते हैं, तो ये गलत तरीके जैसे किसी भी product को promote करके, किसी भी user को problem create करना, उसको नुक्षान पहुचाना, ये सब चीज़ें आती हैं, ब्लैक अटेश चीव में, social engineering या click jacking, social engineering वगारे भी काफी जादा powerful ऐसा tool है, जैसे कि आप मैसे बहुत सारे लोग या हम लोग क्या करते हैं, कि बहुत सारे इसे inbuilt game गेम और यूज़ करने लगते हैं, माले फेस्बुक चला रहे उसके अंदर game third parties install कर लिया, बहुत सारे ग्रुप में मिलकर खेल रहे हैं, and मैं किसी भी particular game का नाम नहीं लूगा यहाँ पे, और ये सारी चीज़ें, बढ़ हाँ, कभी भी अगर लगता है कि ये free में 4 लोग ख discount और ये सब चीज़ें और इसमें earning कर सकते हैं, क्या मतलब होता है, कितनी earning कोई कर लेता है ये सब चीज़ें, एक तरीके का ये भी black hat SCU का ही part है, और कभी भी आपको लगता है कि इसमें कोई information हमारी नहीं जा रही, बट समझो कि बहुत सारी details वहाँ पे उसके server पर आपकी save होती है, आपकी email, mobile number, contact, detail, photos, बहुत सारी चीज़े access हो सकती है, आपको नहीं पता, किसी वी application के पीछे क्या क्या आपके system का access लिया जा रहा है, तो नहीं पता, तो बिलकुल वो सब चीज़ें वहाँ पे save करके, वो sell करी जाती है, market में data बिकता है, करोडों, लाखों, clone sites बना कर use करी जाती है, spam email करके promotional apps वगरा, promotional app इतना खतरनात जरीया है आज के समय पे, और आख बंद करके, ऐसे influencers को लोग follow हुई कर लेते हैं, कि यहाँ पे जाए और 60 बाजी करें, दुनियादारी करें, application डाउनलोड करें, 100 रुपए का coupon मिलेगा, तुमारे 150, 20, 10, 20 information बिग जारी है, और क्या हो रहा है, exactly पता करें, और उसके पीछे क्या reason है, कौन जेनवीन है, कौन नहीं है, ऐसा नहीं मार्केट में सभी लोग corrupt है, और सब चीज़े बठा, अगर 10 लोग सही है, तो उसमें से 10 लोग corrupt भी है, तो हमें सही को पहचानने आना चाहिए, उनके website and details को पता करो, देखो, trusted उनके applications है की नहीं है, उनका review क्या है, whatever जो भी है, और कोई भी अगर application game या ऐसा कुछ आप काम भी कर रहें, तो ऐसे mobile या एक device पर करो, अगर आप इतना, मतलब interested है सब चीज़े करने के लिए, तो ऐसा device ले लो, जिसमें आपकी कोई personal detail ना हो, okay, आ कुछ नहीं कर सकता, यह सब चीज़े है, now topic number 7, हम लोग start करते है, packet sniffing, okay, अभी मैं virus या backdoor एक create करके आपको दिखाऊंगा की कैसे उस पर काम करना होता है, कैसे वो perform करता है, सारी चीज़े, but before that, we should know about sniffing, sniffing भी काफी अच्छा topic है, sniffing मतलब, जब एक computer से, दूसरे computer पर आप information सेंड कर रहे होते हैं, उसी समय बीच में आपके packet को capture कर लिया जाता है, hacker attacker दोरा, इसको बुला जाता है sniffing process, जैसे यहाँ पे देखो एक user है, यहाँ पे, और इसने कोई user 2 को information सेंड किया, और यहाँ पे जो packet जा रहा है, इसको hacker attacker क्या करते यहाँ से sniff कर लेता है, capture कर लेता है, यह authenticity, मतलब यह जो capture करने का process है, यह बहुत easy होता है, wireless के penetration में मैं बताऊंगा कि कैसे होता है, तो थोड़ा सा, मैंने क्या कहाता, लगबग मैं मुझे यह देखता हूँ कितनी देर की video बनती है, फिर मैं एक दूसरी video भी इस पर shoot जिसके अंदर जो भी चीजे मैं आप बोल ला हूँ, वो सब कर सकूँ या तो फिर इसमें आपको already करके दिखाए जाएंगे, तो sniffing is a process of monitoring and capturing all packets passing through a given network using sniffing tools, मतलब एक sniffing tools या कुछ ऐसे technique का इस्तेमाल कर रखा कर attacker, दोनों के बीच के transaction में क्या चीजें आ रही है, क्या जा र सब की money demand या उसको blackmail करना start कर देता है, यह सब चीजें होती है, तो यह बहुत ही precious information है, या important information है इन सब चीजों पर अगर गौर करेंगे तो कुछ नहीं होगा, अब यहां पर mode of sniffing जो है, प्रॉमिशियस है और एक आपका decode information है, a sniffer turns the NIC of a system to the promicious mode, so that it listens all the data transmitted on its segment, मतलब की एक तरीके का, अपने network को या अपने NIC card को पूरा का पूरा as a identify करा देता है उसके network के अंदर as a host है, और फिर वहां पे जो भी packet लेंदेन होता है, तो मतलब जो user होता है, जो computer होता है, एक से दूसरे को जब भेजता है लगता है यही वाला है, तो वो दोनों को receive हो जाता है, इसको क्या पता है, कि यह दूसरा है, या नि घर में घुच्चा कुछ भी चोरी पूरी करके कईदे ठीक हम बाई बाई साम तक आते हैं, जारे मार्केट पता चले तारा हम से चोरी करके निकल गया, है ना, तो बहुत सारी चीज होता है, ऐसे ही hacker attacker अपने NIC card की details as per your information change कर द देता है, and then attack करने की causes करता है, तो यह सब चीज़ें होती है, decode information, असनिफर can constantly monitor all the traffic to a computer through NIC, by decoding the information encapsulated in the data packet, कि नहीं का मतलब, जो भी या packet एक से दूसरे percent कर रहो, continuously वो monitor करता है, capture करता है, देखता है, कुछ तो valuable मुझे मिले, जैसे ही उसको मिलता है, वो फटाक्षे उस पे मतलब hack attack स्टार्ट करके, और आपकी information को misuse कर लिता है, तो यह दो mode होते हैं, types of sniffing, active passive होती है, passive sniffing means sniffing through a hub, and it involves only monitoring of the packets sent by other without sending any additional data packets in the network traffic, मतलब simply, जब दो लोग आपस में transaction कर रहे होते हैं, तो उस समय उसको monitor करके, उसके packet को check up करना है, या उसको monitor करना is called passive sniffing, all the host of network can see all the traffic, therefore, attacker can easily capture traffic going through the hub, मतलब कि, जो भी, मतलब धीर सारे computer network में, network तो आप जानते हो कितना बड़ा एक जाल है, और एक company का भी network हो सकता है, घर का भी network हो सकता है, वह सारे लोग जूड़े होते हैं, तो कह रहे हैं, सारे host जब traffic अपना send, receive कर होते हैं, तो उस समय hacker, attacker भी उसी में जूड़ कर, क्या करता है, उनके packets को capture करता है, उस पर exam लेता है, सब चीजे, active sniffing में क्या होता है, कि active sniffing is used to sniff a switched based network, एक तरीके का switched based होता है, जिसमें आपकी ARP table को, अब ये hub based है, क्योंकि hub क्या करता है, सभी को broadcast करता है information, है ना, तो पैसी में आ जाता है, कि बहुत सारे लोगों की भीड में आप भी add होकर, उनके बस चीजों को देखरो रही, मुझे कुछ तो मिल जाया कुछ ऐसा, वैसी हमारा active sniffing होता है, इसमें switch based है, बट यहाँ पर ARP protocol का बहुत बारीकी से penetration होता है, इस पर live मैं आपको practical करके दिखाऊंगा, Mac changer वगर्या का भी मैं इ इसको समझ लो, तो active sniffing क्या होता है, जो ARP table क्या होता है, कि किसी switch के अंदर जितने भी computer connected होते है, उसके port से, उनका IP और Mac address की detail होती है, उसी के Mac address के अंदर अपने computer को ये inject कर देता है, तरीके का, अपनी identity, Mac address, IP address को clone करके, उसके computer, मतलब switch पर जो traffic आती है, किसी port के लिए, त के लिए है, और वो उस computer को तो send करता ही करता है, प्लस hacker वाले computer को भी send कर देता है, क्योंकि दोनों की identity similar है, तो फिर वहाँ पे क्या होता है, आपका packet capture हो जाता है, hacker attacker द्वारा, तो ये सब चीज़ें होती है, cam table को हमेशा track करते रहें, refresh करते रहें, अपनी IP को भी change करते रहे कोसिस करें, mac address का filtering लगाए, mac address की binding लगाए, mac address की security लगाए, ताकि बहुत अच्छे से आप हाँ चीज को protect कर पायें, सब चीज़ें, तो अगर mac address की binding की बात करें, तो ये router वगरा, switch वगरा की configuration अगर आप सीखेंगे, तो आता है, देखो, technology बहुत बड़ी, कितनी चीज़ें सिखाई जाएं, तो बिल्कुल यार, आप लोग क्या करना, comment कर देना, वीडियो के description में, जो जो doubt होगा न, सभी चीज़ों को पकड़के, मैं एक अलग वीडियो शूट करके आपको दे दूँगा, चलो सेखना, स्टार्टी करते हैं, हर चीज़ आपको बताएंगे, क्या ह कभी remote login, कभी remote login enable करके ना छोड़ें, किसी को अगर बताते हैं, तो बाद में अपने उस application को जैसे, अगर आपको remote application ही उच करते हैं, तो उसको हटा दें, उसका password चेंज कर दें, क्योंकि किसी पर trust नहीं करने वाला है, HTTP application, अगर HTTPS नहीं है, तो इसी website पर विजिट ना करें POP, जो mail receive करने के लिए इस्तिमाल होता है, IMAP, mail receive करने के लिए होता है, SMTP, mail वगरा send करने के लिए होता है, FTP, package को download या upload करने के लिए होता है, तो इन सब protocol के माध्यम से hacker attacker आपके system के अंदर virus या spyware या backdoor inject कर देता है, और वहाँ पे आपके system को hack कर लिया जाता है, ये कुछ ऐसी vulnerable protocols है, अगर ये run हो रही है, ये सब चीज़ें है, तो unwanted इसको open करके ना रखें, इसको बंद रखें, exchange server या किसी भी तरीके client mail configuration है, तो उसको भी बंद रखें, ये सब चीज़े होता है, wire typing को ध्यान दे, कि हमेशा मतलब check करें, और जहां से भी आपका wire आपके घर तक आ सब चीज़ें आप लोगों को ध्यान देने वाला है, यूज करने वाला है, तो ये सब चीज़ें होती है, finally wire typing कुछ इस तरीके से होता है, mac flood क्या होता है, mac flood या mac flooding involves flooding of cam table, एक तरीके का cam table का flood, cam table जो होता है content address memory, माल लिए आपका एक switch है यहाँ पे, और इस switch पर बहुत सारे PCA से connected होता है, तो इनका एक IP होता है, और इनका एक क्या होता है, mac address होता है, इस IP और Mac पर क्या होता है, कि आपका पूरा का पूरा, मतलब कि यहाँ पे अगर मैं दिखा हूँ, तो इस IP और Mac पर आपका पूरा, जो टेबल बनता है, वो cam table के अंदर आकर क्या होता है, आपका प्रजो टेबलने सब्सक्राइब करनासार्ट कर लिए उसके साथ पेर कर लेता है और या वह फूल कर देज़ should take वぎल होती उसके अंदर भी इनवाल हो जाता है ऐसा कुछ होता है औरिंपल बोल सकती है कि इना के एक हैंज चैंज करके आपके एक हैम करता है और आपका जो switch है वो एक तरीके का one one communication नहीं करता है सभी को broadcast करने लगता है messages भेजने लगता है उसको manipulate कर देता है तो इससे क्या होता है कि पूरा का पूरा आपका जो IP और Mac address की table है वो मतलब उसमें बार-बार transmission start होने लगता है और आजा हब की तरह वो broadcast करने लगता सभी packets को और hacker attacker भी उसी में से आपके packets को receive कर लेता है और उसको use करता है आपके packet को तो यह सब चीजें होती है यह अक्सार आपका DSCP environment जहां पर होता है वहां पर किया जा सकता है क्योंकि DSCP से क्या होता है कि एक server होता है जहां से सभी computers या सभी devices को IP circulate करी जाती है तो ऐसे environment में आप हमेशा check करते रहें Mac address वगएर को bind करके रखें यह सब चीजें होती है अगर आपके network में 10 devices है तो 10 का ही IP यहां पर server पर display होना चाहिए 11 की नहीं अगर 11 IP दिखा रहे तो उसको check करें किसकी IP है क्या है यह सब चीजें होती है DSCP starvation attack मतलब यह अभी वही जो मैंने बताया कि Mac address और IP address का flood तयार कर देता है यह सब चीजें थ्रेट्स एक्चुली packet sniffing हो गया session hijacking हो गया IP call hacking हो गया manipulating data man in the middle attack data interception stealing password DOS attack यह सब एक तरीकी का threat है तरीके का मतलब कि किसी भी vulnerability के थुरू आपके system के अंदर गुसना और आपकी information को निकाल लेना है सब चीजें होती है जाय से सन को hijack करके यह packet को sniff करके यह मैं session hijacking और इन सब चीजों पर भी लाइव आप लोगों को दिखाने वाला हूं यहाँ पे टूल है जिसमें आप SSL script अगर आप application यूज करते हैं तो यह चार लाइन की command से आप इसको चेक कर सकते हैं बट SSL script आपका क्या हो गया है पूरी तरीके से Linux के अंदर उसको मतलब की बंद कर दिया गया है यह उसका टूल आसानी सब इंस्टॉल नहीं होता SSL strip का तो इसकी जगह पे आप आप यहां पे जो इसका official टूल हमारे पास बट शूट का जाता है उसको इसको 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 कर सकते हैं पूरा का पूरा यहां पे आपको अपने मतलब की यूजर नेम पासवर्ड का एक्सेस और इन सक चीजों पर ध्यान देना होता और मैनेज करना होता मैं यहां पर काली लिनेक्स की मशीन को लॉग इन कर लेता हूं और सिंपल आप यहां पर एक वेबसाइट ओपन कर लो कोई भी एक वेबसाइट अगर ओपन कर ले तो देखो मैं सेशन हाइज किंग टाइप का कुछ आप लोगों को दिखाने की कोसिस कर रहा हूं और यहां पर आप लोगों को आईडिया देता हूं कैसे क्या होता है एंड इतना हो जाने के बाद जाय है तो आप यहां पर टाइप करें यह कोई ऐसी वेबसाइट आप ओपन करें यहां से जैसे कि आपने ओपन कर लिया टेस्टप फ़पी.oneweb.com ऐसे ये एक वेबसाइट है जो कि इन सेक्योर है और अगर मालिया यहां पर साइन अप पर हम आ जाते हैं यहां पर लॉग का कुकीज वगरा या कैसे आप किसी मतलब अन्नों वेबसाइट या कुस ऐसी जगह पर जाते हैं तो कैसे कंप्रमाइस कर लिया जाता है मैं थोड़ा से यहां पर आप लोगों को कुछ चीजे दिखा रहा हूं प्रिफरेंसेस में आ जाने के बाद यहां पर आप सर्च कर स चाहिए जाते हैं क्या बोलते हैं इसका अब आप प्रांक्सी इसका यूज करना होता है यहां पर मैं दिखा दे रहां नेटवर्क सेटिंग पर आई है एट अट मैं यहां पर एक्सेस कर लेता मुझे सेटिंग में आना है प्राइविसी इन सीक्यूरिटी और यहां पर देखो वेबसाइट सिंपल जब आपकी ओपन हो जाएगी तो प्राक्सी सेटप करना है और इस तरीके से एक तरीके का सेसन या कुकीज के तुरू पासवर्ड निकाल लिया जाता है या बोल सकते हो कि इंटरसेप्ट कर दिया जाता है कुछ ऐसा आपके सिस्टम के अंदर फिर वो हैक हो जाता है तो सिंपल अगर मैं यहां पर यूज करता हूं तो मैनूवल प्रॉक्सी मैंने सेट किया और यहां पे एक एड्रस दिया और यहां पर एक PORT NUMBER दिया अब मालिया कि ये मैंने मतलब आपके system के अंदर कुछ virus या ऐसे कुछ करके hacker attacker क्या करता है ऐसे आपके system के अंदर changes कर देता है और फिर आसानी से bypass कर लेता है तो ये भी एक तरीका है बाकी अभी मैं इसका एक live program design करके दिखाता हूँ कैसे क्या करना है तो इतना setup कर देने के बाद simple आपको क्या करना है यहाँ पे अगर मालिया यहाँ पे 8080 है आप इसको change करना चाहते हैं कुछ और करना चाहते हैं यहाँ पे change कर दीजी प्लस आप अपना जो टूल जिसके तुरू यह लैप परफॉर्म करने वाले उसको उपन कर लीजे तो मैं यहाँ पर लिखूंगा बर्प स्यूट और इसको open कर देना है यह टूल आपको बहुत ज्यादा important होने वाला है क्योंकि इसके थुरू आप URL वगरे के अंदर बहुत सारी चीजे इंजेक्ट करके काम कर सकते हैं तो चलो यह setting आपको फटवर्ट यहाँ से कर लेना है प्रॉक्सी सर्च करके एंदेन अपना login पेज ऐसे open रखना अब देखना यहाँ पर यूजर जब अपना username पासवर्ट से login करेगा तो जो hacker attacker है बहुत आसानी से उसके network को monitor कर लेगा मैं स्टार्ट कर देता हूँ बर्प सीट को यहाँ पर यह दूसरी किशी भी machine पर हो सकता ह है और आपकी IP और port number के तुरू क्या करेगा इसलिए आपके system के अंदर अगर connected है यह सब चीजे तो बिल्कुल वो कर लेगा और इसलिए बोला जाता है कि IP या अपनी personal detail company का कुछ भी ना share करें तो कहीं से भी बंदा बैट के आपके system को क्या कर सकता है monitor कर सकता है ओके तो यहां पर कुछ ऐसे दिखा रहा है ओके already यहां पर मैंने try करा हुआ है तो यह सब चीजे है ओके तो चलो simple मैं dashboard पर नहीं target पर आता हूं यह proxy पर proxy पर यहां पर आपको intercept is on लिखा हुआ है इस पर click करें और अभी क्या यह हो गया off दिखा रहा है okay message intersection के लिए ठीक है but यहां पर http की history and options यह सब चीजे देखे तो यहां पर 127 001 करके 8080 port है तो वही के coding मैंने यहां पर proxy set करा हुआ है जिस पर यहां पर जो यहां पर अगर इसको edit करना है तो you can edit with the help of this particular option okay तो यह सब चीजे हैं तो मैं ऐसी रहने देता हूं and then http history and intercept यहां पर on है off है यह सब चीजे आप यहां से check कर ले click करके अब मालिया यहां पर बंदा username login करता है मालिया hello sorry hello मैं यहां पर type कर दूँ पासवर्ड दे देता 12345678 okay और यहां पर जैसे ही कुछ login करेगा इस तरीके से देखो इसको पता चलता रहेगा यह क्या है और simple directly यहां पर display कर गया okay आप देख सकते हैं यहां पर hello और पासवर 12345678 यह इंटर्शेप्शन है ओके आप HTTP की हिस्ट्री में यहां पर देखेंगे यहां पर भी आप यह चीज निकाल सकते हैं देख सकते हैं इसका मतलब की जो connection है cookies है यह भी आपको यहां पर मिल जाएगा test PHP इस वेबसाइट पर इसने login करने की कोशिज करा था किस username password से login करने की कोशिज करा था इसके user agent कि software के थ्रूँ इसने login करने की कोशिज किया था सब कुछ यहां पर दिखा देगा multiple साप अगर यह कोई और website पर prefer करता है तो वह भी यहां पर देखा जा सकता है चेक किया जा सकता है जैसे इसको forward का यह बंदा यहां से अब इसकी cookies भी निकाल सकता है cookies निकाल कर मतलब की जैसे simple मैं यहां पर दिखाओं जैसे http के history यहां पर जो आई थे यह सारी चीजें अमाल यहां पर login user information right click किया और cookies और इन सब चीज की एक एक चीज की यहां पर यह डीटेल क्या कर सकता है पता कर सकता है यहां कहीं पर भी राइट क्लिक करता है राइट क्लिक करने के बाद मैं टेस्ट भी एच्प वानल बेपर और do intercept पर respond कर देना है और फिर यहां से जो भी आप forward करोगे इसको यहां पर क्या होगा आगे forward होता रहेगा क्या है कैसे और फिर यहां पर आपको details मिलती रहेंगे तो यह simple आपको ज़्यादा depth में भी जाने की जरूरत नहीं है और videos और भी मिलेंगी आप लोगों को इसके बार या अब आप चाहते हो यह changes भी ना करना पड़े जैसे यहां पर जो proxy वगरह लगाए गया था ठीक है तो मैं यहां पर proxy लिखता हूं इसको हटा देता हूं चलो मैंने हटा दिया proxy okay proxy हटा देने के बाद अब यहां पर no proxy and okay कर दिया अब तो यहां पर आपको proxy और इसकी कोई दिक्कत नहीं है आप यहां पर test php one web पर दुबारा से login करिए ठीक है यह आप login होके sign up पर click करिए आपको नहीं पता ऐसे कुछ भी और आप किसी ऐसी website पर visit करते हैं जो कि hacker attacker द्वाराइं spam है या फिसिंग है या insecure है या आपका Gmail email कुछ भी ऐसे कुछ ही है तो उस पर भी यहां से आपको open करना है अपना software sorry terminal और यहां पर आपको type करना है sudo space या simple sudo space वायर सार्क और enter कर देना है password देकर enter करना है ताकि वायर सार्क आपका on हो जाए और just जैसे यह on होगा यहां पर आपको tracking start कर देना है अब यह network में कहीं भी हो सकता है जो वायर सार्क टूल है यह क login कर देता हूं और यहां पर monitoring आपकी start okay तो यह monitoring start जो भी starting में मैंने चीज़ बताया था यह भी एक तरीके का online जो भी इसका session चला उसका data ही निकालना हुआ तो मैं यहां पर जैसे 8 करूंगा कि इस website पर तो यहां पर देखो कुछ data मुझे मिलना start हो गया अब मैं यहां पर 4422 482493 ऐसे कुछ अगर मैं पता करना चाहूं यह कौन है तो IP look up में जाकर आप इसके बारे में पता कर सकते हैं simple आपको क्या करना है मैंने who is who is का data बताया था वो type करिए who is who is enter कर दीजिए and यहां पर आप क्लिक करिए who is who is के through और एक बार testfire.net का जो यह web पे जाना इसको try करिए कि इसका data क्या है मैं कुछ research करके आपको दे रहा हूं कैसे क्या है थोड़ा सा try करिएगा इतना करने के बाद just tap थोड़ा सा इसको zoom करिए मैंने छोटा कर दिया था due to some security reason यहां पर मैंने enter कर दिया अब यहां पर यह इसके बारे में कुछ बता रहा है बट इसकी IP की details यहां पर नहीं बता रहा है ओके तो मैं यहां पर लिखता हूं ओके तो यहां पर देखिए वेबसाइट इंफॉर्मर आई एन एफॉर एमिया ओके एंटर कर दिया तो exactly आप यहां पर देखिए वेबसाइट इंफॉर्मर पर जड़ा सा क्लिक करके आईए और देखिए यहां पर क्या information मिल रही है और जो भी आपका यहां पर data था वेबसाइट का link उसको copy करके search मारिए एंड अब यहां पर आपको कुछ IP मिली 4422 यह अब आप यहां पर match करिए इसको stop कर दीजे कोई दिक्कत नहीं है यहां पर stop कर दीजे और यहां पर देखिए 4422 यहां पर जो IP मैंने अभी दिखाया था वो बिल्कुल दिख रही है वही आईपी है तो मतलब यह exactly आप track कर सकते हैं बहुत सारे ऐसे तरीके हैं even then आप अपना terminal open करके NS look up के through पता कर सकते हैं जैसे मैं यहां पर दिखाऊं विंडोस पर यह command काम करती है यहां पर काम करता है कि नहीं बिल्कुल काम कर रहा है नस लूक अप स्पेस और जो लिंक था मैंने उसको add किया and then enter किया अब यहां पर देख सकते हो यह बता रहा है किसकी IP एड्रस है 44.228.24 यह बाकी यह हमारे server का address दिखा रहा है यह सब चीज है तो इस IP पर आप देखो क्या details आ रही है जा रही है अब मालिया यहां पर इसने login करने की कोशिस किया hello और इसका password इसने दिया 123 123 123 123 ओके और जैसे इसने login किया अब कही न कहीं है यहां पर track हो गया होगा sttp login और यह सब तो आप इसको simple क्या कर दो stop कर दो बस आपका काम हो गया track हो गया होगा कैसे filter करना है sttp and यहां पर sttp को enter करो और जैसे ही आप यहां पर filter पर click करेंगे आपको just enter आना है और यह देखो do login वाली information पर right click करके flow के अंदर tcp stream के अंदर आ जाना है and then यहां पर search करना है कि user द्वारा login किया हुआ password और यह सब क्या था username hello password 123 123 तीन बार आपको मिल गया simple इस तरीके से आप track कर सकते हो कि इतनी information के बीच में बस आप यह line डूटने की कोसिस करिएगा अगर आप किसी भी website पर ऐसा कुछ कर रहें तो okay बहुत आसानी से आप इसको track कर सकते हो यूज कर सकते हो तो यह कुछ session hijacking और उसको मतलब की access करने से related information थी और यह सारी चीज़ें होती है अच्छा किसी भी website पर जब flood send किया जाता है मैंने अभी तो copy नहीं किया मुझे जो address मिला हुआ था IP address okay तो मैं काम करता हूँ यहां से terminal open करता हूँ and दो terminal मैंने यहां से open कर ले control shift T terminal के अंदर एक और terminal मैंने दो terminal यहां पर open किया समझने की कोशिस करना मैं यहां पर क्या दिखा रहा हूँ दोनों terminal का मैं थोड़ा सा font जूम कर दूं पहले वाले terminal पर मैंने लिखा NS lookup space और इसका मुझे IP मिला और इस IP को मैंने क्या किया कॉपी किया और दूसरे वाले terminal पर मैं एक काम करता हूँ यहां पर एच पिंग 3 एच पिंग 3 स्पेस अब हाइफान आइफान फ्लड फ्लड लिखने के बाद एच पिंग 3 स्पेस एच पिंग यह एप्लिकेशन अभी क्या है हाइफान हाइफान फ्लड एंड ओके शॉकेट नॉट पर मिटेट सुड़ स्पेस एच पिंग 3 स्पेस हाइफान हाइफान फ्लड वेबसाइट एंड पासवर्ड एंडर तो यह देखो यह कमांड है आप एच पिंग 3 अपने रूट यूजर की पर मिशन देंगे हाइफान हाइफान फ्लड लिखेंगे टार्गेट दे देंगे तो यह देखो फ्लड सेंड क कर दिया नो रिप्लाई विल भी शून रिप्लाई नहीं दिखेगा बट इतना ज्यादा ट्राइफिक चेंड करेगा यह रेंडम आप फ्लड भेज रहे हो रेंडम ट्राइफिक भेज रहे हो और अगर कोई भी बंदा इस वेबसाइट को अब उपेंड करने की कोशिज करेग ना यहाँ पे तो यह टाइम लगाएगा यह देख रहे हो ना पहले के अब जीतनी देर आप इसको छोड़के रखेंगे उतना ज्यादा यह टाइम लगाएगा और यह सब चीजें होती हैं ऐसे ही अगर आपके राउटर मॉडम की आइपी है उस पर भी आफ फ्लाट सेंड कर सकते हैं सब चीजें बट इफ यू वांट टू सेंड अकस्टम फ्लाट अभी देखो इसने क्या बताया कि इसने पांच अठावन लाख पांच लाख यह क्या सी हजार ओके इतना पैकेट इसने सेंड कर दिया हंडेट पैक परसेंट पैकेट लॉस दिखा रहा है मतलब फ तो अगर मैं यहां पर लिखूँ इफ कॉन्फीग और एंटर लिख दूँ और यहां पर मैं एड करूं जैसे कि मेरा जो मैक अड्रस है प्रजेंट टाइम में यह है 00C29EE09D2 ओके यह मैक अड्रस कैसे चेंज किया जा सकता है यह कैसे इसको रैंडम्ली बदला जा सकता है इस अब मैं आप लोगों को दिखा देता हूं करेंट टाइम में जो मैक अड्रस है मैं इसको कॉपी कर लेता हूं क्योंकि मुझे साइद इसकी जरूरत पड़े ओके मै सिंपल आपको यहां पर टाइप करना है आई इफ कॉन्फिग अन देन वेट आपको लिखना है इफ कॉन्फिग इस पेस एटी एच जी रो एंड डाउन कर देना डाउन इसले कर देना कि वो कनेक्ट नहीं होना चाहिए और अभी डाउन नहीं हुआ है डिसकनेक्टेड डिसकनेक्ट हो जाने के बाद आपको यहां पर लिखना है मैग चेंजर कि यह क्या हो गया मैग चेंजर इस पेस हैफन अर रेंडम अगर आप यहां पर डबल टैप जैसे अज़से अज़से लिए हेल्प के लिए मैक चेंजर हाइफन एंटर हेल्ब के लिए तो यह बता देगा कि हाइफन वी का क्या मतलब है वर्जन है शो एस का मतलब शो इक मतलब एंडिंग एक मतलब लगबग में हर जगह इनका वैलियू सेम ही होता है आपको एक बरियाद है तो बिल्कुल आप रट लेंगे नहीं तो रहा हूं तो आर मतलब रेंडम कोई भी एक मैक अड्रस यह खुद से असाइन कर लें तो चलो मैं मैंग चेंज करके दिखाता हूं यहां पर मैंने लिखा मैंग चेंजर स्पेस हाइफन आर्ट और किसका मुझे मैं अड्रस चेंज करना इटीए जीरो का जैसी इटीए जीर लिखकर add किया तो नया मैक अड्रस इसने ये assign कर दिया ओके ये वाला इससे पहले मेरा make address क्या था मैं यह पेस्ट करके दिखा हूं तो यह दिका रहा था पहले वाला Mac address यह है, अभी वाला जो दिखा रहा है वो आपका यह है, दोनों में कैसे आपको पता चला कि Mac address चेंज हो गया, अब अकर अपने खाली Linux मशीन पर पूछते हो ना, आप IFCONFIG, तो यह देखो, यह Mac address दिखाएगा कैसे, बट इसके लिए आपको ifconfig space eth0 space अप पड़ेगा, enter, और, okay, not permitted, root user की permission देना पड़ेगा, ठीक है, on हो गया, on हो जाने के बाद, एक बार जड़ा सचेक करो, ifconfig से, अब करके, हो गया, connected, तो ifconfig, enter, अब जड़ा Mac address देखे, 8A हो गया, आपका पहले वाले से तो मैच नहीं किया, पहले वाला मैं दुबारा से paste करके दिखाऊ, this is the first year, तो बिलकुल different है, और easily आप change कर सकते हैं, और यह सारी चीज़ें होती है, कैसे change करना होता है, यह सब, प्लस अगर आ आपके पास random Mac address नहीं देना है, manually assign करना है, तो simple लिखिए, mac changer space, hyphen h, enter, अब देखो, manually देने के लिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, hyphen m, m लिखने के hyphen m से आप manual Mac address खुद से set करेंगे, तो लिखना है आपको यहाँ पे, mac changer space, मैं clear कर देता हूँ, screen को, mac changer space, hyphen m space, अब जो mac address आप यहाँ पे type करना चाहते हूँ, माल यहाँ यहाँ पे mac address type कर देता हूँ, and then enter कर देता हूँ, तो यह क्या कह रहा है, mac changer option devices, यह new mac changer, okay, type mac changer, try mac changer, hyphen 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 help for more information, अच्छा, hyphen m से यह नहीं ले रहा है, hyphen add से, एक रहा हाइफन हाइफन, और r वाले में random के लिए था, अच्छा, स्वारी, सही मैंने type किया था, mac changer वाली यह जो command सही है, बट यह तो specify करना है, किसके लिए देना है, तो अब देखो, मैंने पुराना mac address यहां से हटा दिया, permanent mac address जो है वही है, और नया mac address भी वही है, specify करना आपकी device कौन से है, okay, and then एक बार आप इस device को क्या कर दें, if config space eth down, और दुबारा इसको क्या करते है, आप करते है, ताकि यह not dub up, ताकि यह प्रॉपर तरीके से फिर से काम करने लगे, if config से आप लिखेंगे, तो असानी से फिर यह आपका पुराने mac address पे आजाएगा, इससे आपका क्या होता है, confirmation मिल जाता है कि यह, आपका mac address यहाँ पर प्रॉपर काम कर रहा है, सब कुछ होते हैं, और यह सारी चीज़ें, तो अभी काफी lab आप लोगों को बता दी गई है, कैसे क्या है, और इस mac address की help से flood तक से end कर दिया जाता है, कंप्यूटर से resources पर और इन सब चीज़ों पर, ओके तभी morning के हो गया है, 4 o clock, और यह लगभग में जाय होती है, पांच में दिन का shoot है, एक गंटे, आदे गंटे, गेड़ गंटे का shoot करते हैं, बट लेट चेक, की फिर कैसे आप लोगों को यहाँ पर, क्योंकि मशीने बना और यह सब चीजे लाइब यह सेट अप थोड़ा सा मुझे और अपग्रेड करना पड़ेगा, और थोड़ा सा प्यार सपोट रहेगा, तो जरूर करा जाएगा, ताकि और अच्छे tutorial रिकॉर्ड करने के लिए devices वह सब अगर चीजे रहें, तो प्रॉपर तरीक इस करी जा स किता है, और इसको इस्तिमाल किया जाता है, और इसको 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 बोल सकता है, कि बहुत सारे से भोगो को सोचल टार्गेट किया जाता है, उनके सिस्टम के बंदर घुस्ट हर, उनका सोचल इनका जोड़ी अकाउंट्स होता है, उनको एक्ट करा जाता है, उनको एक्ट कर यहां पर कहने का मतलगा है कि जो बंदा है या टार्गेट है इसको मैं इपलेट करना और उसको घुम्रहा करके इसकी इनफर्मिशन को निकालना जैसे कि किसी के सोचल अकाउंट को है कर लेना डिलेटेट जीमेल अकाउंट फेस्बूक एंडिये सब्सक्राइब तो जब तक कहीं न कहीं वो बंदा खुद नहीं उसको आंसर करेगा या उसको बताएगा उसकी हेल्प करेगा तब तक कोई आपके सोचल अकाउंट की इनफर्मिशन नहीं निकाल सकता इस डिफर्स वां सोचल इंडिंग दिन दो सोचल साइंसेश बिच डिवर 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 सब्सक्राइब करते हैं और इससे हम सभी लोग अपने अकाउंट्स और अपने जीमेल इमेल की सब्सक्राइब कर सकते हैं तो यह सारी चीदिया होती हैं सो फाइनली यहां पर जो सोसल इंग की अगली बात करें कॉमन टार्गेट और सब्सक्राइब बनकर सिस्टम अडिनिस्टेटर के थो जॉब्स के थो सोसल मेडिया प्लेटफॉर्म पर अट्रैक्टिव प्रफाइल बनाकर वह सब चीजह हैं प्रमोस्टनल आउफर्स एड सब्सक्राइब निकाल तो यह कुछ बेसिक इंपोर्टेंट टर्म्स हैं जिनके तो जो एकर अटेकर है वह सोसल इंगिनिरिंग के मात्यम से लोगों को टार्गेट करता है जैसे जॉब आफर निकाल देगा बहुत सारे इसी जॉब आफर्स बोटल्स भी हैंगे आप लोग इसकर चाहिए तो सबसे पहले अकोन मिक ट्रत है जैसे वैसे का नुक्षान हो जाना प्लस डैमेज आपकी जो मार्केट वैलिव आपका जो नाम है उस पर एक तरीके का कीचड़ उचालना जैसे कोई भी सोचल मेडिया पर अब डिफेंट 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 डाइप्स के एक्टिविटीज करते हैं तो उन सब चीजों कर दिया जाए जाएगी डेंजर फॉर टेरिविजिम कभी-कभी मारे फेस्बूक से इंस्टागरम या अनगर कांट से हैक कर दिया जाता है और अगर किसी का हैक हो जाता है नॉर्मल बंदा है तो गयता है चोगो जाने बना दूसरा बना लोगा इसा चाहिए बट आपको पता होना चाहिए कि उसका एक प्रॉपर एफाईयार अ हो सकती है किस आईडी का किस पर्पस के लिए एकर टाइकर इस्तिमाल कर ले नोडिया तो बी रिमेंबर हमें ऐसा जब भी हमारे अकाउंट पर कुछी दिक्कत हो हमें लॉग इन नहीं मिलता है या लगता है किसी ने अकाउंट को कंप्रमाइस कर लिया है तो डिफनेटली ह कहा में अपने अकाउंट को क्या करना चाहिए अरेलेटिट कमप्लेंटरेश कर देनी चाहिए टरपन महा सुरी यह पर्मानेंट क्लॉजर वेट या तो पर्मानेंट लिए अपके अकउंट सब्सक्राइब क्लोज कर दिए जाता है रहाँ टाकि आप ना लॉग इन करें और फिर इसका डी नेम सब कुछ बदलकर आपके एकाउंट से misleading काम किया जाता है तो यह सब चीजें होती है और social healing attack बहुत आसानी से perform किया जा सकता है और बहुत आसानी से इसका server setup हो जाता है सब चीजें अच्छा इसका depth में server setup मैं बताऊंगे बटाज लैब तो दिखानी ही दिखानी आप लोगे को factors vulnerability for any company जैसे insufficient security training knowledge जो employee count कर रहे है यह जो भी बंदा मारे घर का बंदा है या किसी भी बंदे को अगर कम knowledge है उसको नहीं पता security की फिल्ट में किस किस तरीके से काम अंजाम दिया जाता है या हमें अपने accounts की security के लिए क्या क्या देखना चाहिए अगर यह सारे topics उसको नहीं पता किस website बर कैसे क्या access policy है और कहां पर क्या होता है urls का proper knowledge नहीं है http पर जाना चाहिए https पर जाना चाहिए security कहां पर based मिलती है हम right URL पर है की नहीं है really यह सब चीजों को क्या किया जाता है manipulate किया जाता है और इस सब चीजों पर काम किया जाता है जिसके through hacker attacker ऐसा करता है और यह लिए आपको पता होना चाहिए कि ऐसे भी mails और नमबर्स और इस चीज़े भेज़े जा सकते हैं मैं आपको step by step अभी समझा देता हूं कैसे करना है social engineering के जो types होते है या तो human based लोगों से बात करके आपके friend circle में आपके दोस्त से आपके दोस्त के बीच में मतलब की problem create करके इस तरीके से लोगों के account को hand करा जाता है capture based password capture कर लेना screenshot लेना या ऐसे कुछ भी है facing attack same clone website बना कर attack करना spam email भेज कर lottery का बहाना देकर call support executive बनकर UPI transaction vouchers UPI पर में dedicated video बनाऊँगा call support executive पर में dedicated video बनाऊँगा आगे चलके क्योंकि बहुत लंबा topic है अच्छे से समझाना पड़ेगा इन सचीजों को बट इसको call support बनकर जैसे हम वो कभी टॉल फ्री नंबर पर call करते हैं लो मैं यह वो लाओ और मैंने package order किया थमान लिया कि आपने एक सब्सक्राइब कर दिया है और आपने payment कर दिया है तो क्या अगर सकता है कि आपके account को add करके वो packet कहीं receive कर सकता है करा सकता है बहुत सारी information से इस तरीके की होती है call support executive बनकर जैसे आप बैंक को call करते हैं बोलतो मेरा टीम खो गया है सब चीज़े तो कभी-कभी जो Google पर नंबर यह सब चीज़े होती तो प्रपर एक बार बैंक की साइट से वो number को match करा लेगा तो भी हर banking साइट अपनी सब्सक्राइब को लोग जरूर आपको number देंगे और सब्सक्राइब को बोलो कि ऐसे सी प्रॉब्लम्स कभी कभी हो जाती है में quick support चाहिए तो कहां पर हम जाएंगे सब्सक्राइब तो आप उनसे number लेकर save कर सकते हैं फिर उसे दिन किसमा office time पर बात कर सकते हैं तो customer के अपने बैंक में nearest है तो जाकर विजिट करके call कर लें कोहां लें कि आपका SBI में account है तो SBI में किसी लिवरान से जाकर आप वो number ले लें ओके ताकि quick support आपको मिले अगर नहीं पता तो यह बाकि Google के भरोसे मत रहें कि आपको exact वही number देगा Google का मतलब यह कैसा search engine है simple उस पर जो भी चीज़ें सबसे जाए ज्यादा यूज मतलब जो link access हो जाते है वही सबसे टॉप पर आजाता है यह सब चीज़ें यूपी आई voucher वगरे का इस्तेमाल किया जाता है आज कल समयर पर social media में उसका इस्तेमाल किया जाता है कभी-कभी coupon code offer और यह सब चीज़ें तो सर्कुलेट किया जाता है दिवाली फेस्टिवल्स इस पर जाकर login करें गेम खेलें और आपको यह मिल जाएगा वो मिल जाएगा बहुत सारे और इसमें आप 2 रुपए पे कर सकते हैं यह कर सकते हैं बहुत सारे इसी details आती है और फिर आप उसमें सिकार हो जाते हैं UPI ट्रांजेक्शन पे जब भी आप देखें तो दो तीन चीज़ें होती है UPI ट्रांजेक्शन में जब भी आपको कीवार कोडी सकाइनिंग से रिलेटेड कुछ इंफर्मिसां मिलती है या कोई बोलता है कि स्पेस करके आपके पैसे आजाएंगे सब ची यूपी आई ट्रांजेक्शन पर्टिकुलर उसे बात भी कर सकते बंदे से और ऐसे कोई लॉट्री और यह सब चीजी नहीं आपको भेज़ देगा किसी स्क्राइब करें आपको आफर में गिफ्ट बोचर और यह सब चीजी में देती हैं इसमें से 99.9% फ्रॉड के सकते हैं आपकी इमेल पर भी ऐसे लॉट्री से रिलेटेड नहीं अलाते रहते हैं आउटसाइड आप कंट्री से ऐसा इमेल लगता है बट आउटसाइड आप कंट्री नहीं हो सकता है वापके लॉट कंट्री के बंदे से भी वह मैसेज आ सकता है क्योंकि यह लोग पूरा का पूर करने के बाद simple हम लोग लिखेंगे यहां पे sudo बहुत अच्छे से इसको समझना और set toolkit यहां पे लिखकर enter कर देंगे अपने Linux user का password देंगे और हमारा यहां पे एक software open हो जाएगा जो की social engineering attack के लिए perform किया जाता है थोड़ा समय इसको जोन कर दूँ अब आप यहां पे देख सकते हो अगला step आपको कैसे फॉलो करना है ओके तो काफी easy method है जिसमें यहां पे दिया हुए पहला social engineering attack second penetration testing के लिए third party modules के लिए update the social engineering toolkit के लिए and update set configuration के लिए help credits and about section में बहुत सारी information है आपको क्या attack करना social engineering को one करें और एंटर कर दीजिए आगे पूछ रहा है इसकी आप फीसिंग attack करना है website attack करना है या infectious infectious media generator create a payload and listener mass miller attack whatever यह सची ज़िए हुए तो मैं यहां पर select करूंगा यानि कि one और जैसे मैं एंटर करूंगा नेक्स्ट आप से पूछेगा ओके create a social media template और लिए 99 करके बैक आते हैं हमारा जो है on website attack media create a payload and listener ओके website attack vector पे हम लोग एक बार click करते हैं देखते हैं कि यहां पर क्या option आ रहा है ओके हां website attack पर हम लोग यूज करेंगे और यहां से हम से select करेंगे credential harvester attack method और three number पर एंटर कर देंगे अब यहां पर पूछ रहा है site clone site की clone बनाना है क्या करना एंटर कर दो बिल्कुल और यह आपके computer का यह आपके linux machine का address है इसको आप use कर सकते हो और इसी address पर आप अपना पूरा का पूरा server setup कर सकते हो मतलब एक तरीके का fishing page create कर सकते हो एंटर कर दोगा एंड अभी यहां पर क्या देया अब यहां पर आपका address okay verify कर रहा है ठीक है एंटर कर दो एंड अब यहां से पूछ रहा है कि एक्जामपल इस तरीके से कुछ लेबसाइट का नाम दे दो जिसके आप यह चीज परफॉंड करना चाहिए तो मैं यहां पर देता हूं एक टरीके का facebook.com तो एक तरीके का मैंने यहां पर यह दे दिया अब facebook.com पर आपने क्या कर देना है sttpswww सबको चुक कर दो ओके अब यहां पर इसने अपना पेलोड रन कर दिया बिल्कुल यह अपना काम स्टार्ट कर दिया है और पूर्ट नंबर 80 पर आपका लिसनिंग भी हो गया है अब आपको क्या करना यह कह रहा है कि ठीक है आपका आपका जो यूरल रन कर गया है आप सिंपल इस यूरल पर क्या कर सकते हैं लॉग इन करके अपना काम कर सकते हैं लेकिन हम यह यूरल किसी को सेर करेंगे तो वह इस पर क्यों करें हम उसको एक प्रॉपर तरीके समाले कोई को यह कॉलेज का student है मेरा मेरा friend है ओके और यह हम को कहीं घुमने गए थे ऐसी कुछ प्मालिय कोई कहीं घुमने गया था तो इससे आप डिरेक्टी बहुत सकते तुम्हारी जो घुमने गए थे हम लोग उसकी जो अच्छे चीनेज़ हैं या मतलब जो मतलब DSLR की फोटोज हैं यह है गूप में सेयर कर रहा हूं यह सब चीज यह जैसके हम लोग इस लेवल पर थोड़ा से हैं पर कुछ करने की कोई सब स्क्वर क्रास्य करें तो अब करता हूं यह सरा है से क्वार यह lie अ इस ऐसा कर ऑपना लॉग इन करा सकते हैं नहीं तो यह जो l दी गई है न इस आई पी पर भी आपका प्रपर तरीके से काम हो जाएगा तो अभी तो फिलाल यहां पर मैं ऑपन करता हूं अपना Windows का मशीन और उस कोई मैं यहांपी क्या करता हूं इस्तिमाल करता हूं अगर आप इसका प्रॉपर लिंक क्रियेट करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं मैं लिंक कैसे क्रियेट होता है यह भी मैं दिखा देता हूं बाट उसके लिए मुझे आना पड़ेगा कुछ तो मैं थोड़ा सा अपना Gmail account दूशरी जगह पर लॉग इन कर लूँ कुछ इंफॉर्मेशन आपके जी इमेल चुकि यहाँ पर मुझे मैं आपको सिंपल मैं अभी step by step दिखांगा कैसे क्या करना है जब आप mail करने के लिए कोई भी ID पर क्लिक करते हैं तो देखो कुछ ऐसे जब आप compose mail पर आ जाते हो compose mail पर यहाँ पर आपने क्या करना होता है जिससे recipients दिया हुआ है यह बट यहाँ पर आप देखो एक दिया हुए इंसर्ट लिंक ओके इंसर्ट लिंक पर जब आप क्लिक करेंगे text display क्या करेंगा तो इसको लगता है कि अच्छा ऐसा कुछ है ओके और यहां पर जो बेपेश दिखाना है वो क्या करना था आपको आई पे जो वहां से कॉंपी किया उसको यहां पर पेस्ट कर दिया तो मतलब दिखने में ऐसा लगे और यह चीज आए क्योंकि अगर आप इसको भी पेस्ट करते हो ना यहां पर आपको लाइब अगर दिखाता हूं यहां पर जैसे यहां तुम्हें आ गया और पेस्ट किया जैसे 192.168.184.147 और इंटर तब यहां पर देखो फेस्बूक का लॉग इन पर जाएगा लेकिन यह इस यूरल पर किंग करे ना इसको आई-पी एंटरस पे तो क्ल जाना पड़ेगा आई-पी तो थोड़ी नाम लाएंगे तो हम इस आई-पी को क्या करेंगा जाई-इस यूरल पर डिस्पले करा दें और जैसे ही आप इसको ओके करेंगे आपका यहां पे एक लिंक तयार होगा ओके अब आपको क्या करना इस लिंक को कॉपी कर देंगे य मतलब आपको अपने मशीन पर आना अब देखो मैं यहां पे उसको पेस्ट कर दोगिए अफी तो वो पी नहीं होगा वर्चूर मशीन पर वैस मशीन का कॉपी नहीं होगा तो हम लोग यहां पे कर सकते हैं क्या चलो ठीक है यहां पर मैंने एंटर किया फेस्बुक का अब देखो कुछ इस तरीके से वेपेज एकस्पायर कुछ इस तरीके से दिखाने लगा ओके तो यह चीज मतलब कि कनेक्टिविटी हमारा सर्वर से प्रापर नहीं है यहां पे तो ऐसा है हमें अपना इमेल लॉग इन करना पड़ेगा अपने बेश मशीन पर ही तभी वो काम हो पाएगा बाकी यहां पर देख सकते हो यह स्कैन करना स्टार्ट कर दिया है क्या क्या है कैसे है बट अभी बस साइट ओपन हुई है कुछ एकसस नहीं किया गया है तो यह सब चीज है तो आपको बस समझ में तो आ गया यूरल कैसे क्रियेट करना है बस आप क्रियेट करके उसको यहाँ पर paste कर देंगे तो definitely वह चीज काम करेगा and then आप जब यहाँ पर login करेंगे जैसे मैं यहाँ पर login करता हूँ this is my FB account at the rate gmail.com और password में मैं देता हूँ P AWS WORD password 123 और मैंने यहाँ पर login पर click किया यहाँ पर login तो होगा नहीं देखो ऐसे error आ जाएगी और original page पर redirect होगा लेकिन इधर देखो कमाल की बात यहाँ पे थोड़ा सा scan करो और देखो क्या है यहाँ पे तो आपको थोड़ा सा ठूड़ना पड़ेगा कि आपका password और यह सब किधर से हुगा तो इधर भी कहीं नहीं से वह इधर भी नहीं है थोड़ा सा ओर ऊपर आते हैं और यह चीज देखें कहीं यूजर नेम और password का पूरा का पूरा डीटेल बना होगा ओके यहाँ पे देखो इमेल दिस इस माई एपी अकाउंट एड़ेट जीमेल डाट काम और पासवर्ड इसने यूज किया था पास पास वर्ड एड़ेट सॉरी पासवर्ड बन टू थी सिंपल आप इस तरीके से पासवर्ड यहाँ पे गेंड कर लिए यह हुई ना बात इ सेशन हाई जैकिंग में आप लोगों को दिखाया था बट एक दूसरा तरीका भी मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखाता हूं कि कैसे यह चीज़ परफॉर्म करी बेरती है यह बड़ आपको सोसल इंजिनिंग का पता चला ना एक से यह ओगा हूँ अमसकल की वेबसाइट तयार कर दियाती है वह भी लोकल सर्वर पर पांच मिनट के अंदर और आपको लिंक के तूरू मैनुपलेट कर लिया जाता है आपके सिस्टम के जो फेस्बुक का जीमेल का वाटेबर जो भी सोसल अकाउंट से वह सब चीज़ है वह हैट कर लिया जाता है तो यह ध्यान ग किसी भी कंप्यूटर सिस्टम पर जो ट्रैफिक सेंड किया जाता है कि उसके सिस्टम को कंप्लेटली डाउन कर दिया जाया उसके सिस्टम को या सर्वर को कंप्लेटली डाउन कर दिया जाया माल लिया कि एक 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 यजट वेब सर्वर आप चला लो और वेब सर्वर पर ए से जितना लोट लिया जा सकता उससे कहीं ज्यादा ट्रैफिक या फ्लट सेंड कर देता है मैंने आप लोगों को एच्पिंग 3 से पहले बताया था फ्लट कैसे सेंड करा जाता है प्रॉपर लैब भी आप लोगों ने देखा तो दुबारा रिपीट करने इसको फायदा नहीं अब लोगों नहीं तो पता ध्यान से नहीं देख रहे हैं तो भी प्रॉब्लम होगी ओके तो मैंने अल्लेडी बता रहा रहा है फ्लट कैसे एच्पिंग 3 कमांड से सेंड करते हैं अच्पिंग 3 स्पेस ऐफन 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 फ्लट और उसके बाद टालिट का IP अडर्स तो डेनल आफ सर्विस अटैक में पूरी तरीके से सिस्टम की सर्विस को डाउन कर दिया जाता है जिसके तूर जो उसके लेजिटमेट यूजर होते हैं मतलब जो उसके ऑफिशल यूजर होते हैं जिनको जरूरत है उस सर्वर से डेटा एकसेस करने कि वह भी पूरी तरीके से मतलब कि यह कंपनी का फिनेंशल लॉस बहुत ज़्यादा हो सकता है तो यह सब चीजें इशू करती है तो डेफिनेटली डेस्टिबूटर डेनल आफ सर्विस इसका एक एडवांस अटैक बनाया गया है जिसमें आपका क्या होता है कि हैकर अटैकर इस पूरा लोड डाल देते हैं जिसके तो होता क्या है आपका सिस्टम पूरी तरीके से डाउन हो जाता है मैंना मल्टिपल साफ यूजर जब फाल्दू की रिक्वेस्ट आपके सिस्टम पर भेजने लगेंगे और आपका सर्वर पर आंसर नहीं कर पाएगा उस कंडिशन में ह यह जाएगा या तो आपके सिस्टम हो जाएगा डाउन नेटवर्क हो जाएगा डाउन जिसकी विज़े से जो लेजिटमेट यूजर है उनको भी प्राब्लम होगी वह भी अपनी सर्विस से सेक्सेस नहीं कर पाएगे कंपनी को पना सर्वार रिबूट करना पड़ेगा प्राइट कर देगा इन सब चीजर करने के लिए इंस बनाए गाए हैं लेकिन हां अगर आप कैर नहीं करते हैं अपने नेटवर्क में तो सारे टूल्स नहीं लगा कर अपनी नेटवर्क को सिक्यॉर करते हैं तो ये इसा वाट प्राइवेट अपनी आई पी को कभी भी पब्लिक ली नहीं किया जाता है किसी अन्नोन बंदे के साथ कभी शेयर नहीं करते हैं तो यह सारी चीजें आप मैंज कर सकते हैं ओके तो बस यह सब चीज रहा पिंग ओफ टेट इतना ज्यादा पिंग सेंड कर देना कि रिप्लाई देना ही बन कर दे शर्वर ऐसे टाइप का जो मैसेज होता है यह पिंग ओफ डेट मैसेज में यह काउंट किया जाता है यह एक बहुत ही बड़ा टैक यह भी होता है ओके तो यह सारी चीज होती है मैंने एच पिंग 3 की कमांड बता रखा है एच पिंग 3 फ्लड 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 और टार्गेट का आई पी अड्रस ओके यह नीचे वाली कमांड को यूज करेंगे पहले लिखेंगे टर्मिनल पर एच पिंग 3 और हाइफन आईफन फ्लड और अब अपने वाइफाई राउटर की आईपी तो आपको पता ही होगा उस पर ट्राइ करिए गाई यह जैसे अब यह क्या होगा आपको पासवर्ड देना एंटर कर देना यह फ्लड बेजना स्टार्ट कर दिया अगर इसको दो-3 मिनिट छोड़ दो पहुत जाद आप पैकेट भेज देगा दस सेकेंड के अंदर देखो इसमें लगबद में बारह हजार एक लाग स्वार्ड एक 2800 पैकेज इसमें सेंड कर दिया इतना चल्दी 10 सेकेंड के अंदर तो यह एक टू लैच पिंग 3 जिसके तुरू यह चीज परफार्म करी जाती है ओके चलो फिलाल इसको भी मैं कर देता हूं क्लोस टर्मिनल को जून कर देते हैं एंड आगे बढ़ते हैं तोड़ा सा जो ह हमारा टॉपिक नमबर से संहाइजाइकिंग का एक दूसरा मैं आपको लाइब दिखा देता हूं अलड़ी मैंने बर्प स्यूट के थूरू कैसे से संहाइजाइक करते हैं सची जी बता दिया है बट लाइब एक और प्राक्टिकल में आप आप लोगों को दिखाने वाला ह है इन कम्प्यूटर साइंस सथैसन हईजाइकिंग संथांस और इस यह इंपना गशाय आपका से संचर और आपके सिस्टम के बीच और आपके सर्वर के भीत तो दोनों एक पर्टिकुलार से रिपर एक उसरे से पर इसरे से अपर यह तो दोंग से आइडी और हम उस्टीव आपना डेटा एक्सेस और लेंदेन करते हैं जब हैकर को आपके कंप्रीटर के अंदर प्राउजर में दो सेव जो सेशन आइडिया वो मिल है किसे तरीके से तो आपके सेशन पर जो लॉगिन है जाए बले ही आपका यूजर नेम पासवर्ड हो आपका एमेल जीमेल जो भी हो आप OTP से लॉगिन की हो जो भी उससे मतलब नहीं है आपके दूसरे कंप्रीटर पर है कर वही सेशन आइडी जैसे ही एंटर मारेगा आपका पूरा का पूरा महापे कंप लॉगिन दिखा देखना है लाइट देखना है मैं डीडर्स दिखा रहा हूँ है ना मतलब अभी मै से प्रॉपर इंस्टॉल नहीं होता है तो इसलिए मैंने आप एक नहीं तरीका आप लोग के लिए लाया है और मैं यहां पर आप लोगों को वो तरीका दिखाऊंगा कैसे क्या किया जात है यह सब पता होना चाहिए मैं सेशन कू कीज यह सब चीज़े हैं क्या सब आपको देखाऊंगा सम्टेंज ऑल्सो कॉल्ड एजए सेशन की तु गें ऑन अथराइज एक्सेस तु इन्फरमेशन और सर्विस इन कम्प्यूटर सिस्टम किसी भी कम्प्यूटर सिस्टम पर कोई सर्विस एक्सेस कर रहा है आप इंटरनेट के त्माद्यम से अपना ऑथन्टि अपर गलतियों के चक्कर में अपना ध्यान तो कैसे आपके साथ हो सकता है यह मैं आप लोगों को लाइप दिखाऊंगा कैसे लोत सबसे पहले आपको मैं दिखा देता हूं कि सबसे पहले आपको मैं दिखा देता हूं कि कोपीज केकज और कुशिस तरीग करने के वाद आपको कुछ इस तरीक शॉक्स आ जाएगा इसमें अप्लिकेशन के अंदर आजाओ अप्लिकेशन के अंदर देखो Facebook का है और यहां पर दिया हुआ है SD और ऐसे ही कहीं न कहीं यहां पर चेक करेंगे तो session ID भी देगा आप इसको थोड़ा सा इधर कर लो session ID देखने के लिए आपको थोड़ा सा cookies के अंदर यहां पर इसे session भी यहां पर कोई पर्टिकूलर इस्टेबिस नहीं है तो इसको इसको रिफ्रेस कर दो और रिफ्रेस करने के बाद अब देखिए यहां पर कुछ अपडेट होगा I think this is the session ID ओके तो यह हमारा सब्सक्राइब देखाता है इसके अंदर password करने का और हर चीज का option होता है आप जो यहां पर सब कुछ यहां पर सेव होता है इन सब चीजों पर कभी भी जो भी आपके डिफॉल्ट ब्राउजिंग है पासवर्ड डिटेल्स है यह सब आपको डिलीट करना चाहिए अब ब्राउजर पर सेफ कर देतो प्रोफाइल बनाके तो यह सब सेफ आइडिया नहीं है कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए ओके तो फिलाल यहां पर अभी मेरा एक ब्रेक होने वाला है तो मैं भी इसको दिखाता हूं आगे पर कुछ थियरी को एक्स्प्लेइन करके प्रॉपर तरीके से क्या है कैसे है तो सिसन हाइजैकिंग में आपका क्या-क्या लॉस हो सकता है इसको डिटि प्रोटेक्टियूर इंफोर्मेशन फॉन सेशन हाइजैकिंग से आप अपनी इफोर्मेशन प्रोटेक्टिक ऐसे कर सकते हैं स्टेप नंबर वन अगर आप यहां पर लुखेंगे दो नोट सेव आईडी पासवर्ड इन ब्राउजर कभी भी अपने ब्राउजर पर अपना इसी भी तरीक एक इंफोर्मेशन एक्सेस करने के लिए ना जाया कभी कभी आप जब गूगल करके कोई ऐसी इंफोर्मेशन डूर्टे जैसे पाइरेटेड मॉवीज हो गया इस सब चीज़ें तो आप एक इन सिक्योर वेब साइट पर जाते हो आपको वार्निंग मिलती र दाउंडोड फियोंज में और यह सब चीज़ें क्लियर ईडी पासवाड़ संब्राउजर ड्राऊजर से हमेसा स्थ्रेड और अप्रेक कर Нď sein प्लोंभिजन यहां पर नॉट है दो नहींत लॉग यहां पर नाट है दोना अफ्पासर ऑर इन च्टी अमस्यला काशि कि यस आपका एकांट सेक्योर रहेगा साइब करें आप जातके प्रेंट आउड निकल वाने के लिए करीप उसका यसी भी लोग भलतिया करते हैं इंटर्नेट को फ्री मस्तेमाग तर्फिना यह सब काम करने की कोशिश करें नहीं तो छूटी सी जल्जी आपकी बहुत अबड़ी प्रवादिया कर सकते हैं आपकी इंफर्मेशन है कर लिया सकते हैं क्योंकि पॉब्लिक इंफर्मेशन में जाते हैं मेरा तो नेट्वा बहुत स्वर्च रहा है वाई चलो होटेल का यूज कर लिया सची में बड़ आपको पता है कि बहुत सारे ऐसे स्कैमर्स होते हैं वह सब्सक्राइब जो इनका प्रॉपर पैसे को भी आपकर यही चीज़ नहीं हो सकते है कि कोई पैसा लेकर उनको बोल रखता हो कि जातना काशी करो है कर अड़ेकर खुट जाकर उस होटेल में रूम लेकर आप तो इन सब चीज़ों पर भी हमें ध्यान देना चाहिए और कभी भी पॉब्लिक एरिया का यूज ना करें प्लस अपनी इंफर्मेशन पॉब्लिक एरिया में ले जाकर ना सेल करें खुद नहीं करेंगे तो आपकी इंफर्मेशन लगबग में सिक्योर है अगर खुद आप स्टार्ट किया जाता है और इस सब चीज़े कैसे होती है एंड शोचल इंजिनिरिंग यहां पे दिया हुए है सोचल इंजिनिरिंग का थोड़ा सा पार्ट यहां पे है मैं इसको भी चरह से एक्स्पलेइन करना चाहूंगा सेशन हाईजैकिंग सोचल इंजिरिंग यह दो तो वहाँ पे social engineering और जो इसे सा hijacking और तरीके का attack किया जाता है वो due to human nature of trust. Social engineering कैसे हो जाती है? जब आप लोगों पर या social media पर ठालतों लोगों पर भरुशा कर लेते हैं, unknown person पर थोड़ी सी बात करने को आदे हैं, जब फ्रेंड बना लेते हैं सक्चीज़ें. तो यह unregulated access of your information, lack of security, age, age को मैंने आपे क्यों mention किया हुआ है, age determine करता है कि अप किस age में हैं और किस तरीके के लोगों से बात करना चाहते हैं, तो depending on your age criteria, यह भी matter करता है कि कोई मांग या younger है भी इसका चीज सारु रहा है, तो differently ऐसे लोगों को मांगे कोई ऐसे female की तरफ से message मंदब एक तरीके का behavior को उनको देख करें सब चीजें, तो ऐसा भी पूरा पूरा एक मतलब analysis करके ऐसे target भी बनाए जाते हैं, तो always यहाँ रखें, job offer, 50% scam चलता है, और चाहँ देखो तब यह job, यहाँ पी निकलाव, आप निकलाव, आप निकलाव, डेटा कलेक करके फिक बेच देना, यह सब चीजें चलता है, तो कभी भी ऐसे job portal पर विजित ना करें, job portal पर apply करने से पहले verify करें, company के बारे में, हाँ चीज के बारे में, dumpster diving, मतलब की एक तरीके का आप कंदे पर कंदा रख कर, या आप trailway station, bus station कहीं पर काम कर रहे हैं, और कोई आपके बगल में बैठा है, और आप password आले, mall में shopping करें, card की detail डाला, उसमें scan करा, और आपने वहाँ पर नमबर डाल दें, पीछे से, दर सोब लाइन में लगें, सब देख रहे हैं, ओके, यह क्या है, यह गलतियां ही तो हैं, website पर फादू का login करना है, धरुदर की websites, और identify the unsatisfied employee of company, अगर से परिशान है, उसको भी बहुत सा रहकर, attacker या अलोग target कर देती, कि भाई तुम company के data, यह चीज मुझे बता दो, हम तुम्हें यह दे रहेंगे, वो मतलब पैसा देतेंगे, सब चीज़ें, ऐसा भी होता है, कंपनी वाले भी नहीं बर सकते, relationship with employee, employee के सथ relationship create करके, collected financial account information, financial account क की details पता करके, phishing, email, instant message, customer care executive, यह सारे एक तरीके का बता सकते हैं, जरिया हैं जिसके तूरू online, social media पर, या लोगों को आजकल बेवकूफ बना कर, उनकी information निकालने का काम किया जाता है, definitely यह सब चीज़ें करी जाती हैं, और बहुत आसानी सा कर अटेकर इनका इस्तिमाल कर स यह होगी और आपको समझना चाहिए इसको प्रॉपर तरीके से, तो हम यहाँ पर लॉगिन करते हैं, अपने computer system को, और उस पर perform करते हैं, कि कैसे करना है, यहाँ पर system, lab, perform, हम यहाँ पर आजाते हैं, अपने windows sharing की machine, तो यहाँ पर मैंने माल लिया एक browser open कर रखा है, जिस पर मैंने प्रॉपर तरीके से, अपना system पर कुछ काम किया, चलो मैं यहाँ पर firefox पर login करते हूं, और ध्यान रहाँ, मैं एक अपना particular, कोई transactions करने के लिए, या कोई financial information को login कर लिया था हूं, वैसे, मैं यहाँ पर कोई भी public information यूज नहीं कर रहा हूं, demo purpose लिए सब websites, मैं इनको आप यहाँ पर अपना क्या कर सकते हैं, काम कर सकते हैं, तो मैंने यहाँ पर testfire.net की website open किया, और इस तरीके से, अब यहाँ पर sign in का option, sign in मैंने किया, अब इसका username, password मुझे पता है, मान लिए मैंने इसका username दिया, और इसका password दिया, और मैंने यहाँ पर login कर लिए, अब demo purpose के लिए website है, यहाँ पर देखो दिखा हुआ demo site हों लिए, तो आपने यहाँ पर क्या करना, अब यहाँ पर भी इसी website को login करो, यह क्या करेगा, अगर माल यह आपकी session ID किसी भी hacker attacker, sorry, किसी भी hacker attacker को मिल जाती है, तो वो क्या करेगा, आपके session को अपने browser पर login करने में देर नहीं लगाएगा, जैसे testfire.net यहाँ पर अभी देखो, sign in को option माल रहा है, अगर मैं इस पर click करूँगा, तो यह username password माल देखा हूँ, बिना username password के login नहीं हो, मैं back कर देता हूँ, या तो मैं यहाँ पर sign in पर click कर देता हूँ, no issue, यहाँ यहाँ username password नहीं डाल रहा, अब मैं अ अपना दूसरा browser open करता हूँ, right click करता हूँ, inspect element पर click करता हूँ, and थोड़ा सा मुझे यहाँ पर wait करना है, आपको यहाँ पर session ID मिल जाएगा, लगबग में, performance, memory के अंदर, no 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 no, storage में आपको आजाना है, okay, storage में आने के बास देखो, cookies के अंदर आप आजाओगे, cookies को delete करना इसलिए जरूरी है, आपको अभी पता चल जाएगा, बहुत जवर्जस्त जट कलर में मला है, अब यहाँ पर देखो, आपको यह जो session ID दे रहा है, जे session ID, इसके just सामने का यह जो ID है, इसको आप क्या कर लें, copy कर लें, और यहाँ पर देखो, यह सौरी, यह तो मेरा क्या ह option आ रहा है, मतलब sign in है, ओके, तो sign in के बाद जो आपको session ID मिलती है, उसको copy करना है, और इसको आटा देना है, दूसरे browser पर आना है, जो कि देखो, भी sign in का option मांग रहा है, अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, right click करेंगे, और inspect element पर आ जाएंगे, and यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसको zoom कर लेता हूं, क्योंकि अभी भी देखो, यहाँ पर login करने का option मांग रहा है, sign in का, zoom करने के बाद यहाँ पर application के अंदर आना है, अब यहाँ पर cookies की information मिलेगी, वैसे यहाँ पर धेर सारी information है, session वगएरा भी दिया हुए, यहाँ पर session की details, keys वगएरा, यहाँ पर कु आपको cookies के अंदर आना, टेस्क फायर पर, यहाँ पर लेको यह दिया, आपको इसको क्या करना, select करके delete करना है, और जो भी आपने यहाँ पर use किया था, उसको यहाँ पेस्ट कर दिया, enter किया, और यहाँ से मैं इसको कर दिया, close, अभी देखो, कुछ नहीं दिखका था, और यह बंदा, जैसे ही अपना browser refresh करेगा, देखना है, sign in क्या हो जाएगा, यह sign off, मतलब आप login कर गए, okay, login हो गया, आपका session login हो गया, यह सब चीजें होती है, आपके session ID को, अगर hack कर लिया जाता है, तो, अतलब की session ID या cookies वगरा हमेशा delete करके रखना चाहिए, नहीं तो, आप का account कितनों के पास जा सकता है, no idea, so this is very much important कि आपको अपना session ID, या अपना cookies, अपना browser up to date रखना है, antivirus वगरा, firewall वगरा update रखना है, वैसे हाँ पर firewall से कोई मतलब भी नहीं है, when service में access कर लिए जाएंगे, internet के मार्यां से, main मकसद यही है, कि browser यह नहीं है, कि market में बहुत सार पता निकाउन काउन से दूड़ा करकट के browser मिलते हैं, आप सब लोग इस्तिमाल करते हैं, उस पर different different तरीके क्या काम करते हैं, आपको लगता है कि यह तो कोई दिक्कत नहीं है, हमेशा अपना दिमाग खोल के रखो, और किसी भी unknown browser पर पहले तो download मत करो, कि यह browser fast चलता है, आप हार एक browser पर trust करें, Chrome है, NAND Chrome है, Firefox है, यह दो plus Internet Explorer है, Microsoft Edge browser है, इस सब काफी popular browser है, आप इनका इस्तिमाल करें, मतलग कि आप Linux होगरा में तो Firefox इन सब चीजों पर trust है, इन पर काम करें, ऐसी websites ना open करें, जहाना पर कोई security नहीं, HTTPS की website नहीं, तो definitely यहाँ पर यह सारी चीज करेंगे, और किसी भी ऐसे बने पर trust ना करें, 11 नमबर पर डॉस अटेक कैसे करना है, आपको मैंने दिखा रखा है, डॉस अटेक कैसे करना है, flood कैसे बेजना, HP 3 कैसे send करना है, सरी चीजिए, now web server, okay, web server actually काफी important है, क्या आपको बता है कि जब आप किसी भी website पर अपना debit card, credit card, username, password, register करते हो, तो आपकी information भी निकाली जा सकती है, live देखना है, live देखना है, comment करके बताओ, yes, yes, live देखना है, तो बिल्कुल हम समझ जाएंगे कि ये वाला lab देखने जारो सभी लोग, but before lab, comment टेक करो, मैं बता रहा हूं कैसे live इसका होगा, comment करके बताओ, yes, live करना है, क् कि मैं यहाँ पे आप लोगों को पहले web server समझा दो, फिर live दुखाता हूं कैसे क्या होती है, तो सबसे पहला part यहाँ पे देखो, web server is a computer system that store, process and deliver web pages to the global client via HTTP or HTTPS protocol, hypertext transfer protocol के माध्यम से, website को एक computer system से, हजारो लागों करोडों लोगों के computer system पर access कराया जाता है, यह से facebook.com, google.com, instagram and gmail.com, बहुत सारे .com आप देखते हो, these are the web pages, और यह कहीं न कहीं किसी server पर बनाये गए हैं, वहाँ से update किये जाते हैं, वहाँ से, मतलब यह host करे गए हैं, और हम लोग यहाँ से उनके यह viral को यह उनका नाम डालकर access करके, उस पर जो information है, उसकी information अपने computer system पर देखते हैं, learning के लिए, earning के लिए, बहुत सारे पामे के लिए, तो अब यहाँ पर, जो web browser होता है, जब किसी computer system से, internet के मादियम से, किसी server पर request डाली जाती है, अब मारिया, यह web browser xyz है, कोई selling company है, ओके, कोई selling company है, आपने यहाँ पे, अपना credit card, debit card का, सब कुछ save कर रखा है, प्लस अपना mobile number save कर रखा, bank detail save कर रखा, अपना username save कर रखा, password save कर रखा है, और भी बहुत सारे information हम लोग किसी भी server पर save कर देते हैं, तो अब देखो, उसमें कैसे scam किया जा सकता है, यह live अगर आप देख लेंगे, तो इस तरीके का काम भी करना साहथ छोड़ दे, और अपन कैस निकाली, जहां कहीं भी लेंदेन करना है, उससे कर सकते हैं, बाकि अगर trusted platform है, तो लगता है कि यह तो सही है, तो आप अपना लेंदेन करिए, ऐसी websites पर लेंदेन करिए, कोई दिक्कत नहीं, बढ़ाँ जहां तक आप अपनी information, internet पर upload होने से बचा सकते हैं, बचा जो information आपने internet पर चाहे private या publicly upload होने से बचा लिया, वो information आपकी हमेशा lifetime safe है, जो आपके पास है, आपके मतलब की अपने पास है, तो वो information कभी भी leaked नहीं होगा, लेकिन अगर आपने कोई भी information ऐसा किसी public internet पर upload कर रखा है, तो not possible कि आप इसको 100% safe रखता है, तो यह सब information service windows, जो server होते है, Microsoft के server होते है, उन्पे IIS की service चलती है, और जो Linux के server होते है, उन्पे HTTPD या Apache की service चलती है, जिसके त्रू डिफरेंट डिफरेंट साइट की, मतलब वेबसाइट बनाई जाती है, डिफरेंट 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 टाइप्स की, और उसको आजा client तक महु पीछे एक reason होता है, जैसे कि मालिया, आपने अपने computer से उस website को access किया, और उस पे कुछ username, password से login किया, अब यह जो web server है, यहाँ पे तो एक web page है, लेकिन इसका एक क्या होता है, database होता है, और यह database, यह मैं SQL अगला chapter भी यहाँ पे add करके पढ़ा रहा हूं, SQL injection type का, तो यह web pages क पीछे क्या होता है, कि एक database बना होता है, जिसको बोल सकते है, SQL database, Microsoft के गवरा डेवलब किया गया है, यह SQL database, और इस database में, आपका web page थो ठीक है, web server का part हो गया, जो कि अगर unknown web server है, तो आपका username password तर नहीं काला जा सकते है, बढ़ आपने जो authentication सेव किया हूँ, वो जो server के पास save हुआ है, आपका credit card, debit card, name, mobile number, घर का address सब कुछ, वो उसके database server में, row and column के माध्यम से save किया होता है, यह server पर storage लगा होता है, उसके अंदर पूरा का पूरा आपका data जाकर save होता है, अब यह आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा, यह backend का का काम होता, front पे आपकी website दिख रह आपका server चल रहा है, जहां पे सारी information store होती है, आपकी photo, video जो भी upload करते हो जाकर आपकी website के अंदर है, उसके hard disk में store होता है, और उस hard disk के अंदर की information को extract कर लेता है, like दिखाऊं वाइस को, okay, कैसे यह सारी चीज़ें होती है, create hydra attack requirement और यह सब चाहिए, पहले तो web server पे एक attack क करके, देखते हैं कि web server को हमें कैसे safe रखना चाहिए, अगर security SSL की लगा कर रखते हैं, तो definitely काफी ज़्यादा safe हो जाएगा हमारा environment, but अगर आप safe नहीं रखना चाहते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप public internet पर अपना details share कर दीजिए, थोड़े समय के बाद आप खुद नह कर पाएंगे, आपकी details क्या थी, चलो मैंने यहाँ पर login कि अपने काले index machine को, और definitely मैं यहाँ पर hydra attack करने माला हूँ, hydra attack के थुरू आप FTP, web server पर attack कर सकते हैं, FTP पर attack कर सकते हैं, मैं live आपको एक छोड़ा सा दिखा रहा हूँ कैसे क्या होता है, इन सम चीजे से क्या होता नहीं होती है, मैं दिखा रहा हूँ यहाँ यहाँ पर क्या करना आप लोगों, जैसे simple apt यह मैं यहाँ पर लिख दू, sudo apt install vsftpd and enter कर देता हूँ, मैं यहाँ पर, अपना password देकर enter करता हूँ, मैं पहले FTP server यहाँ पर बना देता हूँ, यह छोटा सा software है, तुरंत run हो जाए दिखा दूँ, और मेरे computer की IP 192.168, 184.147 है, and read कर रहा है, यह information, तो 85% पर यह बेट करा रहा है, कोई रिकत में, software install हो रहा है, ओके हो गया, यह मारा browser भी open हो गया, तो browser पर भी रखते हैं, साइड में, software community install हो जाना देखते हैं, 60% install हो गया है, 80%, ओके हो गया, अब आपको देखना है, पहले systemctl status space vsftpd.services, enter, और यह service running में है की नहीं है, तो service अभी क्या है, inactive है, dead है, तो access तो नहीं होगी, तो इसको start करना पड़ेगा, systemctl space start vsftpd.services, enter, और यह password माने राम का authentication के लिए login कर दो, और यह service start हो गया, दुबारा से अगर इसका status चेक करेंगे, तो देखे service active running दिखा रहे, simple, आपकी एक website ftp, server open हो गया, अब यहाँ पे आप लिखिए ftp colon slash slash, and 192168.184.147, enter, आपका यहाँ पे ftp server access हो जाएगा, बढ़ यह username password मान रहा है, और मुझे नहीं पता इसका username password, आपके system का root force यहाँ पे डगर सकते हुआ, hydra, x hydra यहाँ बेस्टेमान कर सकते हैं, x hydra, x hydra, enter कर देंगे, यह एक मतलब की live physical environment यहाँ पे open हो जाएगा, ftp, colon slash slash 192168.184.147, target list यहाँ पे, target list यह पूछ रहा है, तो target की कोई list नहीं है, simple हम क्या कर देंगे, इसको ऐसी ही रहने देंगे, and सब कुछ ऐसे ही है, password में आ जाएंगे, username आपको अगर guess करना है, तो guess कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे आगे देखे दिया हुआ है, username list भी add कर सकते हैं, अगर username आपको पता है, तो भी कर सकते हो, नहीं तो username की list यहाँ पे add कर दीजिए, अब माल लिया कि मैं desktop पर आ जाता हूँ, my password list एक डिक सेंब भी मैंने save कर रखा, इसको रख दिया, password में your password या password list, तो password list में भी मैं यहीं कर देता हूँ, and सब कुछ okay कर देने के बाद, finally इधर तो कुछ नहीं करना है आपको, agitts आपको try reverse logging, try empty password, try यह सब चीजे, नहीं करन है, agitties रहने देना है, number of task, task solar, time out 30 second के अंदर यह अपना attack start, जितनी बार कर सकता है करे, और यह सब चीजें हो गई, specify details, यह सब कुछ start में आकर, आपको क्या कर देना, start कर देना है, start करने के बाद, थोड़ा सा वेट करोगे, तो definitely यहां भी कुछ करने की कोसिस करेगा, उस particular URL पर attack करने की कोसिस करेगा, तो आप देख सकते हैं, नहीं तो फिर आप इसको try कर सकते हैं, one hour, two time, three time, ऐसे कुछ, तो hydra invalid session यहां पर दे रहा है, okay, तो यह ग्राफिकल वाले मेंना, ग्राफिकल थोड़ा सा issue करता है, इसका सबसे based है कि आप यहां पर लिखिया चुबाई DR और enter कर दीजिए, यह आपको एक इस तरीके का link देगा, जैसे आप hydra space-l, user password यह सब चीज़ें दिया हुआ, okay, यहां पर देखो target दिया, तो आपको यहां पे लिखना है, hydra hydra space-l, l मतलब आप यहां पे specify कर रहे हो, अपना particular user के लिए information, तो user की जगह, आपको simple, आपका related को रहे हैं, और यहां पे, या तो उस password, उस list के अंदर साहथ, वो user name नहीं available रहा हूँ, तो यह भी चीज़ यह हो सकते हैं, तो मैंने यहां पे user लिखा, kali और space दिया, hyphen p capital liter है, और यहां पो मैंने password दे दिया, slash home, और मैं इस समय किस्ति लागी हूँ, kali से, इसका desktop, और my password list यह यहां पे है, और मुझे attack कहां पे करना, ftp colon slash s 192.168.184.147 अब मैं यहां पे क्या करूंगा, enter कर दूंगा, यह attack की तयारी कर रहा, इसको एक दो बार try करना है, और इसने user name login करना दिखा दिया, user name इसने क्या डूडा, user name kali है, और इसका password भी kali है, जड़ा सा try करके देखते ह user name kali और password kali, enter, आप यहां पे login कर ले, this is the hydra attack for your ftp server, brute force करके आप इस तरीके के attack को perform कर सकते हैं, और इस तरीके से किसी के system को, या किसी के file transfer protocol, जिसके अंदर data रखा हुए server के अंदर, उस पे attack perform कर सकते हैं, तो so much interesting, ओके, बहुत अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है, चलो, अच्छा हुए, मैं, machine मैंने पुरी तरीके से पूरा refresh करके रखा हुआ है, proper काम कर रहा है, नहीं तो last push रहा है, तो बहुत time रहा था, आप लोग टेडिट करके video मिलती ही, बड़ उसमें क्या होता है, तो वेट करना बढ़ जाता है, और उस system है, हमने की विज़े से problem होता है, सारी चीज़ें का problem, यह सब चीज़ें face करना होता है, तो बहुत सारी चीज़ें आपने देख लिया, now next, कुछ और चीज़ें यहां पर discuss कर लेते हैं, कि आपने hydra tag देख लिया, web server की vulnerability, file and directory permission, अगर आपने, अब उसके virus वगएरा की file और जो कुछ भी है, रखा जा सकता, upload किया जा सकता, FTP, file जिला बगएरा का इस्तेमाल करके उसके अंदर किसी भी तरीके की information upload करी जा सकती, आपको नहीं पता, तो file जिला एक अलग topic आ जाएगा, but अगर comment करेंगे आप लोग तो मैं उसका dedicated video shoot कर द जितना भी query आता है, आप लोग भी पूछो cyber security ethical hacking से related, direct किसी third party पर perform नहीं, जो हम अपने machine पर या जो हम अपने demo sites बना कर सकते हैं, उसी पर करेंगे, okay, मैं यहाँ पर किसी भी तरीके का किसी another resource का इस्तिमाल नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ अपने resources मैं इस्तिमाल कर जबी भी आप try करोगे, तो you should always follow these rules, otherwise problem create होगी महाँ पे, तो improper installing of server with default detailed password, अगर आपने proper तरीके से default username password से login करा है, server को install किया है, तो भी problem होगी, default administrator account से login किया, तो भी problem होगी, improper authentication, सबको free free authentication देते जा रहा हो, सभी लोगों को किसी भी तरीके करें, direct की permission देते जा रहा हो, तो ये भी harmful होता हमारे लिए, admin account का permission सभी को नहीं देना है, जिसको जरूरत लगे, उसी को दो, misconfiguration of service and any other private details, अगर कोईसी भी तरीके कि private information आपने इपने server पर login किया, और किसी और को वो sell करी गई है, किसी और को share कर दी गई है, किसी ने उसको देख लिया, कहीं सब भी, तो problem हो जा जादा दिन फिर चलने ही, okay, तो यह सचीज है, बड़ अगर आप किसी भी ऐसी website पर विजिट कर रहे हो, जहां पे STTPS लिख कर नहीं आ रहा है, तो वो जी जयाद रखेंगे, यह STTPS क्या होता है, बहुत सारे लोगों को ऐसा तो नहीं, यह सचीज है नहीं पता, तो जब आप कोई website open करते हो न, जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, google.com और मैंने इंटर कर दिया, now you can see STTPS, यह secure website, okay, तो यह सब चीज हो जाता है, तो how to perform FTP attack using Hydra tool, मैंने आपको दिखा दिया, X Hydra पे आप लोग try करना देखना, X Hydra पे username भी डालने का option आ जाता है, बट अगर जो advanced label पर सीखेंगे, वो तो definitely एक बर्क दिखाना होता है, उनको भी तो उसके पीछे बढ़ जाएंगे जब तक कर नहीं है, यह सब चीज है, and definitely आपको server बना कर, मैंने अपने server को बना कर दिखाया, इसलिए, तो okay, यह सब चीज होती है, now next topic as keyword database, जिसके अंदर क्या होता है कि website पर जब कोई information आप save करते हूं, जो मैंने भी login details कुछा, username, password कुछा, mobile number, debit card, credit card की details, तो कही ना कहीं back end में, जाकर एक इस storage में save होता है, Microsoft ने SQL server बना रखा है, Linux ने Apache server बना रखा है, जिसके माध्यम से, यह सब क्या होते हैं, कि backend में website को host करने के लिए, यह row and column information user का रखने के लिए बनाया जाता है, तो कैसे यह SQL server काम करता है, यह इसका data कैसे निकाला जा सकता है, SQL के अंदर कैसे घुसा जा सकता है, यह भी मैं आप लोगों को live दिखाऊंगा, कैसे दिखाऊंगा, क्या मैं like दिखाता हूं, comment करके बतादो बिल्कुल कि SQL server live, अभी देखो, मैं यहां तक read कर चुका है, पहुंच चुका है, okay, definitely यह सारी चीज़ा होती है, तो फिलाल यहां पर हम लोग start करने वाले हैं, कि how to perform live attack on SQL database, okay, तो start करते हैं session को, SQL database कैसे attack करना है, तो कैसे perform करना है, step by step दिखाते है, मैं यहां पर perform करने वाला हूं, SQL database के अंदर कैसे penetration करा जा सकत आप एक website यहां पर open कर लेजिए अपने काली connection शेंबर, और मालियक यह एक website है, test.php.worldwave.com, okay, यह एक demo website है, इस के भी आप कर सकते हैं, अपना practical perform, and इस website के तुरू जास्ट आपको अपना terminal, मतलब एक terminal open कर लेना है, simple, and terminal open करने के बाद, simple मैंने यहां से कर दिया, ओके, थोड़ी आवाज का last video में थोड़ा issue था, तो ज़्यादा मैंनत करना पड़ा, यहां पर देखिए क्या करना है, आपने terminal open कर लिया, terminal open करने के बाद, आप यहां पर एक last topic यूज़ करने वाले हैं, जैसे, यह प्रापर तरीके से visible होगे window, अब यहां पर मैं क्याम करता हूँ, अपना your cart में आ जाता हूँ, और यहां पर login वाले पर आ जाते हैं, और यहां पर कुछ details login है नहीं है, doesn't matter, बट यहां पर मालिया की categories भी आ गया, your cart आ गया, इसे categories में आ गया, कोई भी एक ऐसा, मतलब URL open कर लेना है, जहां पर कोई data रखा गया, तो मालिया posters बगेरा है, painting बगेरा है, यह, मालिया की यह particular data में से, मैंने यह पूरा का पूरा यहां से यह, यहां तक copy कर लेना, यह एक URL है, अब जो आपका यह URL है, इसी पर मैं क्या करूंगा, पूरा लैप पर आप करूंगा, अब यहां पर मुझे type करना पड़ेगा, in URL, ओके, SQL map space, iPhone U, U मतलब URL, और मैंने यहां पर URL को एंटर कर दिया, और जैसी मैंने एंटर किया, तो इसके बारे में कुछ information है मिलती है क्या, let's check, तो यह कुछ start कर रहा है, इसके बारे में search करना, check करना, और यह सब चीजे, तो yes, इसके database को read करने देते हैं, yes, इसके database को read करने देते हैं, और देखते हैं, क्या information यह read कर ले, थोड़ा सा, दोनों के बीच, यह information अपना read कर ले, और यह सब चीजे कर ले, okay, मैं इसका font थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, testing चल रही है, यहाँ पर, no issue थोड़ा सा wait करना है, अब इस lab में हमें थोड़ा सा ज़्यादा wait करना पड़ेगा, क्योंकि यह पूरा का पूरा एक server के अंदर database access करने के लिए command दी गई है, और यह सब चीजे करा जा रहा, तो ठीक है, करने देता है, information access, one to twenty column injectable, इसके अंदर एक से बीस column ऐसा है, जो injectable है, जिसके अंदर अपना program या जुगारा लगाए जा सकता है, तो चलो देखते हैं, क्या ऐसा है, आगे और भी चीजे में मिलने वाली है, this is not enough detail, थोड़ा सा और यहाँ पर time देते हैं, इसको, ओके done, तो इसने बहुत सार इंफर्मिशन रीट करा होगा, और कुछ यहाँ पर details भी इसने बताया, अभी कोई details ऐसी नहीं, जो उपर आप पढ़ें और देखें, आपको simple, आपको ऐसी रहने देना है, और इसने कहा रहा है कि जो डेटा फिच किया है, वो डेटा इस्टोर करके इसने रख लिया, कहाँ पर home kali.local share sqlmap output testphp.wallmap.com, यह location है, जहाँ पर इसने एक फाइल से किया, आप उसके अंदर जाकर देख सकते हो, क्या क्या information है, बट अभी मुझे नहीं वहाँ पर जाना है, मैं यहाँ पर next command चला database मुझे यह बताएगा, तो इसके अंदर जो database available दिखा रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हो, दो database है, पहला एक ACUART और दूसरा information schema, तो यह दोनो database में जो पहला database है, ACUART, इस website पर आकर देखो, ऐसा कुछ है क्या यहाँ पर, ठीक है, यह website का नाम है, तो ठीक है, मतलब अब तो हम चलते हैं, इस database के अंदर पहले चेक करेंगे, क्या मिलता है, और नहीं अगर को information मिलती है, तो हम इसके अंदर चेक करेंगे, तरीका similar है, तो यहाँ पर ACUART लिखना पड़ेगा, तो simple मैं यहाँ पर लिखूँगा, DBS जो लिखा हुआ है, इसको मैं हटा दूँगा, हाइफन, हाइफन से, पूरा हटा दिया, अब मैं यहाँ पर हाइफन कैपिटल डी, और database का नाम यहाँ पर क्या दिया है, A-C-U-A-R-T, okay, A-C-U-A-R-T, spelling गलत नहीं होना चाहिए, हाइफन, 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 user information, यह सब information है, तो really आप देख सकते हो, home categories artist, your card, guest book, बहुत सारी information है, बट इसने और भी कुछ hide है, यहाँ पर जो निकाल लिया, okay, तो हमें यहाँ पर user ले, information ग्रूदना है, अब हम क्या करेंगे, सेम यह task हटाएँगे, हाइफन, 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 टी हटा देंगे, और और फिर database का नाल, मुझे user, users का database ढूटना, और इसका column से, o, l, u, m, m, और enter करेंगे, अब यह column निकालेगा, उसका, okay, this is the column detail, यह कुछ अलेगी, column आ गया, अब तो यहाँ पे, देखो, यहाँ पे, आठ, आठ, कॉलम इसमें दूड़ा, पहला column में यह क्या दे रहा, address, card, cc, credit card, detail, email, address, name, password, phone, number, यह, इसमें ज्यादा details है, अलग में कुछ categories, id, और कुछ दिया हुआ है, फिर आगे चलके कुछ और दिया हुआ है, तो column number में यहाँ पे, पहला वाला जो है, users के information में, इसी को मैं add करता हूँ, और इसी के, डिये, आगे perform करता हूँ, तो मुझे थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना होगा, कि अगर मैं सबसे पहले देखू, यहाँ पे address है, तो address में क्या दिया हुआ है, सबसे top पर आ जाते हैं, 3 है, 4 number पर यह सब कुछ है, यहाँ पे address, और address लिखा है, यहाँ पर यहाँ पर सबसे पहला हम लिखते हैं, यहाँ पर यूनेम, यूनेम, कॉमा, और दूसरा क्या था, पासवर्ड, उसके बाद address, उसके बाद, कॉमा, एड्रेस था, उसके बाद, इमेल, कॉमा, सीसी, कॉमा, फोन, ओके, और इतना बहुत है, हाइफन, हाइफन, डियू, एम, पी, डंप लिखते हैं, और एंटर कर देते हैं, देखते हैं, कुछ इंफर्मेशन यह देता है कि नहीं, तो यह क्या कह रहा है, अभी कुछ नहीं इंफर्मेशन देना, बोला, डंप्स, एंटर, ओके, कोई बात ही है, तो कहीं ने कहीं कुछ गड़बर हुए है, हम सी को कैपिटल कर देते हैं, ओके, डंप, सी को कैपिटल करके एंटर करते हैं, केस्टिंग स्टार्ट कर दिया, सी कैपिटल लिखने पर यह स्टार्ट किया, एंड लॉगिंग बैक टू पार्सी रूनियन टेक्निक कुछ ये इस्तिमाल करने की कोशिस कर रहा है और यहां पर हम लोग फिर थोड़ा सा सर्च करके देखेंगे इसने यूजर नेम पासफ़र्ड मिल जा तो फिर तो हम लॉग इन करके इसकी डीटेल्स देखी सकते हैं ओके कुछ सर्च करने की कोशिस कर रहा है इसको एक दो बार ट्राई करेंगे देखेंगे कुछ इंफर्मेशन रिट्रीव करने की कोशिस कर रहा है तो इसको अबार नहीं करना है लाइव यह आप किसी उसके अंदर देख रहा है मतलब यह इंफर्मेशन यहीं पर यूजरनेम पासवर्ड का पूरा कॉलम डिस्पले कर देता है अब यह थोड़ा टाइम लगा रहा है तो कुछ कर नहीं सकते और यहां पर सारी चीजें तुरान हो ही देएं आगे का प्रासेस भी चला इसको ओने देंगे तुझारूर यह स्केंड करेगा एंड़ अधर्डरेस इसरी इमेल में पास पूर्ड ओके तो अफकाम करते हैं इसको अब वार्ट कर देते हैं अधर्रेस इसरी इसरी आप तो यू नेम के जगा एक सिक्वेंस में दे देते हैं एड्रेस, cc, cc के बाद क्या था देखो इसने यहां पे ब्लैंक ब्लैंक निकाल लिया था मतलब हमें बहुत नहीं करना चाहिए था यूजर नेम, password, address, email, cc, phone, सब निकालना यहां पे यह निकाल ले था बट मैंने destroy कर दिया चलो ठीक है एक बट प्रापर तरीके स्फिर से दे देते हैं मैंने यहां पे क्या क्या दिया था address, cc, email, name, pass, email, name, pass, phone, email, name, pass, phone, ok आजाते हैं last में email, email, name, pass, password, phone, uname, bus, and hyphen, hyphen, d, yu, m, p, enter अब यह एक तरीके का sequence जैसे वहां पे उपर दिखा रहा था मैंने उस type में दे दिया और यहां पे यह फिर से start कर दिया अब इसको थोड़ा time दे देंगे आपको यह information निकाल के देदेगा यह एक बार information अगर निकाल के रख लेता और दुबारा जब इस पे आप perform करेंगे तो उसको time नहीं लगेगा वो तुरंत result आपके सामया देगा बट जब first time आप करोगे इस lab के लिए especially आपको wait करना पड़ेगा तो हम यहां पे wait नहीं कर सकते हूँ कि live है और यह सब चीजे retrieve करना information और यह जरूर आपको information निकाल के देगा चले इसको ऐसे हम छोड़ देते है हैं आगे चलेंगे और देखेंगे इसकी lab कैसे perform करी जाएगी और इन सब चीजों पर बात करेंगे तब तक हम थोड़ा सा आगे का theory part पढ़ लेते हैं इसको ऐसी चलने देते हैं कितना time लेता है तो next कुछ हम लोग topic यहां पर discuss कर लेते हैं regarding firewall और बहुत अच्छा सा topic है regarding firewall सब चीजें आपको समझा मैं देता हूं firewall क्या है कैसे काम करता firewall एक तरीके का security application या टूल है यह hardware और software दोनों लेवल पर available है hardware भी firewall का आता है और software भी आता है इस firewall से आप अपने network के अंदर incoming or doing connection पर जो भी packets होते हैं उसको filter कर सकते तो for example आपके network में आप अपने computer पर कुछ का आप अपने computer system पर firewall अगर disable रख देते हैं तो कोई भी hacker attacker आपके system के अंदर असानी से घुच जाएगा अगर firewall enabled है तो थोड़ा सा उसको मैनत ज्यादा करना होता और फिर कहीं उस पर जाकर वो perform कर पाता है तो यह भी सारी चीज़ें होती है definitely आपको उस पर देखना कि firewall के थ्रू क्या-क्या rule create कर सकते हो यह सब चीज़ा firewall पर rule भी create कर सकते हो किसी भी website को block करने से related और यह सब काम कर सकते हैं भी मैं website को live block करके दिखा देता हूं कैसे firewall वगरे कि थ्रू ब्लॉक किया जाता है software based firewall तो incoming और outgoing जो traffic होती है incoming मतलब बाहर से अगर कोई packet आपके network में किसी computer पर रेसीव हो रहा है उसको भी filter करने का काम कर रहा है अगर आपके network से कोई बाहर information send कर रहा है spam website है या कोई data है तो भी वो उसको क्या कर देगा block कर देगा ओके तो इस तरीके की security enable करके एक तरीके का दो मतलब की mediator के बीच में wall है जो की आने जाने के सभी packets को monitor कर रहा है और उससे related security implement कर रहा है application software जो firewall होता है वो थोड़ा साल less secure होता है in compare of hardware based firewall firewall actually boot के समय भी आपके computer को secure करता है प्लस boot होने के बात प्रापर तरीके से full mode पर भी वो पूली तरीके से क्या करता है secure करता है आपके system पर basically firewall के कुछ ऐसे technology या point बनाएगा है console बनाएगा है जैसे IDS IPS IDS का काम होता intruder या intrusion detection system और यह क्या करता है traffic को analyze करता है monitor करता है और related अगर कोई hacker attacker की activity लगती है तो उसको यह क्या करता है आपके system owner को बताता है या एक log generate करके owner को बता देता है या पता चल जाता है यह सब चीजह होती है तो कोई भी तरीके की threat activity अगर आपके network में हो रही ह तो IDS क्या करता है उसको पूरी तरीके से उस तरीके के behavior को अपने system पर scan करके पता करा जा सकता है या उसको बता देता है log बता देता है इन्ट्रोजन प्रिवेंशन सिस्टम क्या करता एक तरीके का ? delect store तो करता ही करता है प्लस अपनी तरफ से उसको destroy करने की कोशिज करता है ऊस threat को deny क्या करता है उस तरीके के bad program को रोकने की कोशिज करता है लेकिन जब वो नहीं कर पाता तेन एक log जेनरेट करके अपनी monitoring team तक मिल जाती है उसका एक proper log मिल जाता है जिसके तुरू monitoring team क्या करती है आपके system को आपके server को पुरी तरीके से उस particular log से related maintenance पे लग जाती है सकचे तो काफी advanced level पर security system या security appliances को इस्तेमाल किया गया ऐसा नहीं है कि बस एक छोटा सा task है और यह सब चीज है बहुत बड़े इस सब चीजे को firewall के फिर आपको Cisco की firewall वगरे की configuration की वीडियो देखना है तो ASC firewall space चमान डालना मेरी वीडियो आ जाएगी YouTube पर आप देख सकते हैं उसका firewall का पूरा details वहां पे दिखाया गया तो firewall के थुरू कैसे आप अपने system पर perform कर सकते हैं मैं आप लोगों को दिखा देता हूं किसे नहीं देखो address, cc, email, pass, phone यह सब चीजे यह पूरा का पूरा इसका column और हर चीज तयार कर रहा है और यहां पर यह attack कर रहा है, empty यह भी दिखा दिया तो फिर से इसमें guess करना start किय है, यह आपको थोड़े समय के बाद देगा, जब first time ऐसा कुछ होता है तो ज़रू इसको wait करेंगे, नहीं तो आप क्या कर सकते हैं यहां पर एक दो बार इसको disconnect करकर करके try करेंगे, तो आपको पूरी details मिल गएगी, ओके, चलो अभी इसको होने देते हैं, अभी हमें उसकी ज़रूरत नहीं है, मुझे क्या दिखाना था है, यहां पर firewall के through कैसे, आपके system पर कोई भी rule create किया जाते है, माल यहां पर हमारा Google Chrome है, और इसमें किसी भी service को, किसी भी port को, किसी भी application को, आप rule based create कर सकते हो, firewall के through block कर सकते हो, सारी चीज़ें कर सकते हैं, ओके, तो simple यहां प देखो Google.com open हो पा रहा है, and then मैं यहां पर Facebook.com open कर रहा हूँ, तो वो भी open हो रहा है, तो हम क्या करते हैं, यहां पर control panel open करते हैं, enter करते हैं, और अभी मैं एक system की hacking दिखाना है, android hacking दिखाना है, wireless का दिखाना है, wireless का मैं यहां पर tutorial नहीं बना रहा हूँ, इस topic के अंदर, तो कि wireless पर already मैंने wifi hacking का video बना दिया, वीडियो डिस्किप्शन में वीडियो का लिंक डाल दोंगा, wifi का step by step lab देख दोंगा, क्या उसी चीज के लिए दुबार record करना, system and security में आ जाने के बाद, windows firewall पर आप आ जाएंगे, और आपको अपने connection के लिए क्या करना है, outbound के लिए, जैसे हम ना access करका है, outbound पर right click करना है, next करना है, और आप लेड़ी देखो, chrome के लिए यहाँ पर block है, बट हम लोग यहाँ से custom पर select करेंगे, next करेंगे, और यहाँ पर this program browse कर लेंगे, और जिस program को block करना होगा, जैसे program के अंदर सारा program तो होता है, तो आप select करेंगे, next करेंगे, और यहाँ पर सारी protocols के लिए, सब कुछ दिया हुआ, port number सभी IP के लिए, okay, okay कर देना है, connection को block करना है, और next करके यहाँ पर chrome 2 कर देना है, और chrome 2 करने के बाद simple आप यहाँ पर okay कर देंगे, chrome 2, 3, 4, 5 यहाँ जो भी आपको नाम लिखना लिख सकते हैं, और आपका यह काम करना है start कर दिया, अब जड़ा से यहाँ पर आकर इसको refresh करेंगे, और आपको result यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, let's see, यहाँ पर कोई भी वेस साइट आप open कर गये, facebook fail हो गया, google.com open करते हैं, यह पूरा का पूरा प्रोग्राम ब्लॉक हो गया, देख सकते हो आप यहाँ तो, ओके, तो यह पूरा का पूरा तरीका होता है, जिसके थूरू आपके system को compromise, sorry, मतलब की block कर दिया जाता है, compromise होने से बचाया जा सकता है, services को बंद करके सक चीज़े, firewall के तुरू यह security नेबल होती है, तो अगर इसकी security की जरूरत नहीं है, तो इसको बिल्कुल disable कर दें, इस तरीके का कोई भी task को सब करने की जरूरत नहीं है, आप इसको बंद कर दें, इस सारी चीज़े, and simple, आप firewall वगर इस तरीके से set कर सकते हैं, एक बहुत important topic मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखा दूँ, बता दूँ, इस सारी चीज़ें, कि firewall और इन सब चीज़ों पर आप काम करी रहे हैं, सब task manage हो ही रहा है, तो कैसे आपको आगे कुछ चीज़ें perform करनी हैं, मैं यहाँ पर दिखा देता हूं, simple, यह माली आपके पास एक machine है, और firewall का setting आपने देखा, यह कुछ इसका details आपको यहाँ पर मिली रहा है, और let's see कि इसने कुछ detail निकाल के दिया, अभी तो बिल्कुल इसने blank दे दिया, तो क्या कर सकते हैं यहाँ पर हम लोग, एक बार ओर try करें, यहाँ पर last में जो you name दिया हुआ है, इसके, साथ colon हटा के enter कर देती है, इसको होने देंगे, दो-तीन बार इसको होने देंगे, try करने देंगे, यह जरूर आपको information निकाल के देगा, अब यह live system पर है, तो कितना time लेगा, no idea, but इसको try करके देखेंगे, और अगर इसका कोई short तरीका मिलता है, तो मैं अलग से अब इस पर देखूँगा, क्योंकि यह lab हमेशा time लेता है, time taken process होता है, और कभी-कभी तुरंत result आ जाता है, अगर आप लोग साथ यह same perform करेंगे, exact what से आपके सामने answer आ जाए, तो यह भी हो सकता है, तो कोई नहीं आप लोग इसको try करके देखना एक बर कैसे क्या है, जरूर try करना, काफी help आप लोगों को इसमें मिल जाएगी, cryptography system and then windows hacking आप लोगों को दिखा देते हैं, फिर आगे काम करते हैं, cryptography system, एक ऐसा system होता है, जिसके थूरू आप लोग क्या करते हैं, यहां लोग क्या करते हैं, किसी computer system के अंदर, या मतलब जो भी information रखी हुई है, यह सब चीजे, या simple cryptographic ऐसा technology है, जिसमें किसी भी normal code को encode कर दिया जाता है, different different cipher values में, या encoded values में convert कर दिया जाता है, जैसे cryptography system अगर बात करेंगे, तो आपने sender ने को information send किया, ABC, जैसे वो information out होगी, hacker attacker के पास वो information encrypt होकर जागी, और यह data जो होगा, यह तरीके का encrypted format में होगा, और receiver के पास जब वो data आएगा, तो वो decrypt होकर display होगा, कि यह data के अंदर था, बट, mid में क्या होगा, रास्ते में, वो data है, जब coded format में होगा, और कोई इसको read नहीं कर सकता, ओके, तो यह सब चीज़ों होती है, translate हो जाता है, one formation, cipher values क्या होता है, actually cipher values convert हो जाता है data, तो, one, two, three का cipher values देखा जाते, कुछ इस तरीके से create होकर आता है, तो यह एक तरीके का क्या है, code है, जिसके थूँ आपकी values, different different उसमें create होती है, cryptology system जो होता है, कि stegnography होता है, एक cryptography होता है, cryptography में code या cipher value में information convert होती है, इस technography में एक image के अंदर, आप अपनी sacred information को save कर सकते हैं, live मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, cryptography system के लिए online tools एक website है, इस पे जा सकते हैं, या तो फिर आप encryption, decryption के लिए, बहुत सारे ऐसी websites हैं, जहांपे आप जाकर काम कर सकते हैं, और वहां से इस्तेमाल कर सकते हैं, बट यहां पे मैं इसी website पर जाऊंगा, और यहां पे आप लोगों को दिखाता हूं, online tools और यह सब चीज़ें, ओके online tools यहां पे देखिए, यह तरीका text encryption, decryption का यहां पे option है, तो कोई नहीं अंदर भी आप लोगों को option वही सब मिलेगा, open online वेबसाइट को, ओके तो यहां पे देखिए दिया हुआ है, text encryption, decryption, आपको इस पे सेलेक्ट करना है, ओके, तो यह हो गया, अब यहां पे text की information मान लिया, कि really मैं यहां पे लिखता हूँ, hello, तो थोड़ी सी यह वेबसाइट slow है, कुछ ऐसे एक secret message आपने लिखा, और इस message को encrypt कर दिया, encrypt करने के बाद कुछ इस तरीके से code में आ जाएगा, इसको आपने किसी को mail कर दिया, यह बंदा दुबारा इसी website पर जाता है, decryption के, इसमें यह डालता और इसको decrypt करता है, तो इसको वही email दुबारा मिल जाता है, मतलब यह एक proper तरीका है, इसको code, encode, decode और यह सब चीज़े करने का, इसका password के साथ भी इस message को send कर सकते हैं, password generator भी आता है, जिसके तो यह पूरा का पूरा काम होता है, जैसे, online encryption, decryption के लिए, आप यहाँ पर यूज किये हैं, वैसे बहुत सारी website हैं, है ना, या आप लिख सकते हैं यहाँ पर, online, या simple आप लिख सकते हैं जैसे, cryptography, text, encryption, ओके, enter कर दिया, ऐसे आप देखेंगे तो, सायद website बगर यहाँ पर और भी मिल जाएं, आपको थोड़ा सा सर्च करना पड़ेगा, इसको देख ले ना, online tool मैंने दिखा ही दिया, इसके लामा आपको कुछ paid software's वगरे भी भाई करने होते हैं, तो इसके बारे में थोड़ा सा आप देख सकते हैं, तो online tool.com बेस्ट है, आप वहाँ से देख सकते हैं, और उसके list में, side में बहुत सारी list थी, जिस जिस से related आप encryption, decryption चाहते हैं, बहुत सारे options थे, आप वहाँ से देख लेंगे, क्रिप्टोग्राफी एक्चुली हो गया, इस technography में क्या होता है, कि आपके image के अंदर information कैसे से बुटती है, let's try, माल यह आपके पास पुड़ी image है, बट image का extension जो होता होना चाहिए, do.bmp होना चाहिए, जैसे, मैं यहाँ पे इस penguin को open करता हूँ, MS paint पर यह open होगा, file में आएंगे, और file में, या इसको, save page कहां से करेंगे, अच्छा यह तो हमारा, player है, इसको open with करते हैं, और MS paint कर देते हैं, ओके, और इसको यहाँ से आकर, save page करते हैं, और BMP pictures में इसको save करते हैं, वो भी कहां पर, desktop पर, penguin's name से यह save हो जाएगा, desktop पर, ओके हो गया, अब यह एक tool आपको मिल जाएगा, आप Google कर लेंगे, as tool, download free है, यह, 200-300 KB का software है, और इसको आपको क्या करना है, direct run हो जाता, माल लिया, एक text file या कोई ऐसा secret message है, जो कि आपको यहाँ पर लिखना है, text me, me, और इसके अंदर मैंने matter लिखा है, my login, id, password, okay, username, xyz, password, 123, 123, और मैंने इसको save कर दिया, यह पूरा message save हो गया, अब क्या करना है, इस message को, आपको क्या करना, इस file के अंदर, सबसे पहले तो इस photo को यहाँ पर open कर लेना है, ऐसे open हो जाएगा, simple, बागी कुछ नहीं करना, यह photo लग रहा open हो गया, और just आपको यह जो file है, इसके अंदर लाकर छोड़ देना है, फिर यहाँ पे पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड मांग लिया, 123, 123, 123, तीन बार मैंने दिया, पासवरेज को verify किया, 123, 123, 123, 123, और मैंने just इसको click कर दिया, click करने के बाद, यह एक hidden data बन गया, और आपको यहाँ पे क्या कर लेना है, saveize कर देना है, saveize करने के बाद, यह by default as tool के अंदर, hidden नाम से यह save, मतलब store हो रहा है, तो hidden. hidden.bmp करना पड़ेगा, bmp, ok, और चलिए ठीक, एक बार bmp कर देंगे, एक बार dot bmp, एक बार ऐसे ही रख देंगे, तो यह हो गया, अब यहाँ पे आप आजाईए, देखें यहाँ पे यह image आ गई, ok, bitmap image, ok, अब क्या करना है, यह आप अपना, मतलब हटा दो, इस image को जब कोई open करेगा, तो कुछ ऐसे दिखेगा, अब हम क्या करते हैं, यह जो text file इसको delete कर देते हैं, देख लेता हूँ पहले, bmp के अंदर यह बुची जाएगी, कि कहाँ पे, s tool को दुबारा से open करना है, अब मैं यह वाला जो image है न, इसको भी चुरू delete कर देते हैं, ok, अब यहाँ पे कुछ इस तरीके से आ जाएगा, आपको क्या करना है, यह जो image है, जो मैंने अभी save किया था, .bmp वाली, इसको दुबारा से इसके अंदर open करना है, इसको यहाँ पे लाकर छोड़ दो, right click करो, reveal करो, और यहाँ पे password डालो, 123, 123, 123, 123, password दुबारा से 123, 123, 123, और just ok कर दो, थोड़े समय के बाद एक text file ऐसे जन्रेट होकर दिख जाएगी यहाँ पे, text file मैंने delete कर दिया, यह यहाँ पे है, है ना recycle bean में है, okay, मैंने जैसे यहाँ पे right click करके save करा इसको, और अपने desktop पर save कर दिया, मैं इसको save कर देता हूँ, अपने administrator के desktop पर, text मी नाम से save कर दिया, अब इसके अंदर आप देखो, वो matter भी है और सब कुछ है, इस तरीके से आप इस technographic का का काम कर सकते हो, अपनी secret messages यह information, एक image के थुरू किसी को send कर सकते हो, आपको लगेगा कि this is the image, यह hacker attacker को लगेगा कि यह सिर्फ image है, अब इसके अंदर आप अपनी information इस तरीके से send कर सकते हैं, hacker attacker भी इस तरीके के secret communication system, terrorism वगरा जो group होता है, इन सब चीजों के अंदर अगर smart बंदे हैं, तो यह सब चीजें use करते हैं, इन सब चीजों को decode करना, और इन सब चीजों के लिए, जो cyber team होती है, वही सब चीजों का यह काम होता है, तो कुछ और topic यहाँ पे हम लोग discuss कर लेते हैं, आपने backdoor का मैंने topic पढ़ाया था, warm backdoor और यह सब चीजी, उसका भी lab prepare हो चुका है, तो मैंने सुचा कि इसको भी complete करा देते हैं, and then android और इन सब चीजों पे रहेगा, तो इस पर भी मैं आगे चल के एक पूरी सीरी जी है, अभी खतम नहीं होने वाला, इसको अगर 2-4 घंटे और बनाए तो भी कम पड़ जाएगा, तो चलो कुछ और टापिक यहां पे हम आप लोगों को समझा देते हैं, जैसे, फ़र एक्जामपल, ये Windows 7 है, और इस पे मुझे access लेना है, मुझे उसके अंदर, उसके username, password को compromise करना है, इस अब चीजें, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इनने काली Linux machine पर terminal open करेंगे, terminal open करने के बाद, हम सबसे पहले target की IP का पता करेंगे, तो target की IP जो है, वो, अल्यडी मैंने आपको एन मैप के थूँ स्कैन करना बता ही दिया, एन मैप के थूँ सारी चीजें, उसी चीज को बार-बार करने में, ज़्यादा time waste हो जाता है, तो कोई फायदा नहीं है, मैंने कर्मिनल थोड़ा से बड़ा कर दिया, और मैं यहाँ पर OTSPACE हाइफाने से देख लेता हूँ, मेरा जो gateway यह है, और साहद हमारे जो Windows 7 की IP है 192.168. यह चलो एक एक बार मैं पता, मैं पूरा का पूरा बता ही देता हूँ, मैं map space, अब 192.168.192.168.84, यह पूरा scan मैं कर लेता हूँ, देखता हूँ क्या IP अवेलिबल है क्या नहीं अवेलिबल है, और उसके बाद मुझे यहाँ पर कुछ backdoor वगरा create करना है, तो थोड़ा से यह time लेगा, की सारे services open है, तो हम यहाँ पे बहुत सारी service यहाँ पे कोई भी ले लेंगे, सबसे पहले हम इस IP को scan करके देखते हैं, तो simple हम यहाँ पे लेंगे, exactly मुझे पता तो चले यह कौन है, तो nmap space-capital हो, और 146 की जगा 145 और enter कर देते हैं, और मुझे यहाँ पे root की permission देना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे sudo space root की permission दे दिया, password दिया, और फिर यह हमें बताएगा कि हमारा operating system काउन सा है, तो Windows 7 running OS में दिखा दिया, और यहाँ पे यह सब services दिखा रहे हैं, good, that's all fine, अब यहाँ पे आपको क्या करना है, एक backdoor create करना है, backdoor create करना काफी easy है, और sudo space, sudo space hyphen, या, मैं sudo लिख देता हूँ, space msf, random space hyphen p, पे रोड के लिए आप दिखेंगे, Windows slash, meter pretender, p, यह सब tools है, वही मैंने काना, एक एक चीज को बताया जाएगा, इतना ध्यान से देखकर, आप लैप परफॉर्म कर लेना, एक दो बर समझ लेना, फिर एक एक चीज मैं बताऊँगा, down to y, series स्टार्ट हुए, तो पता चलेगा, meter pretender, और slash, r e v e r reverse, उसके बाद, hyphen, reverse, reverse TCP, meter pretender, meter, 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 reverse, TCP, ओके, space, अब यहाँ पे localhost, lhost, मैं root user से login कर लेता हूं, नहीं तो यह command execute नहीं होती, proper तरीके से, sort नहीं ले रहा है, sudo space-i, and login हो गए, अब देखो, msf-venom, अब मुझे तोड़ा सा help मिल जाएगा, hyphen p space-less, windows, मैं आदा लिकोंगा, यह पूरा ले लेगा है, अब यहाँ पे काल host, localhost is equal to, आप localhost is equal to, दीजे यहाँ पे, एक ग्रेटर, आप स्वरी, equal to, and localhost में, आप अपने computer की IP, 192, तो अपने computer की IP बता करने के लिए, आप if config लिख सकते हैं, 146 है, तो 147 है, ठेक है, तो मैंने यहाँ पे, 192.168.184.147, और localhost के बाद, आप यहाँ पे local port, add करेंगे, मैं यहाँ पे, 2222, चार बार कर दिया, and hyphen f space, और एक यहाँ पे, exe level पर आप काम करने जा रहे है, space देंगे यहाँ पे, and, slash, slash home के अंदर, मैं एक payload, upload कर रहा हूं यहाँ पे, home के अंदर, kali नाम का user है, इसके desktop पर, एक payload बना दे, जैसे, pubg, g, dot exe, okay, ऐसे करके, एक software, and then, enter करते हैं, और wait करते हैं, कि यह, मतलब एक तरीके का, payload बनता है, कि नहीं बनता है, कोई गलती तो नहीं है, let's see, okay, इसने 73802, इतना payload बना दिया, ls, इस पे slash, home के अंदर आ जाते हैं, kali के अंदर आ जाते हैं, desktop पर, enter करके देखते हैं, तो pubg.exe का एक payload बना दिया, ठीक है, okay है, हमारा payload बन जाने के बाद, हमें क्या करना है, अब, आ जाना है, अपने msf console के अंदर, msf console, और, या सबसे पहले, आपको यहाँ पे, apache server भी install करना पड़ेगा, ताकि web server के थूँ, उधर इस application को, हम access करा पाएं, या download करा पाएं, तो उसके लिए, हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे, apt-get install, apache, और enter कर देंगे, apache 2 है, enter करेंगे, और इस service को, यहाँ पे install कर देंगे, apache 2 की service, तो, चोकि यह web server है, असानी से बन जाएगा, मैं दिखा दे रहा हूँ, कैसे apache server, यहाँ पे install होगा, service installation में, थोड़ा सा time लगता है, application में अगरा मैंन से चीज़ा है, ओके तो हो गया, clear करते हैं, machine को, systemctl space, status, apache 2, dot service, अभी inactive है, तो start, status की जगा पे, हम start लिख देते हैं, enter कर देते हैं, service active हो जाएगी, आप देख सकते हैं, clear करना है, यहाँ पे, clear कर देना, आपका हो गया, अब आपको क्या करना है, rm space, space hyphen, अब यहाँ पे देखो, work के अंदर आपको आना है, work के अंदर आपको मिलता है, www, इसके अंदर मिलता है, html, और इसके अंदर क्या-क्या, इंडेक्स और यह सब चीज़ें रख्यों ही है, तो सब को delete मारो, ओके, तो सब को मैं यहाँ से, या तो अभी आगे चलके, मैं भी इन सब फाइलों का काम मुझे पढ़ जाए, तो mv में लिखता हू, इसके अंदर www.html के अंदर, जो भी इनफर्मेशन इस्टार लगा कि मुझे slash, वों के अंदर, काली के अंदर, डेस्क टॉप पर यह सेंड कर दे, ठीक है, भूव हो गया, ऐलसी इस पे स्लास, मैं चेक करूँ की, जो वर डेटा है, वर एक्चली फाइल लोकेशन है, आप Linux वगरे में, मैंने काफी ज़्यादा पढ़ा रखा चाहिए, वो Linux Red Hat हो, चाहिए वो काली हो, पैरट हो, सभी पर, तो वर के अंदर, हमारी एक मतलब की, वेबसाइट की फाइल पड़ी होती है, वेबसाइट फाइल पड़ी होती है, बाइटी फाइल तो हम उसके अंदर, अपने इस पर्टिकुलर जो वाइरस को create के, उसको add कर देंगे, और उस फाइल बहुट आ देंगे, ताकि जब कोई वेबसाइट पर, यहाँ पर जैसे वर के अंदर www.html के अंदर, अब देखो, यहाँ को बिल्कुल ब्लैंक है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, पूरा का पूरा यहाँ पर, cp-rvf-home के अंदर, काली है, इसका desktop है, इसके अंदर, pubgg करके यह data था, और इसको मुझे क्या करना, slash work के अंदर, और work के अंदर www.html के अंदर, अड़ कर देना है, बस copy हो गया, now you can see, इसके अंदर data आ गया, तो यह बस मैंने अभी data, copy किया, जो virus create किया था, अभी इतना कर देने के बाद, मुझे आ जाना है, MSF console के अंदर, MSF console यहाँ से open कर लेते हैं, और हम आ जाते हैं अपने Windows machine पर, Windows machine पर जब यह बंदा, इसको आपको URL बनाना, URL create करने मैंने आपको बताई दिया, कैसे create किया जाएगा और यह सब चीज़ है, और उस URL पर जब यह बंदा लॉग इन करेगा, जैसे 192.168.184.147, एंटर, तो इसको वो वेब पेज मिल जाएगा यहाँ पर, यह देखो, यहाँ पर यह फाइल मिल गई है, अभी कुछ नहीं करना है, यह आप एक URL एक वेब सर्वर एक वेब साइट पर डेटा रखे, वेब साइट को होस्ट भी कर सकते हो, बहुत सारे लोग एक्टिवेटर ढूटते हैं न, विंडोस 7 ए 10 का, तो एक सबक मिल जाएगा, तो यह सब चीज़ें होते है, यूज एक्सप्लाइट आपको यहाँ पर लिखना है, यूज एक्सप्लाइट, और यहाँ पर multi handler लिख देना है, एंटर कर देना है, अब एक्सप्लाइट हैंडलर आप स्टार्ट करेंगे, और अपना handler तायार कर लेंगे, और उधर से अपने Xplight के माध़याम से payload का जो इस्तिमाल किये अपने उसके माध़याम से data इधर मगाएंगे और Xplight उस data को लेकर आएगा तो आपको यहाँ पर लिखना है set payload और set payload के बाद यहाँ पर किसके लिए payload आप बना रहे हैं windows windows और विंडोस के बाद यहां पे मिटर्ट पिटर और स्लैस आप रिवर्स टीसीपी और आपको यहां पे कुछ डीटेल्स एट करने जैसे यहां पे यहां पे देना है नहीं तो गड़बड हो जाएगा ओके तो सेम डीटिल्स देने के बाद इसको क्या कर दें रण कर दें रन करने के बाद आपका ये पटिकुलर पे लोडी स्टार्ट हो चुका है अब आपको क्या करना है ये आप स्टार्ट करके से छोड़ दो हमेशा ऐसे चलने दो जितने लोग इस पर ट्राई करेंगे आप कोई पब जी डूटते दूटते फ्री में आ गया इस तरीके से और प पब जी लिखा है नॉट पब जी कोई कंपणी का नेम नहीं है ये पब जी जी मैंने लिख दिया इसलिए तो इसे बट यहां पे कुछ इंस्टॉल नहीं हुआ मैं बार-बार अगर ट्राई करूं तिन नॉट पॉसिबल की मैं कुछ इंस्टॉल कर पाऊं अभी क्या हो गय उख़ोड जो भी वहाँ पे इंफर्मेशन थी सब यहां पे दिकहरा है ऑके, mkdir space hello नाम की डिरेक्टरी बनाया यहां पे आकर चेक किया hello नाम की डिरेक्टरी बन गया, आगर आप यहां से चाहो, rmdir space hello enter, ओके अब यहां पे आजाओ और वह डिलीट हो जाएगा, You have full control of your windows कोमेंट करके बताओ कैसा लगा वीडियो सारी चीज़ है एंड जो भी कमांड मैंने दिया दुबारा रिपीट करके आप उसको कॉपी कर सकते हैं देख सकते हैं सब चीजों पर और अपनी सर्वर मशीन जैसा मैंने बनाया यह सब तैयार कर लेंगे डिफिनिटली आप इन सब चीजों पर काम कर पाएंगे अभी तो यहार रहे गया है आपका इंड्रॉइट का टर्मक्स का बहु सारी चीज़े हैं अब यह वीडियो अपने यहां तक देख लिया तो एक लास्ट में मैं आपको बोनस टिप्स दे कर जा रहा हूं ऑनलाइन पेड कोरसे जोइन करने के यह वाट्स अप नंबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं आप एंड एतिकल हैकिंग और डेप्त में सीखना है तो मेरा दूसरा चैनल सब्सक्राइब कर लो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहां पर आपको एटुजेट सारी चीज़ें बताई जाती है रिलेटेड ए यह प्लोड करने के लिए लाउड होता है कि नहीं होता है नहीं तो वेपसाइट पर चीज़ें डाली जाएंगी फेस्बुक पर डाला जाएगा इंस्टाग्राम पर भी जोइन कर सकते हैं इंस्टाग्राम का लिंग वीडियो डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे अपडेट म मैं बहुत कुछ मैं लेकर आ रहा हूँ आप लोगों के लिए एंड कॉमेंट चाहिए मुझे लाइक चाहिए सब्सक्राइब चाहिए और अपने अकाउंट से जीमेल से वाटसब से जिससे भी हो कम से कम चार-पांच लोगों को वीडियो शेयर करना अपने घर के सभी फैम आप लोगों को प्रोवाइट करूंगा मिलते हैं नेक्स शोड़ियो में थैंक यू सो मच